Hello everyone, welcome to GATE Wallah. I hope everyone is doing great. तो हम लोग ने लास्ट क्लास तक चार चैप्टर अपने खत्म कर लिए हैं, types and methods of irrigation, उसके बाद सॉइल मॉइस्चर रिलेशनशिप, फिर वाटर रिक्वायरमेंट ऑफ क्रॉप्स और वाटर लॉगिंग। अब आज बारी है किसकी? canal design की। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इससे काफ़ी सारे क्वेश्चन GATE में बनते हैं, कैनेडी थ्योरी, लेसी थ्योरी, है ना। सभी लोगों से रिक्वेस्ट है सेशन को एक बार जल्दी शेयर कर देंगे, और जितने बच्चे जुड़े हैं सबको गुड इवनिंग। कौन कौन जुड़ के अपने साथ हैं? आदित्य हैं, सिद्धार्थ, सुरुचि, सबको गुड इवनिंग सर की तरफ से, ठीक है। सेशन को एक बार जल्दी शेयर वेयर करेंगे, फिर हम लोग अपनी क्लास को आगे बढ़ाएंगे बढ़िया तरीके से, ठीक है। <clears throat> बहुत ज़बरदस्त क्लास होगी आज। चलो भाई सबको गुड इवनिंग, गुड इवनिंग यार। अक्षय, देवराज, उत्सव, टर्टल भी आए हैं, आर्य, भाविक, सबको गुड इवनिंग, ठीक है। चलो भाई शुरू करते हैं, क्या क्या पढ़ने वाले हैं इसके अंदर पहले वो डिस्कस करते हैं हम लोग। <clears throat> तो canal design में अपना कई सारे टॉपिक्स हैं, कहीं कहीं से किसी किसी एग्जाम में कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, किसी में कुछ पूछे गए हैं जैसे। लेकिन अगर GATE की बात करें हम लोग तो GATE में design of stable channels, Kennedy theory, Lacy theory, यहाँ से काफ़ी क्वेश्चंस आए हुए हैं, ठीक है। तो यही तीन टॉपिक है जिसमें हम लोग को फोकस करना है। बाकी लाइंड कैनाल्स और सेडिमेंट ट्रांसपोर्ट के मैकेनिज्म, इन सबसे ज़्यादा क्वेश्चन वगैरह नहीं आया है, ठीक है। ईएससी की बात करें तो ईएससी के अंदर यहाँ से क्वेश्चन आए हुए हैं, क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। एसएससी जेई वगैरह में क्रॉस सेक्शन क्लासिफिकेशन बहुत क्वेश्चन आते हैं, तो पढ़ते हुए चलेंगे, ओवरऑल खत्म करेंगे इसको, ठीक है। और क्योंकि इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसके बाद के चैप्टर्स का ज़्यादा वेटेज नहीं है GATE वगैरह में, तो हम लोग इन इस चैप्टर को दो दिन देंगे बढ़िया से, ठीक। तो I hope कि बढ़िया तरीके से तुम लोग को समझ में आ जाएगा। चलो तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे क्लासिफिकेशन, क्रॉस सेक्शन, मैकेनिज्म और डिजाइन ऑफ स्टेबल चैनल्स, आज हम लोग यहाँ तक पहुंचने की कोशिश करेंगे, ठीक है, बढ़िया तरीके से एकदम। <clears throat> चलो भाई सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं कैनाल्स का। तुमको देखो कैनाल का सिस्टम तो हमने पढ़ा दिया था, ठीक है। कैनाल का सिस्टम I hope सभी लोग को बहुत अच्छी तरीके से याद हो गया है। क्या था सिस्टम एक बार बताना जरा, कमेंट करके बताओ एक बार। पहले रिवर थी, रिवर से हमारा क्या निकलता था? मेन कैनाल, ठीक है। रिवर से हमारी मेन कैनाल निकलती थी, उसके बाद ब्रांचेस निकलती थी, शाखाएं बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। ब्रांच कैनाल निकलती है, फिर निकलती है हमारी क्या, डिस्ट्रीब्यूटरी, <clears throat> डिस्ट्रीब्यूटरी के बाद हमारी निकलती है माइनर्स, ठीक है, मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी के बाद माइनर्स होती हैं, और माइनर्स के बाद हमारा फिर आउटलेट से फील्ड चैनल्स या वाटर कोर्सेज निकलते हैं जो पानी फील्ड तक या किसानों के खेतों तक पहुंचाते हैं, ठीक है, लैंड होल्डर्स के पास। ये सब बातें हुई थी। चलो भाई, गेट कोर्स में ईएससी के सब्जेक्ट भी पढ़ाएँगे क्या? यस, ऑब्वियसली यस है। हाँ, तो river, main canal, branch canal, distributary, ये सब सिस्टम है, ठीक है। अब हम लोग कैनाल को क्लासिफिकेशन करते हैं, तो ध्यान से सुनो, कई बेसिस पे क्लासिफिकेशन किया जाए। देखो पहले यहाँ पे लिखा हुआ है nature of source of supply, ठीक है। Nature of source of supply का मतलब क्या है? अब <clears throat> कैनाल में पानी आता है रिवर से, सबको पता है बात, ठीक है। कैनाल में पानी रिवर से आ रहा है, जनरली ऐसा होता है, ठीक है, वरना हम लोग आ, कोई और सोर्स भी दे सकते हैं, लेकिन मेनली हमारा कैनाल का पानी रिवर से ही हम लोग डाइवर्ट करते हैं। अब दो चीज़ें हो सकती हैं, रिवर अगर कैनाल को पूरे साल पानी दे सके, रिवर अगर कैनाल को पूरे साल पानी दे सके थ्रू आउट द ईयर, तो इस तरह कैनाल को हम लोग बोलते हैं परमानेंट, ठीक है। और परमानेंट का मतलब यहाँ पे यह है कि हमेशा सर उस सोर्स से पानी अवेलेबल है और कैनाल में आप जब चाहे पानी प्रोवाइड कर सकते हैं, जब चाहे पानी रोक सकते हैं, आपके ऊपर है, ठीक है। तो परमानेंट सप्लाई है, यहाँ पे कैसी सप्लाई हो गई? परमानेंट सप्लाई, इसलिए हम उसको बोलते हैं परमानेंट कैनाल। और ये ऐसे हैं जिसमें एक परमानेंट सोर्स ऑफ सप्लाई जा रही है, पानी हमेशा मिलेगा, और तभी लिखा हुआ है it is design to irrigate throughout the year, तो पूरे साल पानी कहीं कोई कमी नहीं होगी। लेकिन इसी के अंदर दो कंडीशन बनती हैं। अब अगर हम अपनी कैनाल को पूरे साल चला रहे हैं तो उसको बोलेंगे पेरिनियल कैनाल। पेरिनियल का मतलब सदाबहार पूरे साल चली, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है उसको कंटिन्यूअस सप्लाई मिलेगी from the source throughout the year, बिल्कुल बंद नहीं किया, ठीक है। सोर्स कैसा? परमानेंट, पानी हमेशा अवेलेबल है, पानी अपना पूरे साल अवेलेबल है। लेकिन सर अगर आपने पूरे साल चलाया, पूरे साल आपने चलाया तो पेरिनियल हो गया। लेकिन अगर आपने क्या किया, पूरे साल नहीं चलाया, अब ऐसा भी कर सकते हैं कि आप उसको छः महीने चलाइए, आठ महीने चलाइए, चार महीने चलाइए, जितना ज़रूरत है उतना चलाइए, गेट बंद कर दीजिए। भाई गेट्स लगे होते हैं, गेट को बंद कर देंगे, है ना, नहीं यूज़ कर रहे हैं, तब उसको हम बोलेंगे नॉन पेरिनियल। लेकिन दोनों ही केस में चाहे आप पूरे साल पानी लें, चाहे आप पूरे साल पानी ना लें, लेकिन इनकी सोर्स कैसी है कमेंट करो। इसमें सोर्स कैसा है, आपको पानी मिलेगा पूरे साल, ठीक है। सोर्स कैसा है? परमानेंट, पानी हमेशा अवेलेबल है। अगर आप पूरे साल लेंगे तो पेरिनियल, नहीं लेंगे तो नॉन पेरिनियल। कमेंट कर दो दोनों ही के सोर्स कैसे हैं, कमेंट। <clears throat> दोनों के ही सोर्स कैसे हैं यहाँ पे? परमानेंट, ठीक है। बस इतनी सी बात है, ये हम लोग को याद रखना है। चलिए सर याद हो गया, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। बहुत सिंपल सी बात है, बहुत सिंपल सी बात है यहाँ पे। चलो भाई अब आगे बात करेंगे हम लोग, आगे बात करेंगे हम लोग अब किसकी, <clears throat> इनंडेशन कैनाल की, ठीक है। अब इनंडेशन कैनाल क्या है, ये अलग टाइप का है। देखो यहाँ पे एक आ, ऐसा समझ लो, ये डायग्राम बाद में हो जाएगा। देखो मान लो ये अपनी रिवर है और हमने रिवर में यहाँ से कैनाल डाइवर्ट किया, ठीक है। लेकिन अभी रिवर में पानी बहुत कम है यार, ध्यान से देखना, ठीक है, रिवर में पानी काफ़ी कम है, अब करें क्या, पानी है बहुत कम सर, है ना प्रॉब्लम। तो जब बाढ़ आएगी, होता क्या है कि नदी में मानसून सीजन में पानी का लेवल बढ़ जाता है, ये सबने ऑब्जर्व किया होगा, कोई बहुत बड़ी चीज़ तो है नहीं है। तो फ्लड जब आएगा पानी का लेवल बढ़ेगा, और जब पानी का लेवल बढ़ता जाएगा तब यहाँ कैनाल में पानी चला जाएगा। पानी का लेवल बढ़ा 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 और फिर कैनाल में गया। तो कैनाल को सप्लाई कब मिली? जब फ्लड आया, ठीक है, पूरे साल पानी नहीं मिलेगा। तो बताओ यहाँ पे सोर्स कैसा है, कमेंट करो, परमानेंट है कि परमानेंट नहीं है, बताओ। तो इस तरह को हम लोग बोलते हैं इनंडेशन कैनाल, और ये स्पेशली जो है फ्लड वाटर को पास करने के लिए है, ठीक है। तो लिखा है इस तर, इस तरह के कैनाल जो होंगे उनको सप्लाई तभी मिलेगी जब water level in the river from which it takes off rises during flooding. जब पानी का लेवल बढ़ेगा तभी यहाँ पे पानी जाएगा, ठीक है। और मेनली ये कैनाल का पर्पस क्या है तुमसे पूछ सकते हैं, तो तुम बोलोगे कि बाढ़ का जो एक्स्ट्रा पानी है उसको डाइवर्ट करने के लिए, ठीक है। बाढ़ का पानी डाइवर्ट भी हो जाएगा और अपने कैनाल में सप्लाई चली भी जाएगी, तो बढ़िया है सर। लेकिन हाँ एक बात है कि इस तरह के कैनाल में पूरे साल पानी अवेलेबल नहीं था, जब पानी बढ़ेगा तभी पानी जाएगा, ठीक है। तो बाढ़ के पानी से मुक्ति मिली, दो है ना, बाढ़ के पानी से मुक्ति मिली अपना, और यहाँ पे कैनाल में पानी भी चला गया, वो पानी यूज भी हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया सोर्स ऑफ सप्लाई के बेसिस। सोर्स ऑफ सप्लाई आपकी परमानेंट है या कभी-कभी पानी मिल रहा है, ठीक है, इनंडेशन। चलिए अब आगे बात करते हैं कैनाल के फंक्शन पे। अच्छा, सबसे पहला जो कैनाल वाटर का, अ, कैनाल होता है वो होता है मेन कैनाल, ठीक है। उसको बल्कि हम लोग ये बोल सकते हैं कि पूरे प्रोजेक्ट का सबसे मेन कैनाल है वो। पूरे प्रोजेक्ट में जब हम लोग कैनाल बनाना शुरू करते हैं irrigation ऑफिसर्स, तो वो सबसे मेन कैनाल होता है। अब वो जो मेन कैनाल जो सबसे पहला रिवर से डायरेक्टली निकलता है, वो मेन कैनाल काफ़ी बड़ा होता है, उसमें काफ़ी पानी जाता है, ठीक है। उसी पानी को डिवाइड करना है बहुत सारे ब्रांचेज में और डिवाइस में, डिस्ट्रीब्यूटरीज में, ठीक है। वो जो मेन कैनाल है उसको बोलते हैं फीडर कैनाल। ध्यान सुनना बात हमारी, ठीक है। सर नदी से आपने यहाँ निकाली मेन कैनाल, बहुत बड़ी है सर, ठीक है, काफ़ी बड़ा इसका डायमेंशन वगैरह रहता है, ठीक है, और काफ़ी वॉल्यूम इसमें जाता है मेन कैनाल में, ठीक। आप सुनो, ये जो मेन कैनाल है इसको बोलते हैं फीडर कैनाल। क्यों? क्योंकि सर ये छोटे कैनाल्स जो इससे निकलेंगे उसको फीड करेगा, सिंपल बात है एकदम, ठीक है। जो इससे छोटे छोटे कैनाल्स निकलेंगे सर, ब्रांच कैनाल, ब्रांचेस निकलेंगी, ब्रांचेस भी अपने आप में काफ़ी बड़ी होती हैं, ठीक है, ब्रांचेस भी अपने आप में काफ़ी बड़ी होती हैं, ठीक है। तो <clears throat> ब्रांचेस भी अपने आप में काफ़ी बड़ी हैं, तो ये इन ब्रांचेस को फीड करेगा। मेन कैनाल कभी भी डायरेक्ट खेतों में सिंचाई नहीं करेगा। मेन कैनाल सर बहुत बड़ा है सर, वो ब्रांचेस में पानी देगा, ठीक है, तो वो फीड कर रहा है। और जो कैनाल, जो कैनाल अपना, अ, क्या नाम है, छोटी ब्रांचेस को फीड भी कर रहे हैं, मतलब मान लीजिए ब्रांच में पानी आ गया है, ठीक है, अब ब्रांच से पानी आपने और छोटी डिस्ट्रीब्यूटरीज में निकाल दिया, लेकिन ब्रांच से हम लोग कभी कभी डायरेक्ट ब्रांच पे आउटलेट लगा के या मान लीजिए डिस्ट्रीब्यूटरी पे आउटलेट लगा के हम लोग डायरेक्ट irrigation कर सकते हैं, ठीक है। किसी भी ब्रांच पे या डीवाई पे या माइनर्स पे, डिस्ट्रीब्यूटरीज या माइनर्स पे आप आउटलेट लगा के डायरेक्ट आप वहाँ से पानी को निकाल सकते हैं बाहर वाटर कोर्स के थ्रू, ठीक है। तो हो जाएगा irrigation, लेकिन वो फीडर नहीं रहा फिर, फिर वो कैनाल जो रहेगा सर, ये जो आपकी छोटी कैनाल होगी ये बन जाएगी कैरियर कैनाल, ठीक है। ये पानी को लेके जाएगी और आउटलेट से इसने सीधे पानी पहुँचा दे फील्ड में। तो फीडर कैनाल का मेन काम है फीड करना अदर कैनाल को, लेकिन इसमें कोई भी डायरेक्ट irrigation नहीं होगा। लेकिन कैरियर कैनाल क्या होंगी सर, ये डायरेक्ट irrigation भी करेंगी और इनसे और जो छोटी कैनाल्स निकल रहे हैं उसमें ही पानी जाएगा। तो अब देखो ये जो डिस्ट्रीब्यूटरी है यहाँ पे, इस डिस्ट्रीब्यूटरी से माइनर भी निकलेंगी, तो इसने फीड भी किया और इसने आउटलेट के थ्रू irrigation भी कर दिया, दोनों काम कर दिए। लेकिन मेन कैनाल से डायरेक्ट आउटलेट नहीं होगा सर, ये बात समझ लीजिए। मेन कैनाल सिर्फ फीडिंग करेगा छोटे कैनाल्स में, ठीक है। एक एग्जाम्पल हम देते हैं, राजस्थान में पानी की बहुत कमी है, ठीक है, तो वहाँ पे आती है Indira Gandhi main canal, Indira Gandhi, Indira Gandhi feeder canal उसको बोलते हैं। वो इंदिरा गांधी की जो मेन कैनाल है वो नाम रखा गया उसका, वो समझ लो राजस्थान की जान है, समझ लो इतना पानी वो राजस्थान में सप्लाई कर रही है कि तुमको क्या बताया जाए। बल्कि वो आता है हिमाचल से, ठीक है, तो हिमाचल से वो कैनाल आती है और वो फीडर कैनाल है, काफ़ी बड़ी है और उससे बहुत सारी ब्रांचेज, डिस्ट्रीब्यूटरीज और माइनर्स निकलती हैं जो कि राजस्थान का एक बड़ा कमांड एरिया कवर करती हैं, ठीक है। तो वो फीडर कैनाल का एग्जाम्पल है, लेकिन उसमें irrigation डायरेक्ट नहीं होगा। तो ये हो गया कैनाल का फंक्शन क्या है, क्या वो सिर्फ फीड कर रहा है या फीड और irrigation दोनों कर रहा है। दोनों करेगा तो कैरियर बोलेंगे और सिर्फ फीड करेगा तो फीडर बोलेंगे, ठीक है। आगे बात करते हैं हम लोग बेस्ड ऑन फाइनेंशियल आउटपुट। समझ में आ गया होगा, इतना टफ नहीं है, ठीक है। <clears throat> अभी हमने टेलीग्राम में नहीं डाला है, ठीक है, तो डाल दी जाएगा, ऐसा कोई बड़ा काम नहीं है, ठीक, समझ गए। अब बात करते हैं फाइनेंशियल आउटपुट की। तो दो होते हैं, प्रोडक्टिव और प्रोडक्टिव। प्रोडक्टिव और प्रोटेक्टिव। यहाँ देखो लिखा है प्रोडक्टिव मतलब क्या, यार एक बात बताओ, कैनाल है, सरकार जो है कैनाल बनाने का पैसा दे रही है, सिंचाई विभाग में बहुत सारे ऑफिसर उनको पैसा दे रही है, दुनिया भर का काम एस्टेब्लिशमेंट का। तुम यार बताओ कि कैनाल बनने में खर्चा होता है कि नहीं होता है, बताओ, हो रहा है ना, लेकिन उसकी वसूली कहाँ से होगी? अब अगर वो कैनाल जितना पानी खेतों तक पहुँचा रही है मान लीजिए, ठीक है सर, अगर वो पानी की कॉस्ट किसानों से मिल जाए, अगर जैसे हमने मान लीजिए किसी किसान का दस हेक्टेयर एरिया सींच दिया, किसी किसान का पाँच सौ हेक्टेयर एरिया सींच दिया, सबका अलग अलग एरिया होता है, अलग अलग सब लोग खेत होल्ड करते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए जिस भी किसान को जितना जितना एरिया हम होल्ड पानी देते जा रहे हैं, वो कुछ पैसा दे, रेवेन्यू आए, तो पैसा अगर अच्छे से आ रहा है, पैसा अगर हम लोग उसको बोलते हैं जल शुल्क, जल का शुल्क, फीस बोलते हैं, वाटर की फीस, जो कि किसानों को देनी चाहिए एक तरह से, ठीक है। लेकिन चुनाव लड़ने के चक्कर में सरकार, जैसे अब यूपी की बात करें हम तो चुनावी एजेंडा बन जाता है कि हम जल शुल्क माफ़ कर देंगे, और माफ़ कर देंगे तो माफ़ तो एक्चुअल में होता नहीं है, लेकिन उसका लोड आ, सरकार को देना पड़ता है भाई, है ना। तो ये सब पॉलिटिकल स्टंट होते हैं बहुत सारे, जिसमें किसानों का सिंचाई शुल्क माफ़ कर दिया जाता है, पानी लो फ्री में लो, है ना, फ्री में मिलता है तो फिर वैल्यू भी खत्म हो जाती है उस चीज़ की, तो फिर शुल्क उनको शुल्क देते नहीं है। एक्चुअल में ऐसा होता है। यूपी की अगर हम बात करें तो यूपी में जितनी भी गवर्नमेंट आई है पिछली दो तीन, सबने जो है सिंचाई का शुल्क माफ़ कर रखा है, फ्री में चल रहा है मामला, ठीक है। फिलहाल हम वापस टॉपिक पे आते हैं, पढ़ा दे तुमको प्रोडक्टिव कैनाल। अगर कोई कैनाल अपनी लागत जितना रेवेन्यू निकाल ले रहा है, भाई कैनाल में पानी रहेगा, पानी फील्ड तक पहुंचेगा, फील्ड वाले लोग जो इस्तेमाल करेंगे, जितना पानी इस्तेमाल कर रहे हैं उस हिसाब से पानी, उस हिसाब से <clears throat> टैक्स दे देंगे, उस हिसाब से फीस दे देंगे वाटर की। तो जितना पैसा आएगा, अगर वो कैनाल की रनिंग कॉस्ट, उसका जो कंस्ट्रक्शन था, मेंटेनेंस था, भाई कैनाल में बहुत सारे खर्चे होते हैं, ठीक है, वो सारा कॉस्ट निकल जा रहा है, तब हम बोलेंगे सर वो कैनाल कैसा है, वो कैनाल प्रोडक्टिव है, ठीक है। देखो पढ़ सकते हो, this canal when fully developed, ठीक है, इसको आप पूरी तरीके से बढ़िया से बना दीजिए, जितना खर्चा है कर दीजिए, लेकिन अपना वो यील्ड कर देता है पैसा, ठीक है, इतना रेवेन्यू वो यील्ड करता है ताकि उसकी रनिंग कॉस्ट निकल जाए, है ना, उसकी कंस्ट्रक्शन की इनिशियल कॉस्ट सब निकल जाए, सब कुछ निकल जाए, और नेट सेविंग भी हो जाए, नेट सेविंग भी यहाँ पे हो जाए, तो उसको बोलेंगे प्रोडक्टिव कैनाल, ठीक है। तो अब ऐसा एक्चुअल में यूपी के हम बात बताते हैं, तो यूपी में भाई जल शुल्क तो सब माफ़ है, लेकिन ऐसा नहीं है, सिंचाई विभाग को वो पैसा मिलता है। सिंचाई विभाग ने, अब जैसे सरकार ने बोला माफ़ कर दो, ठीक है, ये सरकार है, ये सिंचाई विभाग है, ये किसान लोग हैं, तो सरकार ने बोला माफ़ कर दो, सरकार ने बोला माफ़ कर दो, लेकिन सिंचाई विभाग तो भैया कंस्ट्रक्शन कर रहा है ना, तो पैसा तो चाहिए चाहिए, तो ये लोग नहीं देते हैं, लेकिन अब सरकार अलग से पैसा देती है, सारा लोड सरकार के ऊपर आ गया। फ्री करने के चक्कर में लोड आता है सरकार के ऊपर, ठीक है। फिर सरकार वही पैसा विभाग को देता है, विभाग अपना कंस्ट्रक्शन, मेंटेनेंस, irrigation ऑफिसर से उनको पैसा, उनका वेतन, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वो सब चलता रहता है पूरा। लेकिन अल्टीमेटली सरकार का जो पैसा था वो कम हुआ, अब उससे क्या होगा, डेवलपमेंट कम होगा, ठीक है। तो मतलब एक चीज़ है, ठीक है, हो भी सकता है नहीं भी, वो सब इस पर बात नहीं करेंगे अभी हम लोग, वापस आ जाते हैं। तो ये हो गया प्रोडक्टिव कैनाल। फिर होता है प्रोटेक्टिव, ठीक है। अब प्रोटेक्टिव कैनाल देखो नाम लिखा हुआ है कि इसको हमें बनाना है, चाहे हमें पैसा मिले चाहे ना मिले, लेकिन ये बनाना ज़रूरी है, ये सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी समझो सरकार की। हम कैनाल बनाएंगे क्योंकि सर कुछ एरियाज ऐसे हैं जहाँ पे किसानों को सूखा पड़ रहा है, पानी कमी हो रही है, ठीक है, और उनको पानी नहीं मिल पा रहा है, तो पैसा ना भी मिले तो भी हम बनाएंगे क्योंकि प्रोटेक्शन दे रहे हैं, ठीक है, ये प्रोटेक्शन दे रहे हैं किसानों को कि भाई तुम लोग को पानी मिलेगा, तुम लोग भैया क्रॉप उगाओ और बढ़िया से जीवन व्यापन करो। तो इसमें हम लोग पैसे के बारे में नहीं सोच रहे, ठीक है। तो ये सोशल चीज़ें हो गई। अब इंडिया की अगर हम बात करें तो मोस्टली तुम समझ लो यूपी की अगर हम बात करें, क्योंकि यूपी का हमको पता भी है स्पेशली, तो यूपी में सारे कैनाल को तुम प्रोडक्टिव कैटेगरी में डाल दो, ठीक है, प्रोडक्टिव तो भूल जाओ, ठीक है। प्रोडक्टिव तुम कह सकते हो सरकार पैसा दे रही चलो ठीक है, है ना, लेकिन रेवेन्यू जो है किसानों से डायरेक्टली नहीं आता है। तो ये फाइनेंशियल आउटपुट के बेस पे है, यहाँ फाइनेंशियल आउटपुट मिल रहा है, यहाँ पे हम सोशल कॉज के लिए काम कर रहे हैं, ठीक है। फिलहाल यूपी में जितने कैनाल्स हैं वो सब सोशली कॉज पे चल रहे हैं, किसानों को कोई पैसा देना नहीं पड़ता है। हम्म? चलो बात समझ में आ गई होगी। हाँ <clears throat> अच्छा कोई यूपी से है यहाँ? हाँ यार ये बताओ तुम लोग कोई यूपी से है कि नहीं, क्योंकि यूपी पंजाब और ये सब जो पूरा <clears throat> इंडो गैंगेटिक प्लेन है ऊपर का, ठीक है, इंडस और गंगा, ये पूरा गंगा बेसिन है। यूपी तुम समझो पूरा गंगा बेसिन है, ठीक है, गंगा की सारी ट्रिब्यूटरीज जो है पूरा यूपी में है और पूरा गंगा बेसिन है ये बहुत बड़ा सा, और सारी <clears throat> जो ट्रिब्यूटरीज उस पर डैम बना दिए गए हैं, गंगा को भी टैप करने की बहुत कोशिश की गई है, ठीक है, जगह जगह। तो यूपी की कोई है तो बताओ भाई कमेंट करके। एमपी में तो समझ लो इतना बढ़िया सिस्टम है, एमपी की अगर हम बात करें, एमपी में पता है क्या बढ़िया सिस्टम है, कैनाल है, पूरा माइनर तक पानी पहुँचता है और वहाँ पे एकदम क्लोज्ड आउटलेट है, ठीक है, पैसा दीजिए पानी मिलेगा, पैसा नहीं दिया पानी कट, सप्लाई कट हो जाती है एकदम बढ़िया तरीके से, ठीक है। तो ये सिस्टम भी है, सब जगह का अलग अलग सिस्टम। अब वो थोड़ा सा एडवांस सिस्टम है, अभी यहाँ यूपी में सब खुला खुला मामला है ना। अच्छा सतना का भी एक लड़का है, चलो बहुत बढ़िया। मेरठ, मेरठ सही है यार, मेरठ में भी एक कॉलेज है एम आई ई टी, वहाँ पे बहुत पहले पढ़ाया था हमने, चार पाँच साल पुरानी बात है। मतलब एम आई ई टी में भी कई सारे स्टूडेंट्स रहे हैं हमारे। चलो बढ़िया, एमपी वाले बहुत लोग हैं, एमपी का सिस्टम बढ़िया है। चलो ठीक है, इधर आते हैं हम लोग। अब हम लोग का कैनाल अलाइनमेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन बनते हैं। तीन टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो हम तो बताते हैं, पहले समझा देते हैं, ठीक है। कितने लोगों को याद है हमने हाइड्रोलॉजी में तुमको कैचमेंट एरिया पढ़ाया था? तो हमने जब कैचमेंट एरिया पढ़ाया था तो उसमें बताया था कि एक जैसे वॉश बेसिन होती है तो वॉश बेसिन की एक ऊपर की लाइन होती है, जो हाईएस्ट लाइन होती है, उसको रिज लाइन बोलते हैं, बताया था हमने, है ना। तो इस डायग्राम में तुम देखो, ये जो ये लाइन जा रही है ये रिज लाइन है, ठीक है। और जो भी सर इस बाउंड्री के अंदर पानी गिरेगा वो सब अल्टीमेटली नीचे चला जाएगा वैली लाइन में, और वो अपनी मेन रिवर है, गंगा मान लो या कोई भी रिवर मान लो, ठीक है। ये तुमको हमने पढ़ाया था, याद होगा तुम लोग को। तो अगर हम कैनाल को रिज पे अलाइन करते हैं तो उसे बोलते हैं रिज कैनाल, ठीक है। अगर हम कैनाल को, और इधर देखो ये जो लाल लाइन लाइन है ये हमारी कॉन्टूर लाइन्स है, ये लाल लाइन तुम लोग को दिख रही है, उसको कॉन्टूर लाइन्स बोलते हैं। कॉन्टूर लाइन्स मतलब यहाँ पे पूरे में एलिवेशन हंड्रेड, इसमें पूरे में नाइन्टी मीटर्स, इसका eighty metres from datum, from किसी बेस लेवल से मान लो, है ना। तो अगर हम कैनाल को कॉन्टूर के अलॉन्ग अलाइन कर रहे हैं तो उसको हम बोलते हैं कॉन्टूर कैनाल, ठीक है। थोड़ा समझने की कोशिश करो, तीन टाइप कैनाल है, पहले हम उसकी अलाइनमेंट तुमको यहाँ दिखा दे, फिर उसके फीचर समझाएंगे, ठीक है। तो अगर हमने कैनाल को रिज के अलॉन्ग अलाइन कर दिया तो वो रिज कैनाल, कॉन्टूर के अलॉन्ग अलाइन कर दिया तो कॉन्टूर कैनाल। और एक होता है साइड स्लोप। साइड स्लोप क्या होता है, देखो वॉश बेसिन को इमेजिन करो, वॉश बेसिन में जब हम पानी छोड़ते हैं तो पानी अपने आप नीचे पहुंचता है कि नहीं, तो जिस डायरेक्शन में अपने आप नीचे पहुंच रहा है उसी को साइड स्लोप बोल रहे हैं। जिस डायरेक्शन, अब जैसे वॉश बेसिन तुमने देखी गोल गोल सबके घर में होगी वॉश बेसिन, सिंक है ना, तो उसमें तुम देख सकते हो एक हाइट सौ मीटर की है, मतलब एक हाइट, मतलब अगर तुम लाइन बनाओ गोल सर्कल बना दो तो एक तुमको हायर लाइन मिलेगी, फिर थोड़ा नीचे जाके एक लाइन ड्रॉ करोगे तो नब्बे मीटर की मान लो, फिर एक नीचे जाके लाइन ड्रॉ करो तो अस्सी मीटर की मान लो, और पानी हमेशा उसके परपेंडिकुलर चलेगा। याद रखना जो कॉन्टूर लाइन्स यहाँ लाल लाल दिख रही है, पानी हमेशा इसके परपेंडिकुलर, देखो ब्लू रंग से हमने दिखाया हुआ है वैसे, पानी हमेशा इसके परपेंडिकुलर चलेगा, ठीक है। तो कॉन्टूर लाइंस तुम मान लो इमेजिन बनी हाई लाइन, अगली लोअर लाइन और लोअर लाइन, तो पानी हमेशा ऊपर से नीचे जाएगा परपेंडिकुलरली, ठीक है। तो पानी जिस डायरेक्शन में फ्लो करता है उसको बोलते हैं साइड स्लोप वाली लाइन, ठीक है, या वैली डायरेक्शन कह सकते हैं, ठीक है, साइड या कंटूर कंट्री स्लोप बोलते हैं, कंट्री स्लोप बोल सकते हैं कि कंट्री स्लोप जो हमारी ज़मीन की स्लोप है वो उस डायरेक्शन में, उसी डायरेक्शन में पानी फ्लो करेगा, तो उसे बोलते हैं साइड स्लोप। तो अगर हमने साइड स्लोप के डायरेक्शन में कैनाल को अलाइन कर दिया, ये देखो यहाँ ब्लैक ब्लैक हमने करके दिखाने की कोशिश करी है, तो ये साइड स्लोप कैनाल हो जाएगा। कितने कैनाल हो गए कमेंट करो। On the basis of alignment है ना, बताओ, on the basis of alignment हम लोग कितने कैनाल यहाँ पे क्लासीफाई कर रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, कमेंट कर बताएंगे, कमेंट कमेंट कमेंट। एक हम लोग अलाइन कर रहे हैं रिज के अलोंग, एक हम लोग अलाइन कर रहे हैं कॉन्टूर के अलोंग, और एक हम लोग अलाइन कर रहे हैं कंट्री स्लोप या साइड स्लोप के अलोंग, ठीक है। अब तीनों के फीचर समझते हैं, समझ में आ गया सबको, ठीक है, याद रखना है भाई, देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब क्वेश्चन यहाँ पे आता है सबसे बढ़िया कौन सा है, सबसे घटिया कौन सा है, ये सबको समझना पड़ेगा। तो जो रिज कैनाल है वो सबसे ऊपर है यार, है ना, उसका पानी इस कैचमेंट में भी आ सकता है और इस कैचमेंट में भी जा सकता है, तो उसका कमांड एरिया बड़ा होगा। हमारी कोशिश हमेशा ये रहेगी कि हम कैनाल को रिज लाइन पे अलाइन करें, ठीक है। तो यहाँ लिखा हुआ है कि हम कोशिश करेंगे उसको वाटर शेड या रिज लाइन पे अलाउंग करें ताकि वो बोथ साइड irrigation करे, ताकि उसका हाई कमांड एरिया हो। तुमसे एग्जाम में पूछेगा कि किस कैनाल का कमांड एरिया सबसे ज़्यादा होगा, तो क्या ऑप्शन में टिक करोगे, वाटर शेड कैनाल या रिज कैनाल, दोनों एक ही नाम है, रिज कैनाल बोलते हैं, वाटर शेड कैनाल बोलते हैं, ठीक है। और सबसे अच्छी बात यहाँ पे यह है कि ऊपर तो कोई नालियाँ होंगी नहीं, जो भी नालियाँ वगैरह होंगी जहाँ से पानी, जैसे तुम पहाड़ों में जाते हो तुमको झरना दिखाई देता है, झरना भी एक प्रकार की नाली है जो अपने आप पानी फ्लो के नीचे आ रहा है, ड्रेन है एक तरह की, है ना। तो जो भी पानी ऊपर से नीचे उतरता है, सबसे ऊपर कहीं तुमको नालियाँ नहीं दिखाई देंगी। अब जब सबसे ऊपर तुमको कहीं नालियाँ नहीं दिखाएंगी तो इस कैनाल से कहीं नाली कट नहीं करेगी। देखो एक बात समझो, रोड अगर कहीं भी नदी को कट करती है तो हमको ब्रिज बनाना पड़ता है। ब्रिज तो देखे हो ना यार, देखें देखे नहीं देखे, सबने देखा है, खर्चा हो जाता है बहुत ज़्यादा। सेम अगर कैनाल जा रही है सर कहीं से और कैनाल के मान लीजिए नीचे नदी पड़ गई, तो यार अब कैनाल को नदी से क्रॉस तो कराना पड़ेगा, नदी मिला थोड़ी देंगे पानी, है ना भाई। कैनाल आपके ऊपर जा रही, नदी नीचे मान लीजिए आ गई, है ना, लेवल सेम नहीं हो पाता, ये जरूरी नहीं लेवल सेम हो जाए, तो आपको एक अलग से ब्रिज बनाना पड़ेगा एक तरह का, जिससे पानी पास हो सके, पानी का ब्रिज उस नदी के ऊपर से, और नदी हमारी ड्रेन मानी जाएगी, ठीक है। नदी तो पानी अल्टीमेटली सारा पानी ड्रेन करती है ना अपने आप में, बात समझने की कोशिश करो, तो वहाँ पे खर्चा बढ़ेगा। तो कभी भी अगर हमारी कैनाल ऐसी जगहों से पास हो रही है जहाँ पे कभी कोई नाला आ जा रहा है, कोई नदी आ जा रही है, तो हमको उसके लिए ब्रिज बनाना पड़ेगा, उसे बोलते हैं cross drainage work. Cross drainage इसलिए बोलते हैं क्योंकि किसी ड्रेनेज को हमारा कैनाल क्रॉस कर रहा है।
किसी ड्रेनेज को हमारा कैनाल क्रॉस कर रहा है, खर्चा बढ़ेगा, खोपड़ी खराब होगी। हमें कोशिश क्या करनी है कि किसी भी हालत में अपनी रिज कैनाल को इकोनॉमिकल बनाएं, ठीक है, मतलब ड्रेनेज व्रेनेज क्रॉस ना हो, क्योंकि क्रॉस जहां करना पड़ेगा वहां पे एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर बनाने पड़ेंगे, दिमाग होगा आउट। अब रिज कैनाल की खासियत यह है कि सबसे ऊपर है सर, ये तो ये तो इतना ऊपर है कि कोई नदी नाला कुछ पार होना ही नहीं है। जब कोई पार होना नहीं है तो कोई क्रॉस ड्रेनेज वर्क बनाएंगे नहीं, कोई क्रॉस ड्रेनेज वर्क बनाएंगे नहीं, no cross drainage work are required, ठीक है। इसलिए रिज कैनाल इकोनॉमिकल होती हैं। और प्लेन एरियाज में हमें हमेशा कोशिश ये करनी है कि हम लोग रिज कैनाल बनाएं। प्लेन एरियाज में हमेशा कोशिश की जाती है, ठीक है। रिज कैनाल बनाएंगे और बढ़िया से कोई नाला वाला कुछ क्रॉस वॉस होगा नहीं, बढ़िया सर, मैक्सिमम कमांड एरिया, पैसा भी कम, कमांड एरिया भी ज़्यादा, ज़्यादा एरिया में पानी फैलेगा तो और क्या चाहिए जीवन में, सबसे बढ़िया कैनाल है ये, ठीक है। पहाड़ों में क्या होता है, हम लोग बनाते हैं कॉन्टूर कैनाल, ठीक है। पहाड़ों में क्योंकि <clears throat> पहाड़ों में देखो यार रिज क्या है ना ऊपर है, नदी के पानी को ऊपर चढ़ाने में दिक्कत हो जाती है, प्रॉब्लम यहाँ पे आती है भाई, नदी का पानी ऊपर कहाँ चढ़ जाएगा पहाड़ में एकदम, है ना। प्लेन तो चलिए थोड़ा आपने दिमाग लगाया, अलाइनमेंट इधर चेंज किया, या मान लीजिए पंप के माध्यम से आपने रिज पे पानी चढ़ा दिया, ठीक है। प्लेन में ज़्यादा पता नहीं चलता है, लेवल ऑलमोस्ट सबका सेम रहता है, थोड़ा बहुत डिफरेंस आता है तो धीमे धीमे कवर हो जाता है। हम बताएंगे तुमको कैसे, जानना चाहोगे तो। तो कॉन्टूर जनरली पहाड़ में इस्तेमाल होता है। और कॉन्टूर कैनाल अगर आप बनाएंगे तो देखो कॉन्टूर कैनाल की बात क्या है ना, पानी ऊपर तो जाएगा नहीं भाई। देखिए रिज पे अगर आपने बनाया तो पानी इधर भी जाएगा, पानी उधर भी जाएगा, दोनों एक साइड जाएगा। कॉन्टूर की बात आप करिए, देखिए कॉन्टूर है, ये हाई लेवल हंड्रेड है या नाइन्टी है या एट्टी है, पानी लेवल इधर घट रहा है तो इस कैनाल का पानी सिर्फ नीचे ही फैलेगा, ऊपर थोड़ी चढ़ जाएगा अपने आप। खुद सोचो भाई, पहाड़ में तुम जब रोड पे चलते हो तो खाई में गिर सकते हो, ऊपर नहीं चढ़ जाओगे अपने आप, है कि नहीं? ऊपर थोड़ी चढ़ जाएगा पानी। सेम चीज़ तो यहाँ कॉन्टूर में जब हम लोग कैनाल बनाते हैं तो इसमें प्रॉब्लम क्या है कि इसमें it can irrigate only on one side, इसलिए इसका कमांड एरिया कम हो जाएगा। और दूसरी चीज़ पता है, ऊपर की साइड तो बंधा भी नहीं बनाना पड़ता, बैंक पानी को रोकने की व्यवस्था नहीं करनी, क्योंकि पानी ऊपर जाएगा नहीं, पानी सब नीचे आना, तो इस साइड बैंक बनाएंगे और यहीं से आउटलेट्स वगैरह या छोटी छोटी माइनर्स वगैरह निकाल लेंगे, ठीक है। अब इसमें एक समस्या बहुत बड़ी है, इसमें देखो लिखा भी हुआ है कि हम लोग यहाँ पे जो तट है, जो बैंक है, वो सिर्फ एक ही साइड देते हैं, लोअर साइड में। तुम समझ लो पानी इस साइड उतरेगा, इस साइड उतरेगा, ऊपर जाएगा ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ समस्या क्या है देखो यार, होगा क्या कि जितनी नालियां हैं वो सब यहाँ से अल्टीमेटली इस नदी में पहुंचने की कोशिश करेंगी, जो बीच की नदी है, तो इस कॉन्टूर कैनाल को कट करेंगी, जगह जगह कट करने की कोशिश करेंगी, ठीक है। दिख रहा है कि नहीं तुम लोग को? हाँ, फर्स्ट फर्स्ट वन बेटर है। अर्पित कह रहे हैं एक्विडक्ट, हाँ एक्विडक्ट कहते थे उसको, जहाँ पे ड्रेन क्रॉस करती है। बताएंगे वो भी, वो सब आगे चैप्टर में आएगा तो चिंता ना करो, उसका पूरा अलग से लेक्चर है अभी, ठीक है। हाँ तुमको भी बता रहे थे फिलहाल यहाँ पे कि कॉन्टूर को यहाँ पे ड्रेनेज कट करेगा यार, क्योंकि सारी नालियां जाएंगी नीचे, कॉन्टूर चल रहा उसके परपेंडिकुलर, है कि नहीं? नालियाँ तो हमेशा कॉन्टूर लाइन के परपेंडिकुलर फ्लो करती है ना जनरली ड्रेन्स आपकी, तो जगह जगह आपको क्रॉस ड्रेनेज वर्क देने पड़ेंगे। ये तो बहुत घटिया है सर, पहाड़ों में दिक्कत ज़्यादा है, समझे, पहाड़ों में दिक्कत ज़्यादा है, आप कॉन्टूर पे मजबूरी बनाना पड़ेगा, रिज पे आप अलाइन कर नहीं सकते। दूसरी बात, कॉन्टूर बनाएंगे तो सर खर्चा बहुत, हर जगह क्रॉस ड्रेनेज वर्क देना पड़ रहा है। दूसरी दिक्कत, पानी सिर्फ एक ही तरफ आ रहा है, तो कमांड एरिया भी कम, खर्चा भी ज़्यादा, प्रॉब्लम, ठीक है। तो देखो यहाँ लिखा हुआ है कि कॉन्टूर कैनाल को क्रॉस ड्रेनेज वर्क काफ़ी करने पड़ेंगे, बनाने पड़ेंगे, तो कॉस्टली हो जाएगा और कमांड एरिया भी कम है। तो पहाड़ों में थोड़ी सी दिक्कत होती है, कैनाल बनाना पहाड़ में थोड़ा मुश्किल है, थोड़ा नहीं काफ़ी मुश्किल है, ठीक है। वही सब परियोजनाएं महंगी हो जाएंगी अचानक से। फिर साइड स्लोप की बात करें, हाँ साइड स्लोप तुम देखो जरा इधर। अब जैसे मान लीजिए सर ये आपने कैनाल बनाया, ठीक है, ये वाला यहाँ देख सकते हो। अब सर पानी आपके नालियाँ सर आपकी देखिए ये नाली जा रही है ब्लू रंग वाली है ना, ये नाली आपके बगल से जा रही है इधर। तो अब नालियाँ और आपका कैनाल पैरेलल है तो क्रॉस ड्रेनेज वर्क की जरूरत नहीं है। हाँ लेकिन ऐसा हो सकता है कि मान लीजिए कहीं पे कट कर जाए, कहीं पे मान लीजिए कट कर जाए, ऐसा हो सकता है, तो क्रॉस ड्रेनेज वर्क होंगे लेकिन कम होंगे, ज़्यादा नहीं होंगे, ठीक है। तो इसको हम लोग, अच्छा हाँ एग्जाम में पूछता क्या है कि साइड स्लोप और कॉन्टूर कैनाल आपस में कैसे हैं, तो परपेंडिकुलर हैं, ठीक है। ये देख सकते हो, ये लाल लाइन यहाँ पे कॉन्टूर लाइन्स है, देखो लिखा हुआ है सब। ये ब्लू ब्लू लाइन हमारी साइड स्लोप्स हैं और ये रिज लाइन सबसे ऊपर वाली है, सब लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। देखो तीनों चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं डायग्राम में। तो हाँ बता ये रहे थे कि कॉन्टूर के परपेंडिकुलर साइड स्लोप्स, तो कॉन्टूर कैनाल और साइड स्लोप कैनाल जो होते हैं वो कॉन्टूर लाइंस के परपेंडिकुलर अलाइन किए जाते हैं, ठीक है। पानी एकदम फ्लुएंटली फ्लो करता है। अब मान लो सर हमारा स्लोप ऐसे जा रहा है नीचे, ये सर आपका कॉन्टूर साइड स्लोप कैनाल जा रहा है और पानी इससे इस डायरेक्शन में फ्लो करेगा, ऐसे नीचे, इस डायरेक्शन में ऐसे फ्लो करेगा, पानी नीचे उतरेगा अल्टीमेटली, ठीक है। दोनों तरफ आपका कमांड ठीक ठाक कमांड एरिया इसमें आपको मिल जाएगा, कैनाल से ज़्यादा, उससे कॉन्टूर कैनाल से ज़्यादा। और ये ना रिज पे है ना एकदम नीचे वैली में है, उसके बीच में अलोंग द स्लोप है। और बस यही सब है, क्रॉस करने में ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी। खर्चे की बात करें तो कॉन्टूर कैनाल में बहुत खर्चा है, क्योंकि सर वो बार बार क्रॉस करेगा नालियों को, और क्रॉस करने के चक्कर में सीडी वर्क्स ज़्यादा होंगे, और सीडी वर्क्स ज़्यादा होंगे तो क्रॉस बढ़ जाएगी। रिज कैनाल में अल्टीमेटली कोई भी कॉस्ट नहीं लगनी है और सबसे इकोनॉमिकल है, कमांड एरिया भी सबसे ज़्यादा है तो बहुत ही बेहतर है। कॉस्ट सेकंड नंबर पे है और साइड स्लोप की कॉस्ट सबसे कम रहती है, ठीक है। सबसे एफिशिएंट की बात करें, ब्लैक वाला बेटा कैनाल था, ठीक है, ब्लैक वाला कैनाल है। ये जो ब्लैक ब्लैक हम दिखाना चाह रहे हैं कि हमने बताया ये पिंक लाइन तुम्हारी क्या जा रही है, रिज लाइन, हमने ये कैनाल बताने की कोशिश करी कि कैनाल को हमने इसके अलॉन्ग अलाइन किया, ठीक है। लिख भी देते हैं बल्कि हम, ये ब्लैक ब्लैक कौन सा कैनाल होगा बताओ, रिज के अलॉन्ग करा तो रिज कैनाल। तुम तो यार अभी सवाल पूछ बताओ, पूरी कहानी समझा दी है, पूरी कहानी खत्म हो गई, फिर पूछो राम कौन है। फिर ये देखो कॉन्टूर के अलॉन्ग है तो ये हमारा कॉन्टूर कैनाल, ये कॉन्टूर कैनाल हो जाएगा, है ना भाई। जिस जिस लाइन पे जो कैनाल अलाइन किया गया वो वो वाला कैनाल है। ये ब्लैक ब्लैक हमने दिखाने की कोशिश करी है साइड स्लोप कैनाल, ठीक है। इसको यहाँ लिख देते हैं, बहुत सारी साइंस है, अभी तुम असली में कभी canal design करोगे ना तब तुमको समझाएं कितनी प्रॉब्लम्स आती हैं एक्चुअल में। हाँ बेटा यस, हाँ ऑब्वियसली ट्वेंटी फोर के लिए हेल्पफुल होगा, क्यों नहीं होगा यार। ठीक है चलिए सर, हो गई बात खत्म। हाँ अगला क्लासिफिकेशन हमारा, तो ये हमने अलाइनमेंट के बेसिस देखा। सब लोग एक बार कमेंट कर देंगे कि अलाइनमेंट के बेसिस पे कितने टाइप का क्लासिफिकेशन है, सब लोग एक बार कमेंट कर दें प्लीज, रिक्वेस्ट है एकदम, जरा कमेंट करेंगे फटाफट। अलाइनमेंट के बेसिस पे कितना हमारा टाइप के कैनाल है, कमेंट, ठीक है, याद रखना भाई इंपॉर्टेंट है, ठीक है, canal design बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर based on discharge and relative importance, अब देखो हम तुमको बता चुके हैं मेन कैनाल सर नदी सबसे पहले निकलती है, फिर ब्रांच कैनाल होती है, फिर डिस्ट्रीब्यूटरी होती है, फिर माइनर्स होती हैं, ठीक है। इसको तुम सिर्फ डिस्ट्रीब्यूटरी भी याद कर सकते हो, इसको तुम सिर्फ माइनर्स याद कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ तक सर सारा कंट्रोल स्टेट गवर्नमेंट के ऑफिसर्स के हाथ में होता है, ठीक है, पूरा irrigation डिपार्टमेंट के हाथ में होता है। और उसके बाद माइनर्स पे क्या होता है सर, माइनर्स पे जगह जगह आउटलेट्स होते हैं, उस आउटलेट से बहुत वाटर कोर्स निकलते हैं जिससे पानी किसानों के खेत तक पहुंचता है। ये सारी बातें हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं कई बार, ठीक है। यही कैनाल नेटवर्क है। और तुमको हम बता दें ये जितनी जितनी तुम्हारी कैनाल्स, ब्रांच कैनाल, इन सबको गवर्न करने के लिए ऑफिसर्स की तैनाती होती है डिपार्टमेंट में, ठीक है। अब तो स्टेट गवर्नमेंट का कहाँ काम यहाँ तक है, तो सबसे इंपॉर्टेंट कौन है तुम बताओ इसमें। अब सबसे इंपॉर्टेंट ये है, तो इसके जो राज, जैसे तुम इस तरह देखो, माइनर डिस्ट्रीब्यूटर जो आउटलेट होता है, माइनर डिस्ट्रीब्यूटर आउटलेट होता है, तुमको थोड़ा समझा देते हैं। आउटलेट के राजा होते हैं जेई साहब, जूनियर इंजीनियर। आउटलेट के राजा, आउटलेट जो है, आउटलेट से पानी सीधे किसानों के खेतों तक जाता है, ठीक है। एक गुल निकलेगा, वाटर कोर्स निकलेगा जिससे पानी किसानों के खेतों तक जाएगा, तो जेई उसके हीरो हो गए। माइनर्स जो होती हैं उसके हीरो होते हैं असिस्टेंट इंजीनियर। तुम लोग अगर एई बनोगे तो तुमको माइनर्स का चार्ज मिलेगा एक्चुअली जो फील्ड में काम करोगे, ठीक है। फिर तुम्हारी जो डिस्ट्रीब्यूटरी होगी ये तुम्हारे एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के हाथ में आएगी, ठीक। अल्टीमेटली irrigation डिपार्टमेंट का काम यह है कि डिस्ट्रीब्यूटरीज और माइनर्स को प्रॉपरली मेंटेन किया जाए। अगर डिस्ट्रीब्यूटरीज और माइनर्स प्रॉपरली मेंटेन नहीं होंगी, उनकी मॉनिटरिंग, उनका कंट्रोल, उनके मेंटेनेंस अच्छे से नहीं होगा, तो किसानों तक एक्चुअली पानी नहीं पहुंच पाता है, ठीक है। फिर ब्रांच थोड़ा सा ऊपर चला जाता है, तो ब्रांच का जो मामला है वो चला जाता है तुम्हारा एसई के हाथ में, चीफ लेवल के हाथ में, ठीक है। चीफ मतलब बड़े इंजीनियर आ गए, बहुत बड़े बड़े इंजीनियर आ गए यहाँ पे, सुपरिटेंडेंट इंजीनियर, और यहाँ पे तुम्हारे चीफ इंजीनियर। तो इस तरह से चलता है, ठीक है। यहाँ पे चीफ इंजीनियर और तुम्हारे जो इंजीनियरिंग चीफ हैं वो सब इन्वॉल्व होते हैं, क्योंकि प्रोजेक्ट शुरू ही वहीं से हो रहा है पूरा, तो बहुत बड़ा कमांड एरिया होता है मेन कैनाल का। इस तरह से ये हायरार्की पूरी चलती है। तो अब हमने तुमको इतना सब बताया, तो ऑब्वियसली इंपॉर्टेंस किसकी ज़्यादा है, मेन कैनाल की। मेन कैनाल की इंपॉर्टेंस ज़्यादा, तो वहाँ पे सबसे बड़ा राजा बैठा हुआ है, है ना, कंट्रोल करने के लिए। वो इन सबको नीचे परेशान कर देगा कुछ दिक्कत आई तो, ठीक है। तो इस तरह से है। तो मेनली अगर हम यहाँ इंपॉर्टेंस की बात करें तो मेन कैनाल सबसे इंपॉर्टेंट है, उसके इफेक्ट होने से नीचे सब हिल जाएंगे, ठीक है। माइनर वाइनर खराब होती है तो उसको आधे साल बंद करके रिपेयर कर लो, उसमें क्या है।
ठीक है, तो ये सब सिस्टम है। तो इंपॉर्टेंस सबसे ज़्यादा यहाँ पे हम लोग बताना चाहते हैं मेन कैनाल की है, तो ऑब्वियसली उसमें डिस्चार्ज भी सबसे ज़्यादा है, तो उसी की इंपॉर्टेंस होनी भी चाहिए ज़्यादा। डिस्चार्ज यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा होता है और इस पर कभी भी डायरेक्ट irrigation नहीं करते हैं, बता चुके हैं, लार्ज कैनाल है। फिर ब्रांच की डिस्चार्ज पाँच क्यूमेक से ज़्यादा ही होते हैं। फिर डिस्ट्रीब्यूटरी के डिस्चार्ज पॉइंट टू फाइव से पाँच तक रहते हैं, ठीक है। डिस्चार्ज अब देखो कम होते जा रहे हैं। माइनर्स का डिस्चार्ज पॉइंट टू फाइव से भी कम होता है, ठीक है। और फिर उसी से आउटलेट तक पानी, एक एक आउटलेट में पानी डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, ठीक है। और वाटर कंट्रोल, वाटर कोर्स और फील्ड चैनल तो भाई किसान के हाथों में है, वो जैसे चाहे अपने हिसाब से बना सकते हैं। ये जो कल्टीवेटर्स हैं मेनली वही मेंटेन करते हैं, ठीक है। तो बेसिक चीज़ है ये कि किस तरह से हमारी अलग अलग कैनाल्स जो है मेंटेन मेंटेन किए जाते हैं डिपार्टमेंट और किसानों द्वारा, ठीक। फिर आता है हमारा बेस्ड ऑन सॉइल टाइप। हाँ भाई ये बढ़िया चीज़ है। अब ऐसा होता है कि तुम ये देखो कि तुमने तुम लोग के कहीं गांव अगर हो, किसी ने नहर वहर देखी है कि नहीं? अगर यूपी में जैसे तुमने बताया कौन मेरठ में है ना, बताओ मेरठ में तुम लोगों ने देखी है नहर वगैरह? सर आप बैच सी में कौन से सब्जेक्ट होंगे लेंगे? हम बैच सी बेटा यही सारा सब्जेक्ट जो हाइड्रोलॉजी, irrigation, बीएमसी, सीपीएम पर यही लेंगे, ठीक है। देखिए ना लखनऊ में भी देखी है। अच्छा लखनऊ में कौन सी बताओ नहर देखी है? लखनऊ तो वो देखी होगी, इंदिरा डैम डैम कहते हैं, वो एक्चुअली में एक्विडक्ट है, डैम पता नहीं इसको क्यों बना दिया गया है। लखनऊ में भी देखी है। लखनऊ में एक बहुत ही बड़ी कैनाल जाती है यहाँ से, है ना। अच्छा बान सागर परियोजना, अरे वाह वेरी गुड यार। बारगी ब्रांच, मतलब तुम लोग को आइडिया है। तो तुमने देखा होगा वो मिट्टी में फ्लो करती हैं, वो पानी पूरा मिट्टी में फ्लो कर रहा है, वहाँ कोई सीमेंट की लाइनिंग या कुछ लाइनिंग वगैरह नहीं है, है ना। तुमने जो भी ब्रांच देखी होगा तुम्हारा बता रहे मोस्टली वो सब अनलाइंड है, ठीक है। तो जब मिट्टी में पानी फ्लो करता है तो उसको हम बोलते हैं एलुवियल कैनाल्स, मतलब वहाँ पे पानी फ्लो कर रहा है थ्रू नॉन कोहेसिव सेडिमेंट्स जैसे सैंड, सिल्ट, ग्रेवल, ये हमारा एलुवियम हो गया, ठीक है। और अगर सर उसमें लाइनिंग कर दें सीमेंट की, या मान लीजिए आप एसफाल्ट की लाइनिंग कर दीजिए, ब्रिक की लाइनिंग कर दीजिए, स्टोन लाइनिंग, कई प्रकार की लाइनिंग्स होती हैं, तो हमारा वो नॉन एलुवियल कैनाल हो जाता है, ठीक है। और फिर उसका जो क्रॉस सेक्शन है वो रिजिड हो जाएगा, फिर वो इतनी जल्दी इरोड नहीं करेगा मिट्टी में। लेकिन थोड़ा पता है प्रॉब्लम क्या है, मिट्टी में प्रॉब्लम होती है बहुत सारी, है ना। तुमको हम बताएं, बढ़िया एक एग्जांपल देते हैं, आज एकदम से याद आया है। अब जैसे कैनाल मान लो यहाँ फ्लो कर रही है ना, तो पॉर्क्यूपाइन जानते हो? पॉर्क्यूपाइन होते हैं। अब पॉर अब मान लो मिट्टी है यहाँ पे बढ़िया, पूरी मिट्टी भरी हुई है, पॉर्क्यूपाइन जाएंगे। अब क्योंकि नहर के बगल में ठंडक होती है तो पॉर्क्यूपाइन यहाँ जाके मिट्टी में रहने शुरू कर देंगे। पॉर्क्यूपाइन वो होता है, इसके देखा होगा, पॉर्क्यूपाइन जानते होगे ना, पॉर्क्यूपाइन तो जानते हैं सब लोग, जिसके वो कांटे निकले रहते हैं एकदम बढ़िया से। अब वो यहाँ रहना शुरू कर देगा तो पानी का दबाव बनेगा। अब पानी अचानक से यहाँ से एकदम से इस होल में आके इधर ब्रीच करने लगेगा, नहर कट गई इसको बोलते हैं, नहर का पानी बगल खेतों में बहने लगा, प्रॉब्लम, तुरंत जेई साहब एसडीएम साहब तक पहुंच जाते हैं वहाँ, है ना, सीधे, मतलब बहुत बड़ी कार्रवाई हो जाती है उसमें। नहर कट गई तो इमीडिएटली एक्शन लेके उसको रोकना पड़ता है, ठीक है। फिर वहाँ पे बल्ली वल्ली लगा के और बोरियाँ भर के रोका जाता है किसी तरह से। तो मतलब इन शॉर्ट मिट्टी की जो कैनाल, हम बताना ये चाह रहे हैं कि जो मिट्टी में कैनाल फ्लो करते हैं उसमें प्रॉब्लम है, है ना, उसमें प्रॉब्लम है, ठीक है, और वो जल्दी कट भी सकती है, और अगर वो कहीं से कट what गई तो तुरंत एक्शन लेना पड़ता है, मतलब उसमें मेंटेनेंस में एक्शन लेना पड़ता है, मेंटेनेंस के भी काफ़ी सारे काम वगैरह हो जाते हैं जब पानी एलुवियल फ्लो करता है, ठीक है। तो एलुवियम में फ्लो करे मतलब सीधे हो गई अनलाइंड। अब टाइप ऑफ लाइनिंग के बेसिस पर अगर हम बात करें, ठीक है, यहाँ तो चलो मिट्टी के बेसिस बात कर दी कि एलुवियल है कि नॉन एलुवियल है, वैसे ही हम टाइप ऑफ लाइनिंग के बेसिस पर अगर अनलाइंड है, मिट्टी में फ्लो कर रही है तो उसको हम सीधे अनलाइंड बोलेंगे, जिसमें बेड जो है सीधे आपका नेचुरल मटेरियल का, नेचुरल सॉइल का होता है और पानी सीप करता है, ठीक है। और लाइंड कैनाल में सर आपका इम्परवियस मटेरियल होता है तो पानी सीप नहीं करता, इसमें बहुत पानी बच जाता है, और यहाँ तो सर पानी वैसे भी सीप करता रहता है। और कहीं से कैनाल कट what गई, ठीक है, कहीं पे होल वगैरह हो गया, बहुत कॉमन चीज़ें हो जाता है आए दिन, है ना, तुरंत सूचना पहुँचाई जाती है। और हाँ, इंडिया में नाइन्टी परसेंट क्या और ज़्यादा होंगे बल्कि, ठीक है, और ज़्यादा ही बल्कि आ, क्या नाम है, और ज़्यादा ही बल्कि अनलाइंड होंगे, ठीक है। तो ये है सिस्टम। एक्चुअली क्या है कि अनलाइंड में खर्चा नहीं निकल पाता है। कोई भी परियोजना जब डिपार्टमेंट बनाता है तो उसमें होता क्या है कि बेनिफिट कॉस्ट रेशियो देखा जाता है। आगे हम लोग बात करेंगे, फ़ायदा ज़्यादा होना चाहिए, लागत कम लगनी चाहिए, तब तो वो परियोजना पास होगी, है ना। अब ऐसे ही सब फ्री चल रहा है तो कहाँ, तो मेनली अनलाइंड कैनाल, बस एटलीस्ट ये है कि सबको पानी मिलता रहे। तो ये सारा क्लासिफिकेशन हम लोग का खत्म हो गया, ठीक है। एलुवियल का मतलब सिंपल हो गया, मिट्टी में पानी फ्लो कर रहा है बस, ज़्यादा इसमें कोई दिमाग मत लगाओ। एलुवियल मतलब सिंपल एलुवियम सॉइल जो होती है, तुमने देखा है कि नदियाँ, नदी में जो ट्रांसपोर्टेशन होता है रॉक्स का, सॉइल का, तो उसको बोलते हैं एलुवियल सॉइल। बस उसी में हमारा पानी फ्लो कर रहा है तो उसको हम लोग एलुवियल मिट्टी बोलेंगे, एलुवियल कैनाल्स बोलेंगे, ठीक है। आसान है, आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं, ठीक है भाभी, क्लियर। आसान चीज़ है, कुछ है थोड़ी, एलुवियल मिट्टी है बस, एलुवियम एक मिट्टी है जो कि नदी द्वारा ट्रांसपोर्ट कराई जाती है। तुमने पढ़ा भी होगा सॉइल में ट्रांसपोर्टेशन छः प्रकार से होता है, रिवर करती है, फिर तुम्हारा लेक्स का लेकुस्ट्राइन सॉइल होता है, पढ़ा है कि नहीं ये सब? वही है बस, रिवर वाला अपना सिस्टम जो भी है उसको एलुवियल सॉइल बोलते हैं। उसमें अगर हमारी कैनाल फ्लो कर रही है तो अपनी एलुवियल सॉइल हो जाएगी, एलुवियल कैनाल हो जाएगी, ठीक है। एलुवियल सॉइल में अपनी कैनाल फ्लो करती है तो उसको एलुवियल कैनाल बोलेंगे। अब क्रॉस सेक्शन देखो भाई जरा, ये क्रॉस सेक्शन है, बहुत बढ़िया क्रॉस सेक्शन यहाँ तुमको देखना है। इस क्रॉस सेक्शन में सर क्या समझ में आ रहा है हम लोग को कि देखिए थोड़ा ध्यान देंगे सब लोग, नहीं समझ नहीं आएगा। इसको समझने से पहले तीन चीज़ समझनी है, ठीक है। ये चलो क्रॉस सेक्शन समझाएंगे। देखो ऐसा होता है कि हम लोग कैनाल को पूरा ज़मीन के ऊपर ही बना सकते हैं। बात सुनना ध्यान से हमारी, ठीक है, जग जाओ जरा। कैनाल को पूरा ज़मीन के ऊपर बना सकते हैं। मान लो ये लेवल है हमारा, उसके ऊपर देखिए, ये, ये देखिए आपकी ज़मीन है, ये इधर ध्यान देंगे सब लोग, ये ज़मीन थी, आपने येलो लाइन ज़मीन दिखा रही है। यहाँ सर आपने बंधे बना दी, मिट्टी के ज़बरदस्त बंधे, मिट्टी भर दी यहाँ एकदम ज़बरदस्त तरीके से, दबा के मिट्टी भरी सर यहाँ पे एकदम बहुत, उसको कॉम्पैक्ट करा और पानी भर दिया। तो इस तरह के कैनाल को बोलते हैं ज़मीन के ऊपर है पूरी कैनाल। मतलब कैनाल का जो बेड लेवल है और कैनाल का जो फुल सब एफ एस एल मतलब फुल सप्लाई लेवल, कैनाल जब फुल फ्लो करेगी तो उसको एफ एस एल बोलते हैं, ठीक है। तो वो और कैनाल का बेड सब कुछ ज़मीन के ऊपर है, ग्राउंड लेवल है ये।
तो इस तरह के कैनाल को बोलते हैं फिलिंग में बनाई। हमने मिट्टी रखी और फिल कर, मतलब पूरी मिट्टी फिल कर दी, मिट्टी फिल करी और कैनाल चला दी। क्लियर? आसान बात है, कुछ कठिन नहीं। दूसरा, तो आपने यहाँ जमीन के ऊपर पूरी कैनाल बना दी। ऐसा भी कर सकते हैं कि पूरी कैनाल को हम जमीन के नीचे बना दें। अब ये जमीन थी सर अपनी, ये जमीन थी, हमने यहाँ खुदाई करी, कटिंग कर दी, इतनी मिट्टी खोद निकाली, इतनी मिट्टी जो है सर खोद निकाली हमने यहाँ से, ये मिट्टी खोद डाली यहाँ से, निकाल दी बाहर, और पूरी कैनाल को हमने इस गड्ढे में से फ्लो करा दिया। तो आप यहाँ देखिए कैनाल का बेड और कैनाल का फुल लेवल सब देखो ग्राउंड लेवल के नीचे आ गया। कैनाल का बेड कॉमा उसका फुल लेवल सब ग्राउंड लेवल के नीचे आ गया। अरे आया कि नहीं आया? यस और नो बताओगे कि नहीं है? तो पूरी कैनाल जो है सर जमीन के नीचे चल रही है, ग्राउंड लेवल के नीचे। इसको बोलते हैं कैनाल इन कटिंग। आपने मिट्टी कट की, एस्केवेट की और फिर कैनाल को फ्लो कराया। दोनों ही बेकार हैं। इतनी मिट्टी यहाँ लाएगा कौन? ट्रक से बहुत सारी मिट्टी लाद लाद के लानी पड़ेगी बोरो पिट से, दिमाग खराब होगा। और यहाँ पे जो मिट्टी निकलेगी उसको सर आपको डिस्पोज ऑफ करना पड़ेगा, प्रॉब्लम दोनों समय। कुछ ऐसा होना चाहिए सर कि ये मान लीजिए आपका ग्राउंड लेवल है, आपने जो मिट्टी यहाँ से खोद के निकाली वो थोड़ी थोड़ी यहाँ भर दीजिए। भाई आप मिट्टी निकालिए सर, आधा आप ज़मीन के नीचे का हिस्सा लीजिए, आधा ज़मीन के ऊपर का हिस्सा लीजिए, जो मिट्टी निकल रही है उसको साइड में आप इस्तेमाल कर लीजिए एज एन एम्बैंकमेंट, और फिर आप कैनाल को फ्लो कराइए। तो इसको बोलते हैं दिमाग, इसको बोलते हैं इंजीनियर, है कि नहीं? ये सर क्या सिस्टम है कि आपने मिट्टी खोद के यहाँ बगल में लगा दी तो आपको कहीं जाना भी नहीं पड़ा, मजा ही मजा हो गया सर, एकदम मजा ही मजा, बल्ले बल्ले सर, सिंपल काम हो गया यहाँ पे, है ना। लेकिन इसमें तुम ये देख सकते हो कि कैनाल का बेड ग्राउंड, ये ग्राउंड लेवल है, ठीक है, कैनाल का बेड ग्राउंड के नीचे है, लेकिन जो कैनाल का फुल लेवल है वो ग्राउंड के ऊपर है। तो कैनाल का बेड नीचे है लेकिन फुल सप्लाई लेवल उसका ऊपर है। तो इसको बोलते हैं partly in cutting and partly in filling. पानी जमीन के नीचे भी है, ठीक है, पार्शियल कटिंग पार्शियल फिलिंग बोल सकते हैं, ठीक है। ये सबसे बढ़िया है, इकोनॉमिकल है, इसको बनाने में ज़्यादा खर्चा है। तो मोस्टली जो तुम कैनाल देखोगे, मोस्टली कैनाल्स तुमको यही दिखेंगी मोस्टली, ठीक है। क्लियर? कृष्ण न्यू स्टूडेंट है, चलो बहुत अच्छी बात है बेटा, न्यू स्टूडेंट हो लेकिन तुमको बता रहे हैं हम पीछे से देखना वीडियो, ठीक है, तो ज़्यादा सही रहेगा। तीन चार वीडियो है रिकॉर्डेड, देख लेना, कोई दिक्कत नहीं। हम्म, बिल्कुल सही बात है प्रांशु, ना मिट्टी लाने की दिक्कत ना ले जाने की दिक्कत। लेकिन यह है कि एकदम बराबर नहीं हो पाता कभी। अगर एकदम बराबर हो जाएगा तो हम बोलते हैं बैलेंस डेप्थ। अगर हम ऐसी मिट्टी खोद दें, हम कित किस डेप्थ तक मिट्टी को खोद दें कि बराबर बराबर मिट्टी, वॉल्यूम ऑफ कटिंग और वॉल्यूम ऑफ फिलिंग बराबर हो जाए, तब तो चमत्कार हो जाएगा सर, इकोनॉमिकल मोस्ट। लेकिन कभी कभी मिट्टी बच जाती है तो उसको हम लोग साइड में छोड़ ओड़ देते हैं स्पॉइल बैंक के फॉर्म में, ठीक है। चलो बहुत अच्छी बात है। तो अब हम तुमको जरा क्रॉस सेक्शन थोड़ा समझा देते हैं। क्रॉस सेक्शन के कंपोनेंट्स हैं बहुत सारे। जब हम कैनाल का क्रॉस सेक्शन लेते हैं, तुमने यार हाईवे अगर पढ़ा है ट्रांसपोर्ट तो उसके अंदर तुम लोग रोड का क्रॉस सेक्शन पढ़ते हो। कितने लोग को रोड का क्रॉस सेक्शन पता है? उसमें बीच में सर कैरिज वे होता है, शोल्डर होता है, सुना है कि नहीं? सेम उसी तरह से कैनाल का क्रॉस सेक्शन है। तो अब जब कैनाल क्रॉस सेक्शन लेंगे, हम तुम्हें बता रहे हैं ऐसा कैनाल जिसका section partly cutting partly filling में है, ठीक है। तो सर आप ये देखिए, ये ज़मीन का लेवल है, ये ज़मीन का लेवल है, ठीक। ज़मीन के लेवल पे आप देखेंगे यहाँ थोड़ी जगह छोड़ी जाती है। ये कैनाल का कह सकते हैं बॉटम हिस्सा है, ठीक है। ये इसकी विड्थ है, ध्यान सुनना, ये इसकी विड्थ है, इसको बोलते हैं बर्म। कैनाल का टॉप मान लीजिए आप, ये जो आपकी कटिंग है, कटिंग का टॉप, और इधर जो आपने मिट्टी रख रखी है बैंक, इसको बोल रहे हैं बैंक का टो, ये बैंक का टो है। यहाँ पे डोला है, डोला एक स्ट्रक्चर होता है जो कि सर्विस रोड के जस्ट बगल में होता है। ये सर्विस रोड है, इधर कोई छोटी मोटी नाली दी जाती है। तो हम क्रॉस सेक्शन देख रहे हैं, सर्विस रोड है। तुमने देखा होगा मोस्टली कैनाल के बगल में एक रोड जरूर जाती है। कितने लोगों ने बात ऑब्जर्व करी है? उस रोड के बगल में एक स्ट्रक्चर रहता है, इसको डोला बोलते हैं, ताकि नहर में ना गिर पड़ो, है ना। ड्राइविंग वगैरह यहाँ करते हैं तो नहर में ना चले जाए, है ना, इसके लिए। फिर यहाँ पे एक स्ट्रक्चर, इसको बर्म बोलते हैं, बी ई आर एम। ये अपना पूरा कैनाल हो गया, ठीक है। बाकी तो सब सेम ही है, ठीक है, इसमें कुछ बहुत खास नहीं है। Service road mostly left side दी जाती है, सर्विस रोड वगैरह मोस्टली लेफ्ट साइड दी जाती है। देखा है सबने, देखा होगा, बहुत कॉमन चीज़ है। तो हम एक काम करते हैं, सीधे तुमको इसके क्रॉस क्रॉस सेक्शन, और हाँ एक और चीज़, ऊपर से थोड़ी जगह छोड़ी जाती है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्री बोर्ड, ठीक है। अब कैनाल की जो साइड स्लोप्स हैं वो कितनी ली जाती है, वन इस टू वन की, वो सब बात करते हैं हम लोग। तो सीधे यहीं आ जाओ, ये सारे डेफिनेशंस हैं जो लिखी हुई हैं, इनको तुम्हें दिमाग में बैठाना है क्योंकि ये सब कुछ ऑब्जेक्टिव एग्जाम बन सकते हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं सर इसमें। सर क्या है यहाँ पे, side slopes. Side slope cutting में देखो, कटिंग मतलब सर जमीन के नीचे की बात आप कर रहे हैं, कटिंग। तो यहाँ पे जो साइड स्लोप्स होती हैं वो जनरली वन इस टू वन या one point five is to one ली जाती हैं। और जो फिलिंग होती है, ऊपर जो मिट्टी भरेंगे यहाँ पे, यहाँ जो ऊपर मिट्टी भरेंगे, ये थोड़ी सी और हल्की रहती हैं, है ना, मतलब ये और स्लांट होती हैं, ठीक है। ये थोड़ी गहरी है, ये थोड़ी और स्लांट हो जाएगी, इसकी स्लोप और कम हो जाएगी, डेढ़ इस टू वन से लेके दो इस टू वन, ठीक है। कटिंग में स्लोप ज़्यादा है, देखो लिखा हुआ है कटिंग में स्लोप साइड स्लोप की ज़्यादा है, फिलिंग में कम है, ठीक है, सिंपल है। उसके बाद तुम्हारा बर्म क्या होता है, ठीक है, तुमको अभी हमने इस डायग्राम बता देते हैं, यहीं पर लगे हाँ। तो ये जो जगह छोड़ी जा रही देखो, इसे बर्म बोल रहे हैं, इसे इधर जगह छोड़ते हैं, बैंक जहाँ शुरू हो रहा है यहाँ पे थोड़ी जगह छोड़ी जा रही है, इसको बर्म बोलते हैं, ठीक है। क्योंकि कभी फ्यूचर में एक्सपेंशन करना है तो ये हम लोग यहाँ तक कैनाल को पहुंचा सकते हैं, थोड़ा जगह बन जाएगी, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है सर ये, ये देखो ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है कहाँ कहाँ, किन दो पॉइंट के बीच का हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस सर, पढ़ो जरा यहाँ पे।
ग्राउंड लेवल छोड़ते हैं between toe of bank top edge of cutting. Sir cutting का टॉप एज और बैंक का टो, इसके बीच की जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है इसको बर्म बोलते हैं, ठीक है। इसका काम क्या है देखो पढ़ लो। ये बैंक को प्रोटेक्ट करता है from erosion due to wave action. ये जो बैंक देख रहे हो बंधा यहाँ बना हुआ है, अब वेव आएँगी तो जो भी होगा यहाँ होगा, बर्म में, बैंक बचा रहेगा, उससे इरोजन से बचा है, ठीक है। फ्यूचर में सर आप इसको एक्सपेंड कर सकते हैं, लॉसेज वगैरह कम होते हैं, लीकेज ब्रीचेज वगैरह कम होते हैं। अब देखो ये एडिशनल जगह मिलेगी तो पानी को बाहर निकलने में टाइम लगेगा, कटने की चांसेस कम होंगी, तो बर्म से एक एक्स्ट्रा डिस्टेंस मिलता है यहाँ पे, कह सकते हैं पानी जल्दी बाहर नहीं आएगा, जल्दी ब्रीच नहीं होगा, ठीक है। एक एडिशनल स्ट्रेंथ देता है ये अपने बैंक को। ये जो बैंक है ना ऊपर, इनको मजबूती मिलती है इस डिस्टेंस की वजह से, ठीक है, क्योंकि मोस्टली पानी अपना नीचे चला जाता है और ये जो ऊपर हल्का फुल्का पानी होगा वो इतना फोर्स वगैरह जनरेट कर नहीं पाता है, तो और चैनल को हेल्प करता है कांस्टेंट कंडीशन अचीव करने में, ठीक है। चैनल में हर चीज़ कांस्टेंट होने में हेल्प होती है। रेजिम कंडीशन हम लोग बहुत अच्छे डिस्कस करेंगे तो समझ ही जाओगे। तो ये बर्म का काम हो गया, ठीक है। बर्म हमने देखो इस डायग्राम में भी यहाँ पे दिखा रखा है, ये है बर्म, टू ऑफ बैंक और कटिंग की टॉप एज, कटिंग की देखो ये कटिंग पोर्शन है, इसका टॉप एज, ये बॉटम एज, ठीक है। तो ये सिंपल है, कुछ इसमें बहुत टफ नहीं है। फिर आता है फ्री बोर्ड। फ्री बोर्ड को थोड़ा समझना पड़ेगा। फ्री बोर्ड डिपेंड करता है कि आपकी जो कैनाल है उसमें डिस्चार्ज कितना है। अब डिस्चार्ज छोटी मोटी मान लीजिए आपकी डिस्ट्रीब्यूटरी है जिसमें डिस्चार्ज दो मीटर के ऊपर सेकंड है, तो ये कोई डिस्चार्ज होता है सर, हल्का फुल्का है। इसमें आप सिर्फ ऊपर से आधा मीटर जगह छोड़ दीजिए। थोड़ी बड़ी है, है ना, ब्रांच है जिसमें कोई ब्रांच है जिसमें पाँच से दस मीटर की पानी फ्लो कर रहा है, तो आप वहाँ पे पॉइंट सिक्स, दस से तीस तो पॉइंट सेवन फाइव और मैक्सिमम आप पॉइंट नाइन मीटर तक फ्री बोर्ड ऊपर से छोड़ सकते हैं, ठीक है। ये हमारा फ्री बोर्ड का कॉन्सेप्ट हो गया। एसएससी में एक बार क्वेश्चन पूछा गया है। देखो अगर अनलाइंड कैनाल है, ठीक है, अनलाइंड कैनाल में क्या करेंगे, जो भी हमारा कटिंग है या जो भी मतलब कैनाल है उसका टॉप एज से फ्री सरफेस तक डिस्टेंस मेजर करेंगे, टॉप एज से। लेकिन अगर लाइंड कैनाल है तो हम टॉप ऑफ लाइनिंग से आ जाएँगे। देखो ये लाइनिंग का हमने दिखाई है पिंक रंग से, दिख रही है ना सबको, पिंक रंग से लाइनिंग, ये लाइनिंग है इधर, ठीक है। तो हम लोग टॉप ऑफ लाइनिंग से जाके फ्री सरफेस तक का लेवल मेजर करेंगे। देखो फ्री बोर्ड का मतलब क्या है, अगर लाइंड कैनाल है तो लाइनिंग के टॉप से जाके फुल सप्लाई लेवल तक का डिस्टेंस मेजर करेंगे, और अनलाइंड कैनाल अगर होती तो हम लोग जो हमारा बैंक है ना उस बैंक का टॉप से जाके एफएसएल का लेवल मेजर करते हैं। ये बात याद रखनी है, लिखा हुआ है फिलहाल। अनलाइंड के लिए हम लोग एफएसएल और टॉप ऑफ द बैंक के बीच का डिस्टेंस देखेंगे, और लाइन के लिए एफएसएल और टॉप ऑफ लाइनिंग, लाइनिंग के टॉप से देखेंगे, ठीक है। क्लियर है? यस लिखेंगे एक बार, यस लिखो। देखो ये हमारा बैंक, अगर मान लो ये लाइनिंग यहाँ ना होती तो हम लोग एफएसएल वहां बैंक के टॉप से नापते, ठीक है। ये बैंक का टॉप है, ये लाइनिंग का टॉप है, यहाँ लाइनिंग बनी हुई है, दिख रही है फर्क दोनों में, दोनों में अलग अलग है। तो ऊपर से मेजर कर रहे हैं तो अनलाइंड, हमने फिलहाल दोनों एक ही साथ डायग्राम में दिखा दिए हैं, तो कंफ्यूज मत हो जाना इसमें, ठीक है।
एसएससी जेई में दोनों पूछे गए हैं ये। चलो फिलहाल आगे अब सर डोलास क्या होते हैं, ठीक है, डोला बोलते हैं, डोला, डोला, डोला डोला होता है ना, वैसे ही है डोला, ठीक है, इसको बोलते हैं डोला, ठीक है, डोला हिंदी में ऐसे लिखते हैं इसको। और इसका मेन काम है कि सर्विस रोड से गाड़ियां नहर में ना चली जाएं, तो एक एटलीस्ट छोटा सा स्ट्रक्चर बनाओ जिसकी हाइट, ये सर्विस रोड है इधर मान लो, ठीक है, तो इसकी हाइट लगभग पॉइंट थ्री मीटर होती है और ऊपर ये पॉइंट थ्री मीटर, नीचे पॉइंट सिक्स मीटर तक चौड़ा रहता है। हाइट इसकी पॉइंट थ्री मीटर हो गई और इसकी साइड स्लोप वगैरह लिखी हुई, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। और बस यही सब है, ठीक है, इसमें कुछ बहुत खास नहीं है, इसको याद रखना। डोला मेनली हमारा safety in driving, service road पे सेफ्टी देता है। फिर काउंट, अच्छा स्पॉइल बैंक तो बहुत सिंपल है, जो मिट्टी बच जाती है, आपने सर खुदाई करी, बैंक में मिट्टी डाली, बच गई, अब क्या करें सर, कहाँ ट्रक से लाद के ले जाए फेंके, नहीं, इतना नौटंकी नहीं करनी सर। क्या करना सिंपल, आ, हमको सर बस बगल में हम लोग जो भी देखो लिखा हुआ है कि जब अर्थवर्क एक्सकेवेशन में ज़्यादा हो जाए, एक्सीड हो जाए, तो जो भी एक्स्ट्रा मिट्टी बची है उसको हम लोग बगल में ही नहर के थोड़ा दूर जाके स्पॉइल बैंक के फॉर्म में सजा देंगे, बस, और कुछ नहीं करना। यहाँ कहीं उन्होंने बनाया कि नहीं बनाया डायग्राम, नहीं बनाया, चलो कोई नहीं, ठीक है। स्पॉइल बैंक बगल में रहता है, जैसे मान लो यहाँ पे इधर देखें किसी बना हो कुछ, नहीं बना है, नहीं, ये देखो स्पॉइल बैंक बनाने की कोशिश करी इन्होंने, गलत है, लेकिन ये इस बैंक के किनारे थोड़ा यहाँ जाएंगे और यहाँ पे हम लोग स्पॉइल बैंक्स बना देंगे, ठीक है। यहाँ एक्स्ट्रा मिट्टी को डिस्पोज कर देंगे, ज़्यादा दूर जाने की जरूरत क्यों है ये बताओ, है कि नहीं। अब समझते हैं काउंटर बर्म क्या होता है। काउंटर बर्म समझो, देखो ऐसा है कि नहर का पानी मिट्टी में सीपेज करेगा, समझो ध्यान से, नहर का पानी मिट्टी में सीपेज करेगा। यहाँ देखना डायग्राम बना जा रहे हैं, मान लो ये हमारा आ, पानी यहाँ तक है, पानी के लिए मान लो यहाँ तक है, ध्यान से देखना जरा, समझ नहीं पाओगे वरना, ठीक। अब सर मान लीजिए आपने यहाँ बंधा बनाया बगल में, एकदम भयंकर तरीके का बंधा आपने बनाया, मिट्टी आपने भरी यहाँ पे, ठीक है। ये मान लीजिए आपने मिट्टी भर दी ताकि भाई जो कैनाल का पानी है वो अंदर भरा रहे, ठीक है। ब्लू रंग से पानी को दिखाते हैं हम, इधर देखो। अब सर ये कैनाल का पानी ये सर अंदर तो जाएगा ही जाएगा, इधर से सीप करेगा, ये पानी सीप करके, अब देखो ये लेवल नीचे क्यों हो रहा है, लेवल ऐसे नीचे होता है जब पानी आगे सीप करता है तो फ्रिक्शन से हेड लॉस होता है और उसका हाइड्रोलिक ग्रेड नीचे गिरने लगता है। सॉइल में शायद पढ़ा हो तुमने, पढ़ा है किसी ने? ये सुनो, पढ़ा नहीं पढ़ा है? हम्म, पढ़े हो नहीं पढ़े हो? हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन एफएम में भी चलती है। तो ये लाइन थी सर, पानी सीप कर रहा है। अब देखिए सर हुआ क्या, बैंक तो आपने बड़ा बढ़िया बनाया था, इंटरनेशनल मिट्टी रखी है आपने, पानी ससुरा सर यहाँ से निकल गया, देखिए ये हो गई दिक्कत, यहाँ से पानी निकल गया बाहर, तो पानी सीप करते हुए आया, बाहर निकल गया मिट्टी। जो आपने बैंक बनाया सर, दो कौड़ी बैंक है सर, ये कोई फायदा ही नहीं हुआ यहाँ पे। मिट्टी को सर आपको थोड़ा दूर तक रखना चाहिए था, है कि नहीं? कम से कम पानी सीप कर दो, कम से कम नीचे नीचे तो मिट्टी है ना। तो इसके लिए क्या करेंगे, बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं, बचने के लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे और मिट्टी डालेंगे इस साइड, और मिट्टी डालेंगे इस साइड, इसको बोलते हैं काउंटर बर्म। तो ये कैनाल की इनर साइड हो गई, ये इनर बैंक हो गया, कह सकते हैं बैंक का इनर साइड, और ये सर आपका जो तट है, बैंक है, उसका आउटर साइड। तो आउटर साइड अगर मिट्टी डाल के हम अपनी हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन को मिट्टी में दबाना चाहते हैं, मिट्टी में दबाना चाहते हैं, तो उसे हम बोलते हैं काउंटर बर्म। जो मिट्टी हमने पीछे की साइड डाली है ताकि पानी की लाइन बाहर ना आ जाए, इसे बोलते हैं काउंटर बर्म। समझ में आया? बहुत सिंपल बात है, ठीक है। हाँ बिल्कुल सही, सिंपल एकदम। तो ये हमारा क्या हो गया, काउंटर बर्म। देखो बना हुआ है यहाँ पे, समझ गए सब लोग? यस लिखेंगे एक बार। अच्छा, हमको ये कोशिश करनी है कि जो हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन जा रही है वो मिट्टी के जो सरफेस है ना सर, उससे कम से कम 0.5 मीटर नीचे रहे। आप काउंटर बर्म बना दे तो भी लाइन ऐसी जानी चाहिए कि जो मिनिमम डिस्टेंस आएगी वाटर सरफेस लाइन और सर्फ जो हमारा मिट्टी है उसका जो सरफेस में सबसे कम डिस्टेंस है वो मिनिमम डिस्टेंस ही पॉइंट फाइव होनी चाहिए, ठीक है। इससे कम डिस्टेंस होगी तो पानी आपका मान लीजिए कभी बढ़ गया नहर में अचानक से, तो तुरंत पानी आपका ये काट के बाहर आ जाएगा और ये पूरा तट खराब हो जाएगा, पूरा पानी फैल जाएगा इस तरफ, समझ रहे हो? दिक्कत, गलत, धोखाधड़ी ये सब नहीं होना चाहिए गलती से भी। तो इसको हम लोग बोलते हैं बैक बर्म। यही सब लिखा है कहानी यहाँ पे, ठीक है, ये सब पढ़ लेना चाहो तो। बैक बर्म बोल, बैक क्यों? क्योंकि इस साइड, और बर्म जो उस साइड होता है उससे में जो थोड़ी जगह छोड़ी गई होती है उससे बहुत एडिशनल फायदे होते हैं, वो तुमको हमने समझा ही दिया है, ठीक है। आसान। ये हो गया हमारा स्पॉइल बैंक। फिर आता है हमारा क्या, सर्विस रोड, ठीक है। सर्विस रोड प्रोवाइड करेंगे। सर्विस रोड जो तुम देख ही चुके हो ना, यहाँ रोड थी बगल में, कहाँ गई ये रोड बनाई है बगल में इंटरनेशनल। इससे बचपन हम लोग थे यार, बचपन में खूब साइकिल चला के। तुम एक लखनऊ का एग्जाम्पल दिया एक लड़के ने, थोड़ा कहानी याद आ गई बचपन की, है ना। बचपन में और एक्सीड किया तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा प्रॉब्लम क्यों नहीं है? कैनाल में पानी जा रहा है बगल में, खेतों पहुंच गया एकदम से, प्रॉब्लम नहीं होगी? बहुत प्रॉब्लम होगी, विभाग में हलचल मच जाएगी एकदम। जो असिस्टेंट इंजीनियर एक्सीएन देख रहे होंगे वो सस्पेंड भी हो सकते हैं, इतनी भयंकर दिक्कत है ये, ठीक है, बहुत बड़ी दिक्कत है, ये होने नहीं देना है गलती से। मतलब समझ लो कैनाल कट जाए कहीं से, पानी एकदम भयंकर तरीके से फ्लो करने लगे, कुछ भी ये सब समस्या होती है तो सीधे एकदम जो भी मतलब ऑफिसर उस एरिया में पोस्टेड होता है, उस एरिया को कमांड कर रहा होता है, उसकी बहुत हालत ख़राब होती है ऊपर से। समझ लो ऐसा भी कभी कभी होता है कि तुम असिस्टेंट इंजीनियर बनना चाहते हो ना सिंचाई विभाग में, बनोगे मान लो भविष्य में, तो क्या होगा, रात में तीन बजे नहर कट जाती है, तीन तीन बजे, एस डी एम वहाँ पहुँच जाएगा चार बजे वो जे सी बी लेके, और तुमको हड़काएगा फिर, समझ रहे हो, बहुत दिक्कत। तो अभी चलो ये सब बात नहीं करेंगे, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो हाँ, सर्विस रोड बगल में रहती है। सर्विस रोड का काम है कि हम लोग इस रोड पे जाके पूरी कैनाल का इंस्पेक्शन कर सकें, कहीं पे भी चले जाएं आराम से और देखें कहाँ पे क्या स्थिति चल रही है। तो इंस्पेक्शन के लिए सर्विस रोड बनाई जाती है मेनली। हमको स्कूल की बात याद आई थी कि हम लोग स्कूल में कभी कभी बंक मार के, बहुत पुरानी बातें हैं सब, क्लास इलेवेंथ की, ठीक है, वैसे ज़्यादा बंक वंक तो नहीं मारते थे, लेकिन एक ही बार हमने इलेवेंथ क्लास में पहली बार बंक मारा था, तो हम लोग इंदिरा एक्विडक्ट गए थे, इंदिरा डैम बोलते हैं उसको यहाँ लखनऊ में बहुत प्यार से सब लोग। तो इसी सर्विस रोड का हमने मज़ा लिया था, वो भी साइकिल से, समझ रहे हो। तो एक बहुत पुरानी बात है जो हमको अचानक से अभी याद आई है सर्विस रोड के चलते। एक डाउट यहाँ पे आ रहा है सर, पानी उस दिन से बहुत खतरनाक लगने लगा जब से एमपी में डैम टूटते देखा। अच्छा सही है, बहुत बढ़िया। काउंटर बर्म का डिस्टेंस अगर पॉइंट फाइव से एक्सीड किया तब नहीं वो, हाँ तो देखो डिस्टेंस अगर ज़्यादा होगी, मान लो कभी लेवल ऑफ वाटर कैनाल में बढ़ा तो वो डिस्टेंस ऑटोमेटिक कम होने लगेगा ना, तो थोड़ा सेफ रह के चलना है, कम से कम पॉइंट फाइव मीटर का गैप तो होना ही चाहिए, ठीक है। फैक्टर ऑफ सेफ्टी मान लो उसको, बस फैक्टर ऑफ सेफ्टी है, उतना जगह रहनी चाहिए, ठीक है। चलो सर्विस रोड अपना हो गया है और इंस्पेक्शन पर्पस, और बाकी हाँ एक और चीज़ होती है ना, कैनाल जाती है एकदम बीहड़ इलाकों में, तो जो गांव के लोग हैं उन लोग को बहुत बढ़िया रोड मिल जाती है, उनका बहुत फ़ायदा हो जाता है इससे सर्विस रोड का। बोरो पिट तुमको हमने बता दिया, बोरो पिट ऐसी जगह है जहाँ से मिट्टी को लेके आते हैं, ठीक है। वैसे तो हम लोग कैनाल का सेंट्रल लाइन पकड़ के ही कैनाल को खोद डालते हैं, है ना, जिस जगह कैनाल बननी है सर वहीं से मिट्टी खोद के निकाली बगल में लगा दी तो बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन कभी कभी हमको मिट्टी मान लीजिए बाहर से अगर लानी पड़ रही है तो हम लोग बोरो पिट का इस्तेमाल करेंगे। मान लीजिए आपको अर्थवर्क आपने कम किया है ना, और आपको मिट्टी की ज़रूरत, फिलिंग ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है, तो मिट्टी आपको एक्स्ट्रा लानी पड़ेगी कहीं से, तो वो बोरो पिट से लाते हैं, तो उनको पता होगा यार, है ना। ये बात तो बहुत सिंपल है। अगर आप कैनाल के अंदर से ही मिट्टी निकाले तो इंटरनल, बाहर से तो एक्सटर्नल हो जाएगा, ठीक है। कुछ ऐसी साइड से जो बाहर हैं तो उसको हम लोग बोल देंगे। इसमें एक बैलेंस डेप्थ का कॉन्सेप्ट था, वो कहाँ लिखा है, यहाँ पे है कि नहीं है? नहीं है, चलो कोई नहीं। एक क्वेश्चन है, ये बताओ, बहुत सिंपल सा है कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पूछ रहा है canal system and drainage system are complementary. Complementary मतलब अगर कैनाल सिस्टम है तो ड्रेनेज सिस्टम तो होगा ही होगा, कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब ये है, है ना, हेड है तो टेल होगा ही होगा, एक सिक्के के दो पहलू समझो। फिर canal system runs on ridges, gets divided into smaller channels and spread its water on the land. यही बात तो हम तीन दिन से चिल्ला रहे हैं कि मेन कैनाल अपना रिज पे चलता है, उससे सर पूरे दोनों साइड रिज पे चल रहा है सर, दोनों कैचमेंट एरिया में पानी को फैलाया जाएगा। पहले मेन कैनाल, फिर ब्रांच कैनाल, फिर ये कैनाल, फिर वो कैनाल, एक एक खेत तक पानी को पहुंचाने की कोशिश करेंगे। जैसे हम लोग घरों में तुम देखते हो, हम लोग घर एकदम लाइन से होते हैं, है ना, जहाँ भी तुम लोग रहते होगे, नदी से पानी आता है, प्योरीफाई होता है, वाटर ट्रीटमेंट प्लांट में जाता है, पानी साफ होके हम लोग के घरों तक पहुंचाया जाता है। एक एक छोटे छोटे पाइप से पानी आता है हम लोग के घरों तक, और फिर लोग मोटर लगा के उस पानी को ले लेते हैं, अपनी टंकी में भर लेते हैं, बढ़िया से ज़िंदगी जीते हैं। ये तो हो गया कैनाल सिस्टम, पानी पहुंचा एक एक खेत तक। अब जो पानी बच जाता है उसको हम लोग, जैसे हम लोग घरों की एग्जांपल ले लो, तो जो पानी बचता है हम लोग फेस वॉश करते हैं, मुंह धोते हैं, किचन में बहुत सारा पानी वेस्ट कर रहे हैं, वो सारा नालियों के थ्रू इकट्ठा होकर फिर से सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में प्रोसेस होकर फिर से नदी में छोड़ा जाता है। सेम कहानी यहाँ पे भी है। ड्रेनेज सिस्टम होता है दूसरा। ड्रेनेज सिस्टम सबसे लोएस्ट, देखो वो चलता है टॉप लाइन पे, ड्रेनेज सिस्टम चलता है लोएस्ट लाइन पे। पानी ऑटोमेटिक कहीं भी होगा लोएस्ट लाइन पे अपने आप आ जाएगा।
समझ रहे हो बात, समझो सिस्टम। तुम किसी भी एरिया का अगर लोएस्ट लाइन ढूंढना चाहते हो तुरंत चले जाओ और नाले में डूब जाओ और काले होके बाहर आओ, हैं। मान लो तुम किसी एरिया में रहते हो कहीं भी और तुम वहाँ की लोएस्ट लाइन सबसे ढूंढना चाहते हो कि लोएस्ट लेवल क्या है, तो सीधे नाले के पास जाओ, जो नाला होगा वहाँ सबसे लोएस्ट लेवल है, ठीक है। अल्टीमेटली सारा पानी वहीं आता है और नदी नालों का सारा पानी अल्टीमेटली नदी में जाता है। नदियाँ समझ लो शहर की सबसे लोएस्ट लाइन है। बात समझ रहे हो क्यों भाई? हम्म हम्म ठीक है, <laughs> नहीं ढूंढना, चलो ठीक है। तो in short canal system top से पानी टॉप पे रहता है और पानी स्प्रेड करता है और ड्रेनेज सिस्टम पानी को कलेक्ट करके वापस नदी में पहुंचाता है, joins into the main stream. तो इस हिसाब से सारे स्टेटमेंट एकदम सही है। कैनाल सिस्टम है तो ड्रेनेज सिस्टम भी हो गई होगा, है ना, आसान है, डी ऑप्शन सही है। फिर हाँ, ये टेबल तुमको हमने आज पता ही है। माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी, माइनर्स जो होती हैं उसमें हमारा डिस्चार्ज पॉइंट टू फाइव से कम होता है और मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी से बोलो डिस्चार्ज पॉइंट टू फाइव से फाइव होता है और फाइव से ज़्यादा अगर डिस्चार्ज है तो ब्रांच कैनाल होगा, ठीक है। ये कोई एकदम फिक्स लाइनें नहीं है, है ना, ऐसा कोई फिक्स नहीं है, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं है, मतलब एक हल्का सा आइडिया देना चाह रहे हैं इससे। ऐसा भी हो सकता है कभी कभी ब्रांच से ही ब्रांच निकल जाती है, ये भी केस हो जाते हैं कभी कभी, रेयरली, है ना, तो वो डिपेंड करता है, लेकिन एक रफ आइडिया है जिससे तुम आइडिया लगा सकते हो। तो discharge by minor distributary, minors में कितना पानी होगा, अब देखो इस ऑप्शन में क्या है, देखो हमने तुमको एक आइडिया दिया कि माइनर्स में हमारा discharge generally point two five cumec से भी कम रहता है जनरली, लेकिन यहाँ माइनर का डिस्चार्ज देखो हमने पॉइंट फाइव पे टिक मार दिया, क्योंकि इतना हार्ड एंड फास्ट नहीं है, इतना हार्ड एंड फास्ट नहीं है। कभी कभी सर ऐसा हो सकता है कि आपने जो डिस्ट्रीब्यूटरी थी उस डिस्ट्रीब्यूटरी से जो माइनर निकली सर, क्या पता उस माइनर में डिस्चार्ज पॉइंट थ्री हो गया, पॉइंट टू फाइव थोड़ा ज़्यादा, तो रटना नहीं है, एकदम एकदम एग्जैक्ट नहीं है, लेकिन हाँ रफली रफली तुम ये आइडिया लगा सकते हो कि माइनर्स में डिस्चार्ज काफ़ी कम रहता है, ठीक है। तो जो सबसे बेस्ट ऑप्शन यहाँ लग रहा है वो पॉइंट टू फाइव है, सबसे बेस्ट ऑप्शन पॉइंट फाइव, ठीक है, क्लियर है, कंफ्यूज मत हो जाना इसमें एकदम। फिर बोल रहा है सर मेजर डिस्ट्रीब्यूटर में जनरली जो डिस्चार्ज होता है हमारा, मतलब डिस्ट्रीब्यूटर में जनरली डिस्चार्ज होता है पाँच से कम रहता है, ठीक है। अब पाँच से कम जनरली डिस्चार्ज आपको डिस्ट्रीब्यूटर में देखना मिलेगा, लेकिन ऐसा भी हो सकता है किसी किसी डिस्ट्रीब्यूटर में दस मीटर क्यूब डिस्चार्ज हो सकता है, है ना सर। आपकी कोई ब्रांच से उससे डिस्ट्रीब्यूटर निकली, क्या पता उसमें दस मीटर क्यूब डिस्चार्ज हो सकता है, बिल्कुल जनरली पूछा गया है, एक रफ आइडिया है ये, ठीक है, इसमें कोई लड़ाई नहीं करने लगेगा। चलो तो इसके साथ हमने कैनाल का क्लासिफिकेशन और क्रॉस सेक्शन पूरा पढ़ लिया है। अब थोड़ा सा मज़ेदार चीज़ें शुरू होंगी, यहाँ से हम लोग को समझना पड़ेगा कि कैनेडी और लेसी ने क्या किया, बहुत क्वेश्चन एग्जाम बनते हैं। तो अब क्या है, हम लोग इंडिया में रहते हैं सर, भारत देश, और बाद में विभाग में भी जाना है सर, है ना, कैनाल भी डिजाइन करेंगे, इंजीनियर बनेंगे सर, बढ़िया ड्राइंग वाइंग बनाएंगे, तो तुमको पहले थोड़ा समझना पड़ेगा मिट्टी को।
कभी हमने मान लो कोई मिट्टी पड़ी है, उसमें पानी छोड़ दिया बहुत सारा अचानक से, सोचो जरा, कल्पना करो, एक मिट्टी यहाँ सर अपनी प्लेन्स है और वहाँ हमने पानी छोड़ा, तो वो पानी उस मिट्टी का करेगा क्या, ये हम लोग को अब समझना है, ठीक है, ये हम लोग को समझना है। तो वो पानी जब उस मिट्टी में जाएगा तो वहाँ पे बहुत सारा अपना कह सकते हैं अपने आप को ढालने की कोशिश करेगा, उस मिट्टी को काटेगा और एक चैनल सा बनाएगा, एक रास्ता बनाएगा अपने लिए, ठीक है। और तब तक उस मिट्टी को काटता रहेगा जब तक वो एक कह सकते हैं एक एक कांस्टेंट कंडीशन में ना पहुंच जाए कुछ समय बाद तक। बात समझ में आ रही? मिट्टी जब उस मिट्टी कह रहे हैं, पानी जब उस मिट्टी से फ्लो करेगा तो धीमे धीमे अपना रास्ता और कह सकते हैं अपना चैनल, अपना एक क्रॉस सेक्शन शेप को परफेक्ट करने की कोशिश करेगा समय के साथ। ये होता है, ठीक है। पानी बढ़ेगा तो वो बैंक और कटेगा और स्काउर डेप्थ आएगी। स्काउर डेप्थ समझते हो? किसी पानी को हमने किसी मिट्टी के ऊपर छोड़ दिया एक बड़े फ्लो को, तो वो मिट्टी को कट करेगा। कितनी डेप्थ तक वो कट कर पा रहा है, देखो जितना ज़्यादा पानी, देखो तुम समझ सकते हो, जितना ज़्यादा डिस्चार्ज उतना वो स्काउर करेगा। गहरी नदी तभी मानी जाएगी जब उसका डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा है, ज़्यादा डिस्चार्ज तो ज़्यादा स्काउर डेप्थ, और ज़्यादा स्काउर डेप्थ तो हम जब आ, पुल वगैरह बनाएंगे तो उसकी जो वेल फाउंडेशन है वो और नीचे तक लेके जाएंगे, ठीक है, ताकि नदी में डिस्चार्ज अगर बढ़ भी जाता है तो वो इतना नीचे तक नहीं कट कर पाएगी जितना नीचे तक हमारा पुल का, ब्रिज का वेल फाउंडेशन जा रहा है, समझ रहे हो? तो ये सब चीज़ें होती हैं। हाँ, स्काउरिंग होगी, हम्म, ठीक है, सिंपल। तो इस थ्योरी को आप दिमाग में रखो। अब हम लोग इंडिया के अंदर हैं, हमारा कॉन्सेप्ट समझो हम लोग का क्या है। हम लोग को कुछ ऐसा करना है सर कि हम लोग जब पानी वहां से छोड़ें किसी मिट्टी से, तो हम उस मिट्टी को पहले सेट कर दें, हम उस मिट्टी में पहले से काट वाट के ऐसा सेट कर दें शेप। सुनना बहुत ध्यान सुनना बात हमारी। हम सर पानी छोड़ना चाहते हैं मिट्टी में, लेकिन हम चाह रहे हैं सर मिट्टी में कुछ ऐसी सेटिंग वेटिंग कर दें सर, ऐसी खुदाई कर दें जिससे जब वो पानी फ्लो करके जाए इस मिट्टी से तो मिट्टी का शेप ना चेंज हो, मतलब वो चैनल थोड़ा स्थिर रहे। अब पता लगा हमने पानी छोड़ा, वहां मिट्टी सर पूरा शेप ही बिगड़ गया एकदम, वो मिट्टी पूरा पानी मिल गई है, पूरा स्काउरिंग हो गई। ये सब नहीं होना चाहिए। तो इसको समझने के लिए मतलब हम किस तरीके से भारत देश के अंदर स्टेबल चैनल को डिजाइन करें मिट्टी में, उस एलुवियम में हम लोग किस तरह से चैनल को स्थिर करें, यही तुमको सीखना है आगे, है ना, यही सीखना है हम लोग को कि स्टेबल चैनल्स कैसे बनाएं, क्या दिमाग लगाएं, क्या लॉजिक है। तो इसके पीछे दो साइंटिस्ट थे बहुत बड़े, कैनेडी और लेसी, उन्होंने दो थ्योरी दी, उसके बारे में हम लोग आगे बढ़ेंगे। उससे पहले थोड़ा सा बेसिक समझते हैं, ठीक है, कि कौन कौन से टाइप की। देखो यहाँ पे बहुत सिंपल है, समझ जाओगे, बहुत टफ नहीं है इसमें कुछ, ठीक है। ये एक बढ़िया चित्र तुम लोग सामने आ गया है, चित्र को देखो। हमारी जो नदी रहती है उस नदी के अंदर होता है सेडिमेंट, है ना, सस्पेंशन में हो। देखो यहाँ पे कितने टाइप के सेडिमेंट हैं। एक सेडिमेंट तो होता है जो नीचे से पलट पलट के ऐसे घूम घूम के कूद कूद के आगे बढ़ेगा, है ना। इसको बोलते हैं बेड लोड। तो बेड पे जो लोड मतलब सेडिमेंट होते हैं, पानी क्या होता है, पानी मूविंग है यार, पानी के पास तो ताकत है सर, पानी आती है सर जोर से सेडिमेंट के मारे थप्पड़, सेडिमेंट धीमे धीमे उड़ के आगे निकल जाती है अपनी। तो जो बेड पे कूद कूद के चिपक चिपक के घिसक घिसक के आगे बढ़ रही है उसको बोलते हैं बेड लोड, ठीक है, जो सेडिमेंट मूव कर रही है, ठीक। कुछ सेडिमेंट ऐसी है जो सर इतनी हल्की है जो पानी में ही मस्त नाचते घूमते हुए एकदम आगे बढ़ रही है, इसको बोलते हैं सस्पेंडेड लोड। क्या बोलते हैं? सस्पेंडेड। और कुछ मिट्टी ऐसी हो सकती है या कुछ ऐसी पार्टिकल्स हो सकते हैं जो पानी में घुल गए हों। पानी में घुलने का मतलब ये है कि सर वो इतने छोटे हैं कि वो पानी के मॉलिक्यूल इतने बराबर होंगे हमको दिखाई नहीं दे रहे, डिसॉल्व, तो वो डिसॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पढ़ सकते हो, बहुत सिंपल है। पानी के पास इतनी ताकत है सर कि वो मिट्टी को स्काउर करके अपने साथ कहेगा आओ भाई हमारे साथ, आओ भाई थोड़ा मजा ले लो हमारे साथ, चलो। पानी के साथ ये टेंडेंसी है, ठीक है। तो तुम मेनली जो है नदी के अंदर दो लोड देखोगे, एक होगा हमारा बेड लोड और एक हमारा होगा सस्पेंडेड लोड। बहुत सिंपल है, ठीक। तो इन शॉर्ट हम यहाँ पे एक बात समझ पा रहे हैं कि जनरली अगर आप मिट्टी में कभी पानी को फ्लो कराएंगे, चाहे आप नदियों की बात करें या आप कैनाल बनाने की कोशिश करेंगे आर्टिफिशियली, तो उन irrigation कैनाल्स की टेंडेंसी है कि अपने साथ खूब सारी मिट्टी को लेके चलें साथ में, जो अच्छी बात नहीं है। हम नहीं चाहते ये, हम नहीं चाहते, हम तो चाहते हैं सर हमने जिस तरह की खुदाई करके एक बार चैनल बनाया था वह वैसे बना रहे, लेकिन irrigation कैनाल्स की टेंडेंसी है कि वो अपने साथ खूब सारी मिट्टी लेके आगे बढ़ें, तो ये सर होने नहीं देना है। अब करें क्या, ठीक है। तो तुमको ये समझ में आना चाहिए कि irrigation कैनाल्स अगर हम बनाते हैं तो उसमें अच्छी खासी स्काउरिंग होगी और वो अपने साथ बेड लोड और सेडिमेंट लोड लेके आगे बढ़ेंगे, जो कि दिक्कत देंगे। क्योंकि सर मैंने तो कैनाल बनाया था पानी पहुंचाने के लिए, अब सर किसान भाई वहाँ बैठे थे, आउटलेट खोला, मिट्टी मिट्टी आ रही है उसमें, पानी कमा रहा है, मिट्टी बहुत आ रही भर के, तो सिल्ट इतनी नहीं आनी चाहिए, है ना। ठीक है, चलो उस पर हम लोग आगे पहुंचते हैं, समस्या कैसे दूर करेंगे वो देखेंगे। ये तुम्हारा बेड फॉर्मेशन है, ये चाहो तो पढ़ लो, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, सोच रहे इसको स्किप कर दें, इसको हम सोच रहे हैं स्किप, थोड़ा सा चलो आइडिया ले लो, एक, एक मिनट सुन लो बस। जैसे होता क्या है कि नदी का मान लो बेड पहले प्लेन है एकदम, ठीक है, पानी है, अब, अब पानी की स्पीड बढ़ी, जैसे जैसे पानी की स्पीड बढ़ेगी तो जो बेड है नीचे, बेड दिख रहा है, इसका शेप बदलेगा, ऐसे थोड़ा सा दांत जैसे स्ट्रक्चर बन जाएंगे, ऐसा कुछ हो जाएगा, देखो ऐसा कुछ, इसको बोलते हैं रिपल पैटर्न। क्या बोल रहे हैं, रिपल पैटर्न ना, सॉ टूथ टाइप का बन गया मान लो। फिर वेलोसिटी और बढ़ी, थोड़ा और बढ़ेगी तो ये जो टूथ है ये बिगड़ जाएंगे और इस तरह से, ठीक है, इस तरह पानी जितनी स्पीड में आएगा वो अपनी नीचे मिट्टी को उस हिसाब से शेप में ढालेगा। फिर तो ये धीमे धीमे रिपल्स मिट जाते हैं और ड्यून्स आने लगते हैं, ये ड्यून्स बन जाते हैं अल्टीमेटली। पानी की स्पीड बढ़ रही है लेकिन, ठीक है, फिर पानी की स्पीड और बढ़ेगी तो ये ड्यून्स भी उड़ जाएंगे, ये पूरे कट जाएंगे एकदम से, ठीक है। स्पीड और बढ़ेगी तो हमारे ड्यून्स भी कट जाएंगे यहाँ पे, और फिर एकदम ड्यून्स वॉश आउट हो जाएंगे और फिर से प्लेन बेड मिलेगा। और पानी की स्पीड बढ़ेगी, पानी थोड़ा भी और बढ़ रही है, तो हमारे यहाँ पे एंटी वेव यहाँ आने, मतलब पानी इतनी तेजी से आगे जा रहा है, पानी इतनी तेजी से आगे जा रहा है कि वो आगे जाने के बाद वापस कूद भी जा रहा है वापस इतनी तेजी से। हाइड्रोलिक जंप तुमने सुनी होगी, जंप पड़ा है कि नहीं? इतनी तेजी से आगे जा रहा है सर कि पानी यहाँ जाके ऊपर इतनी जोर से कूद रहा है कि उल्टा घूम के आ जा रहा है। तुमने देखा हो कभी कोई नदी में पानी बहुत तेज जाता है तो ऊपर जाके कूद के वहीं घूम के वहीं गिर पड़ता है, देखा है? वही चीज़ होने लगती है यहाँ पे। तो इस तरह के ड्यून्स जब बनते हैं इसको बोलते हैं एंटी ड्यून्स। ये सुपर क्रिटिकल फ्लो हो जाएगा, ये सब ओसीएफ की पॉइंट, मतलब इन शॉर्ट तुमको ये रटना है। ये ईएससी के अंदर एक बार क्वेश्चन पूछा गया कि जब हम लोग की बेड फॉर्मेशन होती है, ठीक है, तो बेड फॉर्मेशन जब कम वेलोसिटी है तो आपको प्लेन बेड, फिर रिपल्स पैटर्न, फिर ड्यून्स पैटर्न देखने को मिलेगा। ड्यून्स के बाद स्पीड और बढ़ेगी तो आपको फिर प्लेन बेड, फिर एंटी ड्यून और फिर आखिरी में मतलब एंटी ड्यून्स देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये एक फॉर्मेशन है कि स्पीड जब नदी की या कैनाल की बढ़ेगी तो आपको बेड पे ये सारे फॉर्मेशंस देखने को मिलेंगे। ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ये, ठीक है। ये सब पूरी कहानी राम कथा यहाँ लिखी हुई है, चाहो तो पढ़ लेना। ये सब कुछ वही लिखा हुआ है कि किस तरीके से हमारा जो वेलोसिटी कम है तो क्या होगा, और जैसे जैसे वेलोसिटी बढ़ेगी तो फ्राउड नंबर बढ़ेगा। फ्राउड नंबर जानते हो ना, formula V and V upon root G Y, जो कि ओसीएफ में तुमने सुना होगा, ठीक है। तो जैसे जैसे वेलोसिटी बढ़ती है फ्राउड नंबर हमारा बढ़ता है, फ्राउड नंबर बढ़ेगा तो ऑब्वियसली बेड का फॉर्मेशन चेंज होगा। तो पहले फ्लैट था, ठीक है, सॉ टूथ रिपल था, फिर इस तरह से बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो ये कहानी है, तुम चाहो तो पढ़ लेना, इतनी इंपॉर्टेंट फिलहाल नहीं है। अब थोड़ा मेन चीज़ों में चलते हैं। पानी है बहुत ताकतवर, ठीक है। अब आती है थोड़ी मेन कहानी। यहाँ तक उम्मीद कर रहे हैं कि सब कुछ समझ में आ गया होगा, ठीक। हम्म, अब आ जाओ मेन कहानी। अब पानी के सर है दम। हमें सर अब क्या करना है, अब हमको यहाँ पे सीखना है दो चीज़ें, ठीक है सर, दो चीज़ें सीखनी है। बताइए कौन दो चीज़ें। पहली चीज़ है कि सर पानी कितना ताकत लगा पाएगा, किस पे, कमेंट करो। सर पानी आ रहा है सनन सनन, ठीक है सर, पानी आ रहा है सनन सनन, किस पे ताकत लगाएगा वो बताओ जरा कमेंट करके। दो चीज़ें आप समझनी है, एक पानी कितना दम लगा पाएगा, धक्का लगा पाएगा, ठीक है, खींच पाएगा अपने साथ किसको, सिल्ट को। सिल्ट बोल लो, सेडिमेंट बोल लो, कुछ भी हम बोले, हम बार बार सिल्ट बोलेंगे, ठीक है। तो सिल्ट मतलब वो मिट्टी जो नीचे पड़ी है या साइड में है, साइड स्लोप्स बोल लो या बेड, बेड पे है, ठीक है। दूसरा टर्म हम यूज करेंगे बार बार कि जो मिट्टी बेचारी नीचे पड़ी है उसमें कितना दम है, वो ऐसे खड़ी हुई है एकदम ऐसे खड़ी हुई, पानी आ रहा है बहुत तेजी से, लेकिन कभी ना कभी तक तो वो रोक पाएगी, थोड़ी तो दम उसके अंदर है ना भाई, तो उस दम को समझना पड़ेगा। और एक बात तुमको और बताते हैं हम, उस मिट्टी का जो दम है वो डिपेंड करता है कि उसका, बताओ तुम बताओ, उस मिट्टी का दम किस पे डिपेंड करेगा, कुछ बता सकते हो कमेंट बॉक्स में? क्यों भाई, उस मिट्टी का दम किस चीज पे डिपेंड करेगा, कोई बताएगा? बताओ भाई, कमेंट करो, तब तक पानी पिए जरा हम, है ना। यहाँ पे देखो ये हमारा कैनाल बना हुआ है, ठीक है, ये कैनाल बना हुआ है अपना। पहले हम लोग यहाँ पे shear stress exerted by water समझेंगे और उसके बाद हम लोग सिल्ट पार्टिकल की बात करेंगे। तो शियर स्ट्रेंथ बता रहे हैं, एरिया बता रहे हैं, अच्छा फाइननेस, कोहेजन, कोहेजन तो मानो ही मत, ठीक है।
आदित्य बेटा हम लोग जो है कोहेजन से तुम लोग कोई मतलब, हम लोग मान के चले कोहेजन लेस है सब कुछ। ये बात तुमने बेटा बिल्कुल सही बोली, कोहेजन हो सकता है, लेकिन हम लोग जो अजम्पशन यहाँ लेके चलेंगे, हम लोग जो कैलकुलेशन सभी करेंगे उसमें कोहेजन नहीं मानेंगे। हम मानेंगे कि पार्टिकल्स आर नॉन चिपकेबल, समझ रहे हो? नॉन चिपकेबल मतलब उनमें कोई आपस में कोहेजन वगैरह नहीं है, ठीक है। थोड़ी इंग्लिश हमारी इंटरनेशनल है तो देखे रहना है ना। डिग्री ऑफ डेंसनेस, एक आंसर सही आया है पूनम जी का, साइज, साइज बिल्कुल सही है। एक बड़ा सा पत्थर इमेजिन करो, बोल्डर, पानी हिला पाएगा उसको? तुम सोच के बताओ, सोचो सोचो। तुमने बल्कि देखा होगा यहाँ पे पार्टिकल कितना भैंसा है, भैंसा मतलब कह सकते हैं बड़का है, एकदम बड़ा बड़ा, बहुत बड़े बड़े बोल्डर हैं सर, है ना। उसको पानी नहीं ला पाता है, ये तुमको समझना पड़ेगा। अभी सब लिखेंगे आगे हम लोग, ठीक है। क्या बता रहे हैं हम कि पार्टिकल का साइज जितना आप देखिए, इमेजिन आप करिए सर कि जब पहाड़ की नदियां होती हैं वहां पे स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। तुम देखो कि पहाड़ की नदियां में जो पत्थर होते हैं बड़े बड़े होते हैं, क्यों? क्योंकि सर छोटे पत्थर, छोटे पार्टिकल वहां रुक ही नहीं सकते, समझ रहे हो? ठीक है, हाँ ये बात तो है, हम मान रहे हैं बेटा पानी सब कुछ हिला सकता है, वो बात है, लेकिन अल्टीमेटली बताना चाह रहे हैं कि जो पार्टिकल की रेजिस्टेंस है वो डिपेंड करती है मेनली उसके पार्टिकल साइज पे। बड़ा साइज बड़ी रेजिस्टेंस, छोटा साइज छोटी रेजिस्टेंस, ये बात हमको दिमाग में समझनी है, ठीक है। चलिए देखते हैं कि करके सब समझ जाओगे। तो इस डेरिवेशन में नहीं जा रहे हैं, तुमने शायद ओसीएफ में पढ़ रखी होगी, तुम बस इतना याद रखो। टाउन टाउन का मतलब क्या है? Shear stress. देखो ट्रैक्टिव शियर स्ट्रेस का मतलब क्या है? तुमने ट्रैक्टर नाम सुना होगा, ट्रैक्टर मतलब खींच लो, ट्रैक्ट करो, धक्का लगाओ। देखो ये एक सरफेस है, सरफेस के पैरेलल जो फोर्स लगता है उसको शियर फोर्स बोलते हैं, सरफेस के परपेंडिकुलर जो फोर्स लगता है उसको नॉर्मल फोर्स बोलते हैं। सोम पढ़िए हल्की फुल्की कभी कुछ, सेकंड ईयर थर्ड ईयर है, सुने होगे। तो सर पानी यहाँ पे रगड़ रहा है जमीन को, पानी यहाँ पे आके जमीन को रगड़ देगा, तो इसको जो धक्का लगाने वाला फोर्स है उसको बोलते हैं ट्रैक्शन। ट्रैक्शन वर्ड यूज होता है, तब यहाँ पे ट्रैक्टिव लिखा है। ट्रैक्टर का काम क्या होता है? खींचो। तुम ट्रैक्टर देखते हो, ट्रैक्टर का काम होता है खींचो, वही चीज यहाँ कर रहा है। ये पानी भी अपने साथ खींचेगा किसको? नीचे जो सिल्ट पड़ी उसको, तभी इसको बोलते हैं ट्रैक्टिव शियर स्ट्रेस, ठीक है। कितना फोर्स पर यूनिट एरिया यहाँ पे जनरेट कर रहा है पानी हमारा, उसको हम बोलेंगे टाउ not. तो अगर तुमसे कोई पूछा टाउ not क्या, तो तुम बोलोगे tractive shear stress exerted by moving water on बेचारे नन्हे मुन्ने प्यारे सिल्ट पार्टिकल्स। पानी फोर्स लगा रहा है, शियर स्ट्रेस लगा रहा है, स्ट्रेस बोलेंगे बार बार हम, ठीक है।
फोर्स पता नहीं क्यों निकल जा रहा है। फोर्स पर यूनिट एरिया मान लो, फोर्स पर यूनिट एरिया, ठीक है, वेटेड एरिया। तो इस कॉन्सेप्ट हम ज़्यादा नहीं जाना चाहते हैं, ये ओसीएफ कॉन्सेप्ट है, तो बस इतना रखो टाउ नॉट क्या है, ठीक है। और पानी देखिए, आप ये देखिए सिल्ट पार्टिकल बड़ा बेचारा प्यारा सा, इस पर टाउ नॉट शियर स्ट्रेस लगा, और जो अपोजिट में इसने बचने के लिए ताकत लगाई उसको हम टाउसी बोलेंगे। और तुमको हमने एक बात और बताई बहुत तगड़ी आज, क्या सर, क्या बात बताई आपने, जरा फिर से बता दीजिए। ये जो टाउसी है सर, ये जो आपका टाउसी है, ये डिपेंड करता है कि पार्टिकल का डायमीटर क्या है, पार्टिकल डायमीटर क्या है, ठीक है। बड़का पार्टिकल बड़की रेजिस्टेंस, बड़का पार्टिकल बड़की रेजिस्टेंस, छोटका पार्टिकल छोटी रेजिस्टेंस, सिंपल बात, ठीक है, सिंपल है। हाँ, ट्रैक्टिव स्ट्रेस उन्होंने पढ़ा होगा, ठीक है। अच्छा, ऐसा देखा गया है, ठीक है, ये सब एक्सपेरिमेंट वगैरह हुए हैं बहुत सारे, तुमको सिर्फ एक्सपेरिमेंट के फाइनल रिजल्ट याद करने हैं। यहाँ सुनो जरा, ठीक है, देखो इधर, ऐसा देखा गया है कि सर शियर स्ट्रेस वेरी करता है। शियर स्ट्रेस जैसे मान लीजिए आपकी ये नदी या कैनाल है, तो शियर स्ट्रेस हर जगह सेम नहीं है, ठीक है। ये जो पानी धक्का लगाता है हर जगह सेम नहीं होता है। हम लोग जैसे गंगा नदी में जाते हैं नहाने वगैरह, तो हम लोग हमेशा यहाँ कोने में खड़े होकर क्यों नहाते हैं? क्योंकि सर आप देखिए कोने में शियर स्ट्रेस जीरो है। जैसे जैसे आप नीचे जा रहे हैं देखिए शियर स्ट्रेस बढ़ रहा है, यहाँ बहुत ज़्यादा है, इस तरफ भी जीरो है। देखो शियर स्ट्रेस बढ़ा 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 फिर जीरो हो गया। फिर आप बीच में यहाँ चले जाएंगे कहीं बीच में, तो यहाँ भी देखिए शियर स्ट्रेस कितना ज़्यादा है। यहाँ खड़े हो जाओगे नदी में जाके बहुत तेज धक्का लगेगा, उड़ जाओगे बहुत तेज, समझ रहे हो। तो यहाँ खड़े होके नहाओ, यहाँ खड़े होके नहा लो, ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। समझो कहाँ का बढ़िया माहौल है। शियर स्ट्रेस पानी वाला धक्का कम लग रहा है। तो मतलब इन शॉर्ट ये जो डायग्राम दिख रहा है इससे पता चल रहा है कि शियर स्ट्रेस का डिस्ट्रीब्यूशन क्या है। अलग अलग जगह शियर स्ट्रेस अलग अलग है। पानी का जो धक्का लग रहा है ना, पानी जो लात मार रहा है ना सर, वो अलग अलग जगह अलग अलग क्रॉस सेक्शन, मतलब क्रॉस सेक्शन अलग अलग पॉइंट्स पे अलग अलग है, ठीक है। बेड पे अलग है, साइड स्लोप में सर अलग तरह से वेरी हो रहा है, ठीक है। इसका एवरेज अगर हम निकाल लें, अगर हम साइड्स का एवरेज निकालें, इसका एवरेज निकालें, तो इसका एवरेज आता है point seven five gamma W R S. याद करना है इसे, साइड की बात है। और अगर आप जो बेड देख रहे हैं ये भी थोड़ा चेंज हो रहा है, लेकिन इसका एवरेज अगर आप निकाल लें तो ये आता है point nine seven gamma W R S. तो अब बताओ पानी बेड पे ज़्यादा धक्का लगाता है, बेड मतलब ये अपना जो बॉटम पोर्शन है, या साइड्स पे धक्का ज़्यादा लगा रहा है, कहाँ पे धक्का ज़्यादा लगा रहा है वो? कमेंट। पानी हमारा कहाँ पे धक्का ज़्यादा लगा रहा है, ठीक है। यहाँ देखो गामा डब्ल्यू आर एस तो वैसे ही आया था अपना, लेकिन एक्चुअल में देखा गया है कि सर शियर स्ट्रेस अलग अलग जगह पे अलग अलग है। ओवरऑल बात करें बेड्स पे तो आपका इसको हम लोग ऑलमोस्ट वन मान लेंगे, गामा डब्ल्यू आर एस याद करेंगे, ठीक है, ऑलमोस्ट। हाँ तो बेड्स पे, ठीक है। तो तुमसे रिक्वेस्ट है कि जब तुम नहाने जा रहे हो, बहुत हीरो बन रहे हो, तो यहाँ यहाँ जाके मत नहाना, पता लगा कूदे एकदम बीच में नीचे चले गए, बीच में नीचे जाओगे तो इतनी दूर से धक्का लगेगा ना, एकदम उड़ जाओगे आगे, समझ रहे हो। नदी का पानी तो आप मुंह लेगा और जमीन में ऐसे लगाएगा और रगड़ देगा आगे, ट्रैक्शन हो जाएगा बहुत भयंकर, समझ रहे हो। शियर स्ट्रेस का मजा आ जाएगा पूरा। तो ये जो हम लोग का मुंह है सर एकदम फ्लैट हो जाएगा आगे से, तो यहाँ नहीं जाना है, यहाँ रहना है कोने में, एकदम बढ़िया तरीके से जीवन चलेगा। तो इन शॉर्ट बेड पे शियर स्ट्रेस पानी द्वारा ज़्यादा है, साइड में कम है, सिंपल बात, ठीक है। इतना हम लोग को याद करना है यहाँ से।
एक बढ़िया चीज़ आ गई यहाँ पे, बहुत ही ज़बरदस्त। ये तो इतनी बढ़िया चीज़ है, मज़ा आएगा। थोड़ा ध्यान दो यहाँ पे। ये देखो, ये हमारा क्या है ये? वही बेड बेड है। अब ऑब्वियसली अच्छा एक तुमको ये तो पता होगा ना, नदी का पानी या कैनाल का पानी आगे अपने आप जाता है, क्योंकि एक हल्की हल्की सी ढलान होती है। जैसे तुम लोग घर भर में भी कहीं देखा होगा तुमने, हल्की सी ढलान होती है, इससे पानी अपने आप नाले में पहुँच जाता है धीमे धीमे, है ना, देखा होगा। तो एक ढलान होती है, इसके से पानी अपने आप आगे जाता है। अब देखना, ध्यान सुनना, ये पार्टिकल यहाँ बैठा था बेचारा हल्के से, एकदम आराम से बैठा था, पानी आया जोर से ताकत लगाई, है ना। तो पानी जब आएगा, ठीक है, पानी मान लो स्टार्टिंग मान लो कम फोर्स लगा रहा है, दो न्यूटन मान लो एग्जाम्पल ले रहे हैं, पानी मान लो दो न्यूटन फोर्स लगा रहा है, नहीं हिला पार्टिकल, नहीं हिला, ठीक है सर, फोर्स बढ़ाया हमने तीन, मतलब अभी क्या है सर, आपका जो पार्टिकल है वो दो न्यूटन के फोर्स को रेजिस्ट कर पा रहा है, फोर्स बढ़ाया तीन किया, ठीक है, पार्टिकल पर का बोला ऐसे एकदम कहा अभी नहीं लेंगे, जाओ कर लो जो करना है। पानी का फोर्स और बढ़ा तीन, चार पहुंचा, अभी भी पार्टिकल एकदम सीधा खड़ा हुआ है, थोड़ा उसको दिक्कत होने शुरू हो गई है, है ना, चार पे उसको ज़्यादा लोड पड़ रहा है ऑब्वियसली, पाँच पहुंचा नहीं हिला, छः पहुंचा नहीं हिला, लेकिन उसकी शक्ल बनती जा रही है। अब ये जो पार्टिकल है इसकी शक्ल बनती जा रही है एकदम, समझ रहे हो। अब क्या उसको लग रहा है कि कभी भी हम हिल सकते हैं। तो अब मान लो सिक्स कह सकते हैं लिमिटिंग कंडीशन है, सिक्स पे ऐसा हुआ कि उसका मुंह एकदम ऐसा बना हुआ कि पानी अगर फोर्स हल्का सा बढ़ा देगी तो तुरंत वो खिसक जाएगा पीछे, है ना, और चलना शुरू कर देगा। तो वो जो कंडीशन आती है जब पार्टिकल की हालत ख़राब हो जाती है और वो फोर्स को नहीं झेल पाता, तो उसको बोलते हैं, उसको बोलते हैं, बहुत ध्यान सुनना, यहाँ पे एक टर्म लिखा हुआ है क्रिटिकल कंडीशन, तो तुम समझ सकते हो क्रिटिकल कंडीशन आ गई है अब, या इसको बोलते हैं थ्रेशोल्ड पॉइंट या इंसिपिएंट मोशन कंडीशन। ये वर्ड याद करो, इंसिपिएंट मोशन कंडीशन का मतलब ये है पार्टिकल का मुंह ऐसे ऐसे होने लगेगा, समझ लो एकदम, बस समझ लो एकदम ऐसी कंडीशन आ गई कि वो मूव करने ही वाला है अब, समझ पाए कि नहीं? हम्म, क्लियर है बात, बहुत सिंपल पॉइंट है ये। क्रिटिकल कंडीशन आ गई है, क्रिटिकल कंडीशन मतलब अब हमारा पार्टिकल मूव होने ही वाला है, हमारा पार्टिकल मूव होने वाला है। तो हम क्योंकि सर ठहरे इंजीनियर, हमें लगाना है दिमाग, हम कुछ ऐसा दिमाग लगा दें कि पानी इतना फोर्स लगाए ना कभी, पानी इतना फोर्स लगाए ना कि हमारा पार्टिकल वहां से उठ के उखड़ जाए, स्काउरिंग ना हो, ऐसा दिमाग लगा सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो सारे साइंटिस्टों ने कोशिश करी है, ठीक है, सारे साइंटिस्टों ने जितने भी हम तुमको अभी बताएंगे आगे, उन्होंने कोशिश करी है कि भाई हम अपने कैनाल के या चैनल के पैरामीटर को ऐसा सेट कर दें, ऐसा सेट कर दें सर कुछ, जिससे पानी इंसिपिएंट मोशन कंडीशन तक पहुंचे ही ना, ठीक है, वहां पे कोई स्काउरिंग हो ही ना पाए, है ना। तो ये फिलहाल क्रिटिकल कंडीशन है, इससे आप आगे बढ़ेंगे। देखिए दो बातें हैं सर, बहुत बहुत चमत्कारी पॉइंट, ध्यान सुनिए।
इससे ऊपर आप जाएंगे, है ना, इससे ऊपर अगर आ जाएंगे तो स्पीड इतनी तेज हो जाएगी कि सर पानी, वो मिट्टी उखड़ जाएगी सब। इससे नीचे रहेंगे बहुत तो भी प्रॉब्लम है, इससे नीचे अगर रहेंगे तो भी पता है प्रॉब्लम क्या है, जो मिट्टी पानी के अंदर तैर रही थी वो बैठने लगेगी। तो आप ना बहुत स्लो हो सकते हैं ना बहुत फास्ट हो सकते हैं। बहुत फास्ट होंगे तो मिट्टी उखड़ेगी, स्काउरिंग होगी, बहुत स्लो होंगे तो मिट्टी सिल्टिंग करने लगेगी, बड़ी समस्या। एक बैलेंस बनाना है, है ना। सोचो कितना कठिन काम है ये, इंजीनियर लोगों को एक बैलेंस बनाना है। कुछ ऐसा करना है सर, हम लोग को कुछ ऐसी वेलोसिटी डिजाइन करनी है कि हमारे कैनाल में सर इतना पानी जाए, ऐसा पानी जाए जिससे हमारा जो कैनाल है वो स्टेबल रहे, उसमें से मिट्टी नीचे से ना उखड़े, नॉन स्काउरिंग रहे, ताकि साफ पानी हमारे कैनाल में जा सके। अब पता लगा कैनाल में पानी छोड़े हैं सर, वहाँ देख रहे हैं मिट्टी मिट्टी, वहाँ मिट्टी मिट्टी है, खेतों में मिट्टी जा रही है एकदम बढ़िया से, पानी है ही नहीं, आधा हो गया है ना। और पता है मिट्टी से दिक्कत क्या होती है, तुमने कैनाल बनाया, कैनाल में मिट्टी भर जाएगी एकदम आधे आधे लेवल तक समझो मिट्टी भर गई, तो पानी कैरिंग जो कैपेसिटी है उसकी वो कम हो जाएगी, है ना। ये तो गलत चीज़ है। फिर सफाई करवाओ, जेसीबी लेके जाओ, बहुत सारी दिक्कत शुरू हो जाती है। पेन कहाँ फेंक दिए समझाते समझाते, ये रहा। हम्म, तो बताना चाह रहे हैं कि कुछ मैटर करना है सर, ऐसा मैटर कर दें कि आपका जो वेलोसिटी है वो क्रिटिकल वेलोसिटी से ज़्यादा भी ना जाए ना बहुत नीचे जाए, एकदम क्रिटिकल वेलोसिटी के आसपास रहेंगे तो ना पार्टिकल उखड़ेंगे ना बैठेंगे, मज़ा ही मज़ा। ये चाहिए, ऐसा कुछ करना है, ठीक है। तो बस यही है सिंपल। तो तुम ये समझ सकते हो कि जैसे जैसे फ्लो वेलोसिटी बढ़ेगी हम लोग इंसिपेंट मोशन कंडीशन तक जल्दी ही पहुंच जाएंगे, कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, ठीक है। अब <clears throat> ऐसा देखा गया है कि अगर हमें एक ऐसा चैनल बनाना है जो कि रिजिड बाउंड्री की तरह बिहेव करे, है नहीं, है तो मिट्टी उखड़ेबल सर, है तो मिट्टी उखड़ेबल, उखड़ेबल मतलब स्काउरेबल कह सकते हैं, है ना सर। वो मिट्टी तो तुरंत निकल जाएगी, आपने स्पीड बढ़ा दी, लेकिन हमें कुछ ऐसा करना है हमारा चैनल कैसे रिजिड बाउंड्री की तरह बिहेव करेगा, है तो मिट्टी में सर वो, लेकिन ऐसा क्या कर दें, तो देखो बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल। हमें क्या करना है कि जो मान लीजिए आपने बोला कि आपको कैनाल में इतना डिस्चार्ज चाहिए, इतना डिस्चार्ज चाहिए, ठीक है, हमारा एक भाई इंजीनियर साहब जाइए कैनाल बनाइए, इसमें इतना डिस्चार्ज चाहिए, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग क्या करेंगे सर, उसका जो क्रॉस सेक्शन शेप वगैरह है वो इस हिसाब से रखेंगे। मान लो जो भी यहाँ पे बेड पार्टिकल है, बेड पे जो पार्टिकल है, ठीक है, बेड पे जो पार्टिकल है उसका जो डायमीटर है उसको हम क्रिटिकल मान लेंगे। एग्जाम्पल लेते हैं, समझोगे तुम। मान लीजिए सर एक डायमीटर यहाँ, ये जो ज़मीन है वहाँ पे मिट्टी का पार्टिकल मान लीजिए आप एक एम एम का है, एवरेज डायमीटर मान लीजिए वहाँ पे एक एम एम का है, ठीक है। अब एक एम एम का जो पार्टिकल है सर वो एक सर्टेन स्पीड को ही बर्दाश्त कर सकता है, उसको मान लीजिए हमने बोला क्रिटिकल स्पीड। अगर आपने गलती से भी स्पीड बढ़ा दी तो ये एक एम एम का पार्टिकल बेचारा यहाँ दिखेगा नहीं, ये सर आपको दो किलोमीटर आगे दिखाई देगा फिर, ठीक है। तो हम इंजीनियर हैं तो हम क्या करेंगे, इस पर्टिकुलर डिस्चार्ज, मान लो हमको इंजीनियर साहब ने मतलब ऊपर से आदेश आया, भाई हमारे ऊपर भी तो इंजीनियर लोग होते हैं, उन्होंने बोला भैया ऐसा करो दस मीटर क्यूब प्रति सेकंड की कैनाल डिजाइन कर दो। तुमने यहाँ देखा कि पार्टिकल साइज जो है वन एम एम का है, यहाँ पड़ा हुआ है, तो तुम वेलोसिटी को ऐसा सेट करोगे, ऐसा सेट करोगे। अब वेलोसिटी को सेट कैसा करते हैं, कैनाल का एरिया बढ़ा के कम करके। तुम देखो discharge is equal to area into velocity. अब तुम इस पार्टिकल के हिसाब से वेलोसिटी को ऐसा सेट करोगे, एरिया को बढ़ा के या घटा के, एरिया को चेंज करते रहोगे बार बार, एरिया को चेंज कर करके तुम ऐसी वेलोसिटी लेके आओगे कि वो वेलोसिटी हो जाए क्रिटिकल वेलोसिटी, ठीक है। क्रिटिकल वेलोसिटी मतलब कि अगर आपने वेलोसिटी हल्की सी बढ़ाई तो ये पार्टिकल मुड़ेगा, हल्की सी भी नीचे करी तो जो पार्टिकल यहाँ तैर रहे होंगे वो अंदर बैठने लगेंगे। बात समझ में आ रही है? मतलब हमारा जो बेड का पार्टिकल डायमीटर है वो एक तरह से क्रिटिकल पार्टिकल डायमीटर बन जाएगा, क्योंकि उस समय पानी जो आपका फोर्स लगा रहा होगा एक पर्टिकुलर वेलोसिटी पे, वो फोर्स ऐसा है कि आपकी इंसिपिएंट मोशन कंडीशन बनी हुई है, थ्रेशोल्ड लक्ष्मण रेखा पे आप हल्का सा बढ़ाए उड़ गया, हल्का सा कम किए बैठ गए सब, ठीक है, ऐसा समझना है। तो हम तो बताना चाह रहे हैं कि अगर हमने यहाँ मान लो गलती से डिस्चार्ज बढ़ा दिया या कुछ भी चेंज किया, ठीक है, डिस्चार्ज बढ़ाया, तो आपके बेड पार्टिकल्स तुरंत मूव करने लगेंगे। तो फॉर अ गिवन डिस्चार्ज हम अपने कैनाल के एरिया को ऐसा सेट करते हैं, कैनाल के एरिया को हम इतना बढ़ा के रखते हैं कि वेलोसिटी इतनी कम या एक ऐसी वेलोसिटी हमको मिलती है जिससे ये पार्टिकल मूव नहीं करते, जिससे ये पार्टिकल मूव नहीं करते हैं, ठीक है। ये हम इंजीनियर लोग करेंगे दिमाग लगा के, अभी देखो तुमको सब समझ में आएगा, ठीक है। अभी फिलहाल हमको दो फॉर्मूले समझ में आए, अभी देखो हमको पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक है। अच्छा एग लाइक स्ट्रक्चर बता रहे हो, अच्छा <laughs> ठीक है, ये सब समझाने के लिए किया जा रहा है बस, ऐसा कुछ इसकी मंशा नहीं है। ये सब कहाँ आ गया, drag force exerted by flow of water, ये सब छोड़ो, डिजाइन ऑफ नॉन स्कॉरिंग चल, बस ये कुछ नहीं है, ये ये वो फोर्स है जो अभी हमने तुमको शियर स्ट्रेस टाउ पढ़ाया था, ठीक है। कई कई थ्योरीज उनके अलग अलग फॉर्मूले हैं सब, ठीक है। ये तुमने उसमें कौन है वो एफ एम पढ़ा होगा। ये है force exerted by water on particles, ये है बाय पार्टिकल्स ऑन वाटर, ये रेजिस्टेंस है, ये फोर्स है, ऑब्वियसली ये ज़्यादा होना चाहिए, कम होना चाहिए, ठीक है। तो जब हमने क्या किया, एक्चुअली एक साइंटिस्ट है जिनका नाम है शील्ड, बड़ा अलग टाइप का नाम है इनका, शील्ड, पढ़ो नाम पढ़ो, शील्ड नाम है, है ना, पता नहीं कैसा नाम है, ठीक है, शील्ड नाम है। इन्होंने क्या किया, फोर्स जो पानी लगा रहा है पार्टिकल पे और वो फोर्स जो पार्टिकल लगा रहा है पानी पे, दोनों को बराबर किया, ठीक है। ज़्यादा डेरिवेशन मत जाओ, ठीक है, फालतू रिजल्ट समझो, रिजल्ट क्या है समझना है। दोनों फोर्स को उन्होंने करा बराबर, ठीक है। तो according to Shield, tractive force exerted by पानी ऑन द सेडिमेंट और जो वो लगा रहा है वो दोनों बराबर अगर हैं तो उसी समय उसी समय हमारी इंसिपिएंट मोशन कंडीशन बनेगी, उसी समय जस्ट वो मूविंग कंडीशन बनेगी और दोनों फोर्स बराबर होंगे। हल्का सा ही फोर्स एक्सीड हुआ तो तुरंत मूवमेंट शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पे एफ वन एफ टू को बराबर किया, फोर्स वोर्स रखा पूरा, सॉल्व करने में एंड में ये आता है, ठीक है। इसमें इधर आता है टाउसी, टाउसी मतलब critical shear stress exerted by sediment on bed particle, बहुत इंपॉर्टेंट चीज लिखी हुई है। Upon gamma W D, D क्या है, डायमीटर ऑफ पार्टिकल, जीएस क्या है उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी, और इधर है फंक्शन ऑफ रेनॉल्ड नंबर, इसे बोलते हैं शील्ड्स एंट्रीनमेंट फंक्शन, ठीक है। तो शील्ड बहुत खाली आदमी थे, ठीक है, बहुत खाली आदमी जानते ही हो तुम सब, हैं साइंटिस्ट लोग खाली रहते हैं बहुत। इन्होंने इधर जो है रेनॉल्ड नंबर चेंज की, ये एक्चुअली जो फंक्शन है इनका शील्ड एंट्रीनमेंट फंक्शन, ये रेनॉल्ड नंबर का फंक्शन है, ठीक है। रेनॉल्ड नंबर तुमने पढ़ रखा होगा, रो बी डी अपॉन मी होता है, ठीक है। अभी इतना डिटेल मत जाओ यार, है ना, ये सब ओसीएफ का पार्ट है ज़्यादातर। बता क्या रहे थे, हाँ, इन्होंने इधर रेनॉल्ड नंबर को बढ़ाया और इधर फंक्शन की वैल्यू देखनी शुरू करी, ये फंक्शन की वैल्यू ये है पूरा, ठीक है। तो जैसे जैसे इन्होंने रेनॉल्ड नंबर चेंज करा है, वन है टेन है, तो रेनॉल्ड नंबर जैसे जैसे चेंज कर रहे हैं, इन्होंने देखा कि फंक्शन की वैल्यू पहले घट रही है, फिर कुछ टाइम बाद जाके कांस्टेंट हो जा रही है, दिख रहा है। तो शील्ड ने एक्सपेरिमेंट करा और देखा रेनॉल्ड नंबर जैसे जैसे हम बढ़ा रहे हैं, रेनॉल्ड नंबर मतलब कह सकते हैं पानी की स्पीड बढ़ा रहे हैं हम लोग, ठीक है, या मान लो पार्टिकल डायमीटर चेंज कर रहे हैं, सब पे डिपेंड कर रहा है वो। तो रेनॉल्ड नंबर बढ़ने से हमारा ये फंक्शन धीमे धीमे घट रहा है, फिर जाके कांस्टेंट हो जा रहा है कुछ टाइम बाद। जहाँ कांस्टेंट हो रहा है उस समय रेनॉल्ड नंबर 400 है और उस समय इस फंक्शन की वैल्यू 0.056 है। 0.056 पे देखो कांस्टेंट हो गई है, दिख रहा है यहाँ पे तुम देखो, इसके बाद वैल्यू कांस्टेंट सी हो गई। इनकी फाइंडिंग है भाई, शील्ड की थ्योरी है। तो शील्ड ने बोला कि ये वाला जो आप टर्म देख रहे हैं ये आपका कांस्टेंट हो जाएगा जब रेनॉल्ड नंबर 400 के ऊपर निकलेगा, जब रेनॉल्ड नंबर 400 के ऊपर निकलेगा तो इसकी वैल्यू 0.056 कांस्टेंट हो जाएगी। तो यहाँ पे 0.056 रख दो और रख दें, यहाँ देखो, यहाँ पे देखो 0.056 रख दिया हमने, तो टाउसी की वैल्यू आ गई क्या 0.056, इधर गया gamma W D G minus one. तो यहाँ पे हम देख भी सकते हैं कि इसको पढ़ते क्या है, क्रिटिकल शियर स्ट्रेस जो कि हमारा बेड पार्टिकल्स लगा पा रहे हैं पानी के अगेंस्ट में, और ये डिपेंड करती है particle diameter. Sir particle diameter जितना बड़का होगा उतना सर उसकी शक्ति ज़्यादा होगी, सिंपल बात है। और हम अगर चाहते हैं सर कि हमारा बेड ना हिले, हमारे बेड जो है वो उसके जो पार्टिकल्स हैं वो ना हिले, ना डिस्टर्ब हो, ना स्काउरिंग हो उसमें, तो क्या होना चाहिए कि सर उसकी जो क्रिटिकल रेजिस्टेंस है जो वो लगा सकता है वो ज़्यादा होनी चाहिए पानी के शियर स्ट्रेस से। ये पानी लगा रहा है, ये पार्टिकल लगा रहा है, तो पार्टिकल अगर ज़्यादा होगा तो हमारा बेड स्टेबल रहेगा, हमारे बेड पार्टिकल स्टेबल रहेंगे और मूव नहीं करेंगे, नॉन स्काउरिंग हो गया, ठीक है। तो ये कंडीशन हमको समझनी है। देखो इसमें एक बात समझो, बहुत सिंपल चीज़, बहुत सिंपल चीज़ है, देखो तुमको चार फॉर्मूले याद करने हैं, हम तो फिर से बता दे रहे हैं। एक तो देखिए सर आपका ये, एक सेकेंड इधर देखो सर, ये कैनाल है हमारा, ठीक है, ये हमारा कैनाल है। इसमें हमको एक तो बेड सेव करना है, दूसरा साइड स्लोप सेव करनी है, ठीक है। बेड सेफ्टी के लिए पानी का फोर्स, पानी का शियर स्ट्रेस, फोर्स नहीं शियर स्ट्रेस, फोर्स को एफ से लिखते हैं। पानी का शियर स्ट्रेस पार्टिकल के शियर स्ट्रेस लगने वाले से कम होना चाहिए, तो पार्टिकल जीत जाएगा, पानी हार जाएगा, सिंपल। और ऐसे ही साइड्स पे पानी का फोर्स को हम टाउ नॉट डैश बोलेंगे, डैश मतलब साइड, डैश यहाँ साइड दिखा रहा है, ठीक है, वो टाउसी डैश से कम होना चाहिए। तो कितने फॉर्मूले, चार, एक टाउ नॉट का, एक टाउ नॉट डैश का, एक टाउसी का, एक टाउसी डैश का। तो अगर ये कंडीशन रही तो बेड सेफ, और ये कंडीशन रही तो साइड स्लोप सेफ हो जाएँगी, ठीक है, सिंपल, बस इतना याद करना है हमको, ठीक है। बताना ये चाह रहे हैं कि सर हमारी बेड और साइड दोनों सेफ होनी चाहिए ना यार, ऐसा थोड़ी होना चाहिए कि बेड सेफ है साइड स्लोप उखड़ गई सारी, पानी उखाड़ ले गया आगे, है, ये नहीं होना चाहिए, ठीक है, बहुत सिंपल बात है। तो हमको चार फॉर्म देखिए, टाउ नॉट टाउ सी से कम होना चाहिए। सर आपने आज टाउ नॉट का फॉर्मूला हमको क्या बताया था, पीछे देख लो, टाउ नॉट का फॉर्मूला तुमको पढ़ाया था हमने गामा डब्ल्यू आर एस, ये रहा गामा डब्ल्यू आर एस, या तुमने देखा था पॉइंट नाइन सेवन आया था, इसको ओवरऑल हम गामा डब्ल्यू आर एस मान रहे हैं। देखो याद कर लो, पानी जो शियर स्ट्रेस लगा रहा है साइड स्लोप से वो पॉइंट सेवन फाइव है, ठीक है, ये टाउ नॉट डैश है, बल्कि इसको हम लोग कह सकते हैं सर ये टाउ नॉट डैश की वैल्यू है और ये हमारा टाउ नॉट है, तो गामा डब्ल्यू आर एस है ऑलमोस्ट, ठीक है। कहाँ पहुँच गए, हाँ गामा डब्ल्यू, देखो टाउ नॉट की वैल्यू हमने गामा डब्ल्यू आर एस रखी, टाउसी की वैल्यू जो शील्ड ने बताई, लेकिन हाँ शील्ड ने जो ये वैल्यू बताई है रेनॉल्ड नंबर छः चार सौ ज़्यादा है और पार्टिकल डायमीटर छः एम से ज़्यादा है, तब होगा ये, ठीक है। रेनॉल्ड नंबर चार सौ ज़्यादा, पार्टिकल डायमीटर बढ़ाते जा रहे हैं, वो छः एम के ऊपर की बात कर रहे हैं। तो गामा डब्ल्यू आर एस रखा, टाउसी की वैल्यू ये है, ये फॉर्मूला तुमने याद कर लिया मान के चल रहे हैं, टाउ नॉट का फॉर्मूला तुम्हें गामा डब्ल्यू आर एस पता है, तो गामा डब्ल्यू गामा डब्ल्यू कट जाएगा, तो डायमीटर का फॉर्मूला, अच्छा हाँ जो हमारी सिल्ट पार्टिकल या सैंड पार्टिकल रहते हैं उनकी जो स्पेसिफिक ग्रेविटी है टू पॉइंट सिक्स फाइव होती है, यहाँ रख देंगे, तो zero point zero five six into two point six five minus one, तो डी यहाँ से particle diameter should be greater than आ जाएगा, ये इधर नीचे लेके चले जाओ तो इधर आ जाएगा particle diameter should be greater than ten point eight R S. अगर हमारा पार्टिकल डायमीटर इससे बड़ा है तो इसका मतलब हमारे बेड पार्टिकल सेफ रहेंगे, मतलब अगर पार्टिकल डायमीटर हमारे इस वैल्यू से बड़े हैं, ठीक है, तो हमको ये पता चलता है कि हमारा जो बेड पार्टिकल है उसको उसका मिनिमम साइज कितना होना चाहिए। बेड पे जो पार्टिकल्स है सर उसका मिनिमम साइज कितना होना चाहिए, तो इतना तो कम से कम रखिए इलेवन आर एस के बराबर, ठीक है। आर हमारा तुमको शायद पता होगा क्या होता है, हाइड्रोलिक रेडियस होता है, और एस हमारी लॉन्गिट्यूडनल बेड स्लोप होती है। लॉन्गिट्यूडनल बेड स्लोप मतलब ये जिसमें पानी ऐसे फ्लो करके आगे जा रहा है, ये हमारी बेड स्लोप हो गई कि अगर हम <clears throat> मान लीजिए वन इन फाइव थाउज़ेंड दी गई है, इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम पाँच हज़ार मीटर आगे बढ़ते हैं तो एक मीटर हमारी स्लोप नीचे घट रही है, ठीक है, इसको हम बोलते हैं वन इन फाइव थाउज़ेंड। ये हमारी बेड स्लोप हो गई। तो बेड स्लोप आर रखा और हमने पता लगा लिया कि भाई बेड मटेरियल कम से कम इतना होना चाहिए, तो इस हिसाब से हम एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। और एक साइंटिस्ट ने स्टिकलर, अब जैसे GATE में तुमसे स्टिकलर फॉर्मूला पूछ लेगा, स्टिकलर फॉर्मूला GATE में पूछ सकता है, N is equal to one upon twenty four D की पावर वन बाई सिक्स। इनके हिसाब से क्या होता है भाई, इनके हिसाब से ये है कि जो पार्टिकुलर डायमीटर है ना, दिख रहा है ये डायमीटर जितना बड़ा होगा उतना रफनेस ज़्यादा होगी। ये रफनेस कोफिशिएंट मान लो, रगोसिटी कोफिशिएंट मान लो। अगर हमारे बेड पे पार्टिकल का साइज बड़ा है डायमीटर तो रफनेस ज़्यादा होगी, ठीक है। ये स्टिकलर की फाइंडिंग है। और यहाँ पे हम डायमीटर ऑफ पार्टिकल मीटर में रखेंगे, उसकी पावर वन बाई सिक्स करेंगे और एन निकाल लेंगे, ठीक है। एन निकाल लेंगे। एन हमारा बहुत तुमने पता होगा एन का फॉर्मूला, एन कहाँ यूज होता है, मैनिंग्स फॉर्मूला सबने पढ़ रखा होगा, B is equal to one by N R की power two by three S की पावर हाफ, ठीक है। तो ये जो हमारा कोफिशिएंट है मैनिंग्स कोफिशिएंट या मैनिंग्स रगोसिटी कोफिशिएंट, ये डिपेंड करता है पार्टिकल के डायमीटर पे। बड़े पार्टिकल बड़ी रफनेस, रफनेस ज़्यादा वेलोसिटी ऑटोमेटिक कम, ठीक है। बहुत बहुत सारी स्टडी हुई है इसके पीछे। अब ये हमारी फाइनल स्लाइड है, फाइनल कंक्लूजन समझो, ये फाइनल कंक्लूजन है, इसको सुन लिया बात खत्म, ठीक है। तो हम पानी पियेंगे और तुम लोग इसको तब तक ध्यान से देखो। नहीं वन इन फाइव हमेशा नहीं होता है। देखो भाई एग्जाम्पल, हमने यार दो एम एम पार्टिकल्स आया था, तुमने रट लिया यार, गलत चीज़ है कि नहीं? हमेशा नहीं होगा वन एग्जाम, हम समझा रहे थे बेड स्लोप क्या होती है। एग्जाम्पल लिया था कि पाँच हज़ार अगर आगे बढ़े तो एक छः हज़ार भी आगे बढ़ सकते हैं, तब एक घटेगा, स्लोप तो अलग अलग हो सकती है। जनरली कह सकते हैं हाँ वन इन फाइव थाउजेंड के आसपास हो सकती है बिल्कुल, मोस्टली तुम देखोगे वन इन फाइव थाउजेंड के आसपास ही रहेगी स्लोप, ठीक है। ये फाइनल समरी है भाई एकदम। हम्म फाइनल समरी सुनो जरा यहाँ पे। <clears throat> इसके बाद छुट्टी, छुट्टी में ध्यान फंसा है इसका जो है अर्पित का। हम्म तुम GATE का पेपर दे के आओगे तब भी छुट्टी छुट्टी करोगे। हम्म पेपर देने का लेकिन खुशी अलग होती है एकदम, है कि नहीं? पेपर दौरान जब पढ़ाई करते थे तो आधा मन तो ये फंसा था कि पेपर जब खत्म हो जाएगा तो खुशी कितनी होगी। <laughs> तुम लोग साथ होता है कि नहीं ऐसा? चाहे सेमेस्टर का पेपर चल रहा हो, पूरे सेमेस्टर पढ़ेंगे नहीं हम लोग, आखिरी में जब पढ़ते हैं तो उस समय दिमाग पे इतना लोड पड़ता है कि मन में पढ़ाई खत्म होने के बाद की खुशी नजर आती है, एग्जाम खत्म होने के बाद एकदम, मतलब ऐसा चलता था। <laughs> तो ये उसी मोड में चल रहा है अभी।
और फिर हर बार ये सोचते हैं कि अगली बार बहुत पढ़ के जाएंगे। हमारे साथ तो ऐसा होता था कि सेमेस्टर हम पढ़, पढ़ पाते नहीं थे ना, पूरे छः महीने, पता नहीं कहाँ निकल जाता है। समय तो बहुत होता है लेकिन कुछ हो जाता था हमेशा, हर बार हुआ है ये। समय रहता है लेकिन हर बार जब पेपर दे रहे होते हैं तो वही आखिरी में कुछ कहीं छूट जाता है, कभी कोई यूनिट छूट जा रही है, कोई यूनिट छूट जाती है ना, फिर किसी तरह पेपर दे के आते हैं। और जब पेपर दे के निकलते हैं तो हर बार ये सोचते हैं, अंदर से खुशी होती है पेपर खत्म हो गया, दूसरा ये सोचते हैं कि अगली बार बहुत पढ़ेंगे, अगली बार तो पूरा सेमेस्टर छः महीना एकदम शुरू से लेके आखिर तक पूरा नोट्स बनाएंगे, ऐसा करेंगे। और फिर जो है फिर वही कहानी। मतलब हमारे साथ तो ऐसा होता था, तुम लोग के साथ नहीं पता क्या, तुम लोग बहुत टैलेंटेड हो, तुम लोग एकदम शुरू से पढ़ते हो, है कि नहीं? <laughs> तो ऐसा रहता है। चलो ठीक है, ये हमारे साथ तो पूरे आठों सेमेस्टर हुआ है, एकदम सेम कहानी ये है। पता नहीं हम GATE के लिए कैसे इतना सीरियस हो गए थे उस समय, मोटिवेशन आ गया था एकदम से। वो करो या मरो वाली परिस्थिति आ जाती है तो पढ़ना पड़ जाता है। जब तक स्ट्रेस ना बढ़े तब तक पढ़ाई वढ़ाई नहीं होती है, ये हम समझ चुके हैं। स्ट्रेस होना चाहिए, इतना स्ट्रेस होना चाहिए कम से कम किताब उठ जाए। ऐसा होता है कि स्ट्रेस हमेशा दिमाग में रहता है, लेकिन वो स्ट्रेस इतना नहीं होता कि किताब उठ जाए अपने आप। स्ट्रेस थोड़ा बढ़ना चाहिए, है ना। <laughs> चलो ठीक है, हाँ वापस आते हैं हम लोग। हम्म ठीक है, तो हम लोग यहाँ बात कर रहे थे समरी की। समरी वापस आते हैं। ये ये चित्र देखो जरा, इस चित्र को देखेंगे, यहाँ पे दो जगह दिखाई दे रही हैं। एक तो हमारा बेड हो गया, ये बेड बढ़िया सा डायग्राम है, और ये हमारी हो गई साइड। अगर हमें बेड पे सेफ्टी चाहिए, अगर सर हमें बेड पे सेफ्टी चाहिए तो जो टाउ नॉट आप देख रहे हैं, पानी के द्वारा फोर्स जो लग रहा है, शियर स्ट्रेस लग रहा है, वो कम होना चाहिए। और जो पार्टिकल देख रहे हैं, ए हमने लिखा है ए नाम से, इसका जो क्रिटिकल शियर स्ट्रेस है, इसकी जो ताकत है सर, वो ज़्यादा होनी चाहिए। ठीक है, मतलब tau naught should be less than equal to tau C. ये पहली लाइन हो गई, ये पहली लाइन हो गई, यहाँ लिखा है ये for bed to be stable. ठीक है, और टाउ नॉट का फॉर्मूला तुम्हें पता है, टाउ सी का फॉर्मूला तुम्हें पता है। ये हो गई critical shear stress exerted by particle, critical shear stress exerted by particle. और ये क्या हो गया, shear stress exerted by water, shear stress exerted by water, critical shear stress exerted by particle. ये पार्टिकल की फोर्स, शियर स्ट्रेस, और ये वाटर की शियर स्ट्रेस, समझ गए। अब आ जाइए सर आप साइड पे, ये साइड आ गई। साइड में एक्चुअली क्या होता है सर, एक तो ग्रेविटी उसको धक्का लगाती है नीचे, भाई साइड का पार्टिकल हमारा नीचे भी गिर जाता है, जैसे साइड है ये पार्टिकल तो ये नीचे भी तो गिर सकता है ना, स्लोप ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, साइड स्लोप ज़्यादा होगी तो नीचे भी आ सकता है। तो एक फोर्स तो धरती माँ इस पे नीचे लगाती रहेंगी खींचने का, है ना, ढलान पे जब होंगे। और जब आगे एक पानी धक्का मारता है आगे की तरफ तो रिजल्टेंट आता है इस डायरेक्शन में। ठीक है, तो चलो कुल मिला के तुम इतना समझो कि जिस डायरेक्शन में पार्टिकल मूव करने की कोशिश करता है, पानी और वेट कंपोनेंट सब मिला के, उस डायरेक्शन में जो शियर स्ट्रेस है उसको हम टाउ नॉट डैश बोल रहे हैं, ठीक है, टाउ नॉट डैश। और उसके अपोजिट डायरेक्शन में जो रेजिस्टेंस आती है वो है टाउ सी डैश। ज़्यादा क्या होना चाहिए कमेंट करो, ज़्यादा क्या होना चाहिए? अगर टाउ सी डैश पार्टिकल की रेजिस्टेंस ज़्यादा नहीं हुई तो पार्टिकल सरकते हुए नीचे आ जाएगा तुरंत, है ना, आगे भी बढ़ेगा नीचे भी आएगा, दोनों चीज़ें होंगी, ठीक है। पार्टिकल एक बार हिलना शुरू हुआ तो आगे भी जाएगा साथ साथ नीचे भी जाएगा, क्योंकि वेट कंपोनेंट भी है, ठीक है। तो इतनी रेजिस्टेंस होनी चाहिए सर, टाउ सी डैश इतना ज़्यादा होना चाहिए, यहाँ देखो लिखा हुआ है टाउ सी डैश इतना ज़्यादा होना चाहिए कि पार्टिकल मूव ना करे। तो हमारी अगर साइड स्लोप्स को प्रोटेक्ट करना है, उनको बचा के रखना है, उनको स्टेबल रखना है, तो ये होना चाहिए, ठीक है। टाउ सी डैश को पढ़ेंगे क्या, बहुत सिंपल। टाउ सी डैश मतलब critical shear stress exerted by sediment on side slope, ढलान पे साइड स्लोप की बात हो रही है, ठीक है, सिंपल। हाँ, टाउ सी डैश, डैश क्या दिखा रहा है? डैश ये बता रहा है साइड स्लोप के माहौल, साइड स्लोप का माहौल बता रहा है, ठीक है। और ये पानी का फोर्स है, पानी का शियर स्ट्रेस है। अच्छा, साइड पे हमने पता था, आज तुमको बताया था हमने, टाउ नॉट डैश मतलब shear stress exerted by water on side slope silt, तो ये होता है पॉइंट सेवन फाइव। बेड पे था सिर्फ gamma W R S, bed पे गामा डब्ल्यू आर एस था और, अ, साइड पे हमारा point seven five gamma W R S रहेगा, ठीक है। अब अगर हम निकालना चाहते हैं टाउ सी डैश की वैल्यू, तो टाउ सी डैश का फॉर्मूला ये है, यहाँ से निकल के आएगा। टाउ सी डैश ये रखा, निकालना है सॉरी, इसमें हमने टाउ सी रखा, टाउ सी हम पीछे निकाल चुके हैं, फॉर्मूला तुमको बता चुके हैं, zero point zero five six gamma W D G minus one. I hope कि सभी को याद हो गया हो, ठीक है। वैसे बहुत ज़रूरी नहीं है लेकिन पता रहना चाहिए, ठीक है। टाउ सी यहाँ रख देंगे हम लोग, टाउ सी रख देंगे। दूसरा one minus sine square theta, theta मतलब ये जो हमारी साइड स्लोप सर आपने ली है ये कितने एंगल पे है, इसे बोलते हैं थीटा। थीटा मतलब एंगल ऑफ साइड स्लोप। बहुत आराम से निकल जाता है, कोई बहुत बड़ा काम नहीं है। जैसे मान लो ऐसा दिया वन इस टू वन, मान लो वन इस टू वन दिया है तो ये थीटा है, तो टेन थीटा हम लोग कर देंगे वन इस टू वन, खत्म। यहाँ से थीटा निकाल लेंगे, ठीक है। थीटा का मतलब क्या हो गया, एंगल ऑफ साइड। अरे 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 उड़ गया, अरे यार ये बहुत महँगी पेन है, उड़ गई बताओ। नोक सही तो लग रही है इसकी, थोड़ा सा इसमें डिफॉर्मेशन सा आ गया है, चलो कोई बात नहीं। हाँ बता क्या रहे थे, थीटा जो है सर, थीटा जो है क्या है sir, angle of side slope with horizontal, ठीक है। ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, यहाँ से कितना एंगल हमारी साइड स्लोप बना रही है, ठीक है। जैसे ये साइड स्लोप सर जितना नीचे उतना कम एंगल है, जितना आप स्टीप करेंगे उतना वर्टिकल हो जाएगी, तो पार्टिकल गिरने की चांसेस बढ़ेंगी, ठीक है, पार्टिकल गिरने की चांसेस बढ़ेंगी। एक चीज़ समझो कि ये जो साइड स्लोप है एक पर्टिकुलर एंगल तक ही आप ले जा सकते हैं। जैसे मान लो ये पेन है हमारा, ठीक है, यहाँ देखो ये पेन है, यहाँ पे रखा हमने, है ना, ये देख रहे हो पेन दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? ये ये तो गिरा था भैया, इसकी नोक चपटी हो गई है यार, चलो कोई बात अरे यार ये तो फिर गिर गया आज तो भैया, ये आज लग रहा है इसका सेक्रीफाइस होने वाला है।
ये एक्चुअली नॉर्मल टाइप की पेन नहीं है, ये टीवी वाली पेन है। ये महँगी होती पता नहीं कहाँ मिलेगी दोबारा। चलो छोड़ो फिलहाल, वापस आते हैं। आज इसका अंतिम दिन चल रहा है। ये सर आपने रखी अपने हाथ पे एक पेन, इंटरनेशनल पेन आपने रखा है यहाँ। इसको अगर हम देखो ऐसे ढलान पे रखते जाएं, ढलान बढ़ाते जा रहे हैं हम, तो अभी मूव नहीं कर रहा देखो, ठीक है। लेकिन एक पर्टिकुलर, अब हम नहीं करके दिखाएंगे वहाँ तक, ठीक है, अभी तीन बार गिर चुका है पहले ही। एक पर्टिकुलर एंगल पे आते आते, ठीक है, एक पर्टिकुलर एंगल पे आते आते ये फिर फिसल जाएगा, निकल जाएगा, है ना। उस मैक्सिमम एंगल को क्या बोल रहे हैं, जिस मैक्सिमम एंगल को ये रजिस्ट कर पा रहा है जहाँ पे ये फिसल जाएगा, वो मैक्सिमम एंगल को हम लोग बोलते हैं फाई। क्या बोल रहे हैं, कमेंट करो, क्या बोलते हैं, phi, angle of repose. Maximum angle जो मिट्टी ले सकती है स्थिर रहते हुए, उसे बोलते हैं फाई, ठीक है। और जाहिर सी बात है सर, एकदम खुदा कसम बता रहे हैं कि आपका जो ये एंगल है थीटा, ये फाई से कम रहना चाहिए ना यार। थीटा अगर फाई से कम नहीं रहेगा, थीटा आप जो भी एंगल रख लें उसको आप मैक्सिमम एंगल से कम ही रखेंगे, नहीं तो निकल नहीं जाएगा नीचे ये, हैं। हम्म, समझ रहे हो कि नहीं? तो हमें सर ऑब्वियस सी बात है सर, मिट्टी गिरानी थोड़ी है यहाँ पे, ये मिट्टी गिरनी नहीं चाहिए यहाँ, तो बता ये रहे थे। तो इन शॉर्ट तुम एक बात समझो यहाँ पे सिंपल सी, तुमने देखा होगा कि कभी कभी हम लोग सैंड को, जब हम बालू को ऐसे ढेर करते हैं, तुम उसको बहुत ज़्यादा एंगल दोगे ना तो अपने आप वो बिखर के एक अपने आप से एंगल कम कर लेगी। तुमने सोचा बहुत उसको एकदम बड़े बड़े एंगल पे रख देते हैं, तुमने बहुत उसको एंगल पे ऐसे ऐसे रखने की कोशिश करी, एकदम उसका पहाड़ बनाए, तो तुम देखो कि थोड़ी देर वो बिखरती है और फाइनल मान लो ऐसे आके सेट हो गई, फाइनली मान लो ऐसे आके सेट हो गई अपने आप। तो ये जो फाइनली अपने आप जो सेट होता है ना, उसे बोलते हैं फाई। तुमने उसको बहुत बड़े एंगल पे रखने की कोशिश करी, लेकिन वो फिर से बिखरी और अपने एंगल से सेट हो गई फाई एंगल पे। तो वो जो फाई एंगल है ना, जिसपे वो स्टेबल खुद रह पाती है मिट्टी, उसे बोलते हैं angle of repose of soil, ठीक है। तो ऑब्वियसली जो हमारा थीटा है ये फाई से कम होगा और ऑब्वियसली ये रेशियो वन से कम आएगा, स्क्वायर स्क्वायर भी करना है, तो ये ये जो फैक्टर है टोटल वन से कम रहेगा, ठीक। और मान लो ये फैक्टर मान लो पॉइंट एट आ गया, तो पॉइंट एट को टाउसी से इंटू कर देंगे हम लोग। अब टाउसी था कि हमारी बेड की मिट्टी कितनी दमदार थी, टाउसी का मतलब बेड की मिट्टी कितनी दमदार थी, उसका पॉइंट एट टाइम्स करके आप साइड स्लोप की मिट्टी कितनी दमदार है ये निकाल लेंगे। एक फैक्टर है जो यहाँ पे ढूंढा गया है ये, ठीक है। तो इन शॉर्ट हमको टाउ नॉट, टाउ सी, फिर टाउ नॉट डैश और टाउ सी डैश का पता चल गया। ये होना चाहिए साइड स्लोप सेव रखने के लिए और टाउ नॉट टाउ सी से कम होना चाहिए बेड स्लोप सेव रखने के लिए। सिंपल है, समझ गए होगे। एक क्वेश्चन देखते हैं तो तुमको समझ में आएगा और बढ़िया। एक क्वेश्चन, अच्छा हाँ एक चीज़ और बहुत ज़रूरी है ये, ये तो समझो एकदम जान है, इसको रट लो पहले, इसको रट लो, इसके बिना ना तुम्हारा कैनेडी का ना लेसी का ना कोई क्वेश्चन आगे क्लियर नहीं होगा, ठीक है। थोड़ा ध्यान समझ लेंगे। हम्म सर ये जो थीटा है या फिर क्या क्वेश्चन है अक्षय का, एक सेकंड रुक जाओ सर। जो ये थीटा या फिर लेंगे वो कैनाल के भी हॉरिजॉन्टल से लेंगे ना? हाँ हाँ बिल्कुल, कैनाल का हॉरिजॉन्टल नहीं, जो ज़मीन है उसके हॉरिजॉन्टल से लेंगे, ठीक है। ये देखो यहाँ पे एक डायग्राम बना हुआ है, कैनाल दिख रहा है सबको यहाँ पे। ये सब कुछ फॉर्मूले जरा दो तीन याद कर लो कि कैनाल का एरिया, ट्रेपेजॉइड का एरिया और पेरीमीटर कैसे निकालते हैं, ये तुमको थोड़ा याद करा देते हैं, ये अब से याद रखना है। इधर देखो, ये देखो ये हॉरिजॉन्टल दिख रहा है, ये एंगल हम लोग यहाँ से लेंगे, ठीक है। ये देखो ये एंगल यहाँ से लेंगे, ये भी सेम ही है, ठीक है। और अपना वो ऑल्टरनेट नहीं, क्या बोलते हैं यार इसको, अपोजिट एंगल, ठीक है। ये देखो ऑल्टरनेट एंगल हो गया अपने, ये भी यही थीटा है, सब वही है। चलो जरा हमारी बात सुन लो पहले, कुछ बातें हैं जो हम लोग को याद करनी बहुत ज़ोर से, कुछ बातें बहुत ज़ोर से याद होनी चाहिए, जिसको एक बार हम आप बता रहे हैं या आखिरी बार बता रहे हैं आज, समझ लो कि ट्रेपेजॉइड का एरिया क्या होता है, पेरीमीटर क्या होता है और किस तरह से नोटेशंस हम लोग अपने सिंचाई में irrigation यूज़ करेंगे, ये तुमको याद करना है, ठीक है। ध्यान देंगे सब यहाँ बहुत ज़्यादा। तो कैनाल सबको नज़र आ रहा है यहाँ पे, ट्रेपेजॉइड, ट्रेपेजॉइडल कैनाल यहाँ पे एक नज़र आ रहा है, आ तो रहा है सर, देखिए क्या है, इसकी विड्थ जो है बी दी गई है, इसकी गहराई डी दी गई है, ये हमको याद है, ठीक, इतना दिया है। बाकी यहाँ लिखा हमने वन वर्टिकल एस हॉरिजॉन्टल, बहुत ध्यान सुनना, ये ज़रूरी है कि हम यहाँ पे one vertical is to S horizontal लें, मतलब इसकी जो साइड स्लोप है वर्टिकल में वन है तो मान लीजिए हॉरिजॉन्टल में टू है, तो ये जो टू है ये एस हो जाएगा, ठीक है। देखो लिखा है वन वर्टिकल एस हॉरिजॉन्टल, तो टेन थीटा कितना हुआ, one upon S, tan theta क्या हो जाएगा, perpendicular upon base one upon S, तो कॉट थीटा एस हो जाएगा। मतलब इस फॉर्मूले से आप एस की वैल्यू टू रख के तुरंत थीटा निकाल लेंगे। बताओ पॉइंट नंबर वन क्लियर हुआ? पॉइंट नंबर यस लिखो बेटा जल्दी, समझे, जल्दी यस लिख दो, नहीं पीट देंगे, हैं ऐसा कैसे पीट देंगे सर, टीवी के उधर हैं आप, मन से। हाँ बिल्कुल अर्पित, यस अर्पित ने बोला पॉइंट एट नाइन मतलब से ये है साइड स्लोप की शेयर स्ट्रेंथ ऑब्वियसली कम होगी क्योंकि वो फैक्टर वन से कम होगा, बिल्कुल सही है ये, ये फैक्टर जनरली वन से कम ही आएगा, जनरली क्या मतलब हमेशा आएगा, तो टाउसी ज़्यादा होगा, टाउसी डैश कम होगा, ठीक है। देखो साइड की सारी चीज़ें कम है और बेड की सब चीज़ें ज़्यादा हैं, चाहे रेजिस्टेंस की बात हो चाहे पानी जो शेयर स्ट्रेस लगा रहा था उसकी बात हो, ठीक है। हाँ इधर आ जाओ जरा, क्या बता रहे थे? हाँ पहला पॉइंट क्लियर हो गया सर। अब तो सर आप समझिए हमारा स्तर इस लेवल पे पहुंच गया है कि हम लोग को तो मान लीजिए अगर ऐसा उसने लिख दिया two vertical is to five horizontal, तब भी हम तुरंत थीटा निकाल देंगे। हमारा स्तर इतना ऊपर हो गया। कैसे? हम इसको पहले वन बनाएंगे, हम दोनों तरफ टू से डिवाइड करेंगे तो इसको बना देंगे वन और इसको बना देंगे ढाई, फाइव बाई टू ढाई होता है, तो एस की वैल्यू कितनी हो गई टू पॉइंट फाइव। हम तुरंत अपने तेज़ दिमाग से यहाँ पे रख देंगे सर टू पॉइंट फाइव, ठीक है, और तुरंत यहाँ से थीटा की वैल्यू निकाल लेंगे। हम इतनी जोर से समझ गए हैं बात, ठीक है। कॉट थीटा 2.5 हो गया, ठीक है। तो मतलब कुछ भी आए वर्टिकल का वन होना चाहिए बस, कुछ भी दे दें सर वर्टिकल को तुरंत वन करना है, और फिर जो हॉरिजॉन्टल कोफिशिएंट होगा वो एस कहलाएगा। पहली बात दिमाग में चली गई सर, बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया है। अब सुनिए आप एरिया कैसे निकलता है। एरिया होता है हाफ इंटू सम ऑफ ये पैरेलल साइड और एक ये पैरेलल साइड, तो ये तो बी है, सम ऑफ पैरेलल से पहले बी रखी, ऊपर वाली जो साइड है सर इतनी बी है, इतनी क्या हो, देखिए सर वन के सामने डी, वन के सामने डी, एस के सामने क्या, एस के सामने क्या, क्या को एक्स लिख सकते हैं वैसे, तो एक्स क्या आ गया है सर, एक्स आ गया यहाँ पे एस इंटू डी, तो ये देखो एस डी हो गया, ठीक है। तो this upon this is equal to D upon क्या, ठीक है। सिंपल सिमिलर ट्रायंगल लगाया, ज़्यादा कुछ में लगना नहीं है। तो यहाँ से हमको ये एस डी, ये एस डी तो ये भी एस डी, तो ये पूरी साइड हो गई B plus two S D, B plus two S D, तो ये ऊपर की साइड, ये नीचे की side, half into sum of parallel sides into इस पैरेलल साइड के बीच का डिस्टेंस कितना है डी, हमने डी रखा, तो ये हो जाएगा यहाँ से to be to S D, तो टू कॉमन लो, two two cancel, B plus S D into D, ये आगे याद कर लो। चलो लिखो जरा कमेंट बॉक्स में, ट्रेपेजॉइड का एरिया आज से रट लिया मैंने, क्या हो गया, कमेंट तेजी से जरा कमेंट कर दो, एकदम तेजी से कमेंट कर दो। नहीं आ रहा कमेंट है, कमेंट नहीं आ रहा। एरिया ऑफ ट्रेपेजॉइड क्या होगा जल्दी बताओ, इसकी पीडीएफ क्या मिलेगी बताइए बेटा, इसकी पीडीएफ हमारे पास मिलेगी और क्या, कमेंट करो जल्दी से फटाफट। क्या है sir, B plus H D into D, जल्दी से कमेंट आना चाहिए बहुत तेजी से। एरिया हमारा सर क्या हो गया, B plus H D into D, दिमाग में चली गई बात है। बी हमने बेड विड्थ रखी, डी ट्रेपेजॉइड की गहराई, एस वन वर्टिकल के साथ जो हॉरिजॉन्टल का कोफिशिएंट है वो एस है, ठीक है। एस हमेशा तभी निकालेंगे जब वन वर्टिकल होगा, ये भी कसम खानी है। चलिए दो पॉइंट आपने समझा दिए, तीसरा देखिए सर वन हो गया, इसको हम आराम से इसलिए बता रहे हैं क्योंकि हम दोबारा आप कभी नहीं बताने वाले हैं, ठीक है। तो हम डायरेक्ट एरिया लिखेंगे तो हम मान के चलेंगे तुमको याद है सब पहले से, ठीक है। फिर हमको मत बोलना साइड स्लोप समझ नहीं आई, ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ, ठीक है। पीडीएफ बेटा पीडब्ल्यू की ऐप पे मिल जाएगी, पीडब्ल्यू ऐप डाउनलोड करनी है, वहाँ पे तुमको सारे Crash Course की वीडियो रिकॉर्डेड फॉर्म में और सब मिल जाता है, ठीक है। डीपी भी मिलती है हर दिन। हाँ भाई सर, आप क्या बता रहे थे आप, पेरीमीटर कैसे निकलेगा? वेटेड पेरीमीटर मतलब ये, ये और ये, जहाँ पानी टच कर रहा है उस लाइन का लेंथ निकालनी है। तो इस लाइन की लेंथ क्या हो जाएगी, बी प्लस दो बार ये, हम्म, ये तो तुम पाइथागोरस से निकाल लोगे, तो D square plus S D का होल स्क्वायर, परपेंडिकुलर ये तो पता ही है ना यार, पाइथागोरस से ये लंबाई निकल जाएगी साइड वाली, तो ये जाएगा D square plus H D square, यहाँ से डी स्क्वायर कॉमन लेके बाहर निकालोगे D under root one plus square, तो ये आ गया। तो दो बार ये और एक बार ये, दो बार ये वाली side, two into side length plus B, ये हमारा वेटेड पेरीमीटर आ गया। इसको जरा कमेंट कर दो एक बार बस। तो हम मान के चल रहे हैं ये हमारी तीसरा पॉइंट हो गया जो हमको याद रखना है। तो हमारा जब ट्रेपेजॉइड आएगा तो हम तुरंत, ठीक है, ट्रेपेजॉइड आएगा तो हम तुरंत थीटा निकाल सकते हैं, तुरंत उसका एरिया निकाल सकते हैं और तुरंत उसका पेरीमीटर निकाल सकते हैं। क्या दिया होना चाहिए, बी, डी और साइड स्लोप। साइड स्लोप दी है, बी और डी दिया है, तो हम आराम से एरिया, पेरीमीटर और थीटा निकाल लेंगे। एक बार इसको याद कर लेंगे, बहुत जरूरी बात है, अब हम कभी नहीं बताएंगे। क्वेश्चन पे आते हैं, बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन है सर ये, ठीक है। क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, ठीक है। एस डी कैसे आया, बहुत बढ़िया, एस डी कैसे आया, चलो अभी बता देते हैं क्योंकि अभी तो बता ही रहे हैं, है ना। देख लो, ये ट्रायंगल दिख रहा है बेटा, बोलो हाँ दिख रहा है। इसको एक्स मान लो, एक्स अपॉन डी, ठीक है। देखो इस ट्रायंगल में थीटा यहाँ है, थीटा से जुड़ी हुई साइड एक्स है, ठीक, और थीटा के सामने वाली साइड डी है। क्लियर हो गया। अब इस ट्रायंगल में आ जाओ, जो यहाँ पे स्लोप बनी हुई है, थीटा से जुड़ी हुई साइड क्या है, एस। जो थीटा से जुड़ी हुई साइड वहां पे थी वो एक्स थी, यहाँ पे थीटा जुड़ी हुई साइड एस है, अपॉन वन, ठीक। तो जो एक्स है उसकी वैल्यू क्या आ गई, S into D. Similar triangle बोलते हैं इसको। सिमिलर ट्रायंगल सुने हो जीवन में, बचपन में नाइन्थ क्लास में? कौन है ये, कौन पूछा है? हम्म, उत्सव। समझ में आ गया बेटा? बताओ। सिमिलर ट्रायंगल लगाया हमने इस ट्रायंगल में, और ये जो हमने यहाँ पे स्लाइड स्लोप लिखी हुई है, कितनी हमने साइड स्लोप दी, एक वर्टिकल उतरेंगे तो एस हॉरिजॉन्टल बढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ से आया एस डी, ठीक। अभी कोई दिक्कत नहीं, पूछ लो, हम बता दिए हमने, ठीक है। चलो समझ गए बढ़िया से एकदम, कोई दिक्कत नहीं। जब सेमेस्टर होते हैं हम हमको भी दिक्कत होती थी यार शुरू में तो, है ना। चलिए सर आगे वापस, डाउट कोई भी हुआ करे पूछ लिया करो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। समय के साथ लेकिन ऊपर जाना है। एक अनलाइंड कैनाल हम लोग बना रहे हैं, ठीक है सर, जिसकी बेड और साइड कंपोज्ड है ऐसे मटेरियल से जिसका मीन डायमीटर छः एम एम है, मतलब जो सिल्ट पार्टिकल है वो छः एम एम के हैं। एंगल ऑफ रिपोज 40 डिग्री दिया गया है, फाई है ये, फाई, इससे ज़्यादा हमारा एंगल वो ले नहीं पाएगा। बेड विड्थ पाँच मीटर दी गई है, साइड स्लोप दी गई वन वर्टिकल, डेढ़ हॉरिजॉन्टल। अरे सर मिल गई अपनी मन की चीज़, आगे देखा ना पीछे देखा, तुरंत हमको एस मिल गया। बताओ एस कितना है, स्मॉल एस, स्मॉल एस कितना है, डेढ़, तुरंत एंगल निकाल दिया। अब तो सर हम तीन बातें रट ली हैं हम पहले, हम तो क्वेश्चन देखेंगे, हमको तुरंत मिलेगा एस, हम पहले थीटा निकालेंगे, फिर एरिया निकालेंगे, फिर पेरीमीटर निकालेंगे। ये तो सीख गए हैं, निकल जाएगा कि नहीं? याद रखना वन वर्टिकल के बगल में होना चाहिए, वन वर्टिकल और फिर हॉरिजॉन्टल में एस लिखा हो, ठीक है। अब यहाँ तो इन्होंने हमारी मन की बात छीन ली सर, वन वर्टिकल लिखा हुआ है तो ये सीधे सीधे एस हो गया, ये तो चलिए बहुत अच्छी बात, अरे बहुत अच्छी बात है। फिर बोल रहा है डिटरमाइन द मैक्सिमम डिस्चार्ज जो हम लोग इस मिट्टी में छोड़ सकते हैं, हम कितना मैक्सिमम डिस्चार्ज इस मिट्टी में छोड़ दें या कैनाल में छोड़ दें ताकि सर ज़्यादा स्काउरिंग विस्काउरिंग ना हो, विदाउट एनी सेडिमेंट ट्रांसपोर्ट। ऐसा ना हो मिट्टी में पानी छोड़ें और पूरी मिट्टी चल दे आगे पानी के साथ, पानी गायब हो जाए मिट्टी मिट्टी हो जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। लॉन्गिट्यूडनल बेड स्लोप हमारी कितनी है, वन इन फाइव थाउजेंड, ठीक है। एक्चुअली जो गामा डब्ल्यू आर एस था ना अपना, ये ये हमारा लॉन्गिट्यूडनल बेड स्लोप है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं है सर। उसके बाद सर क्या सिस्टम दे रहा है, मैनिंग्स कोफिशिएंट दिया गया है zero point zero two five, ठीक है, सब कुछ दिया, जितना दिया है यहाँ पे सब एक साथ लिखा है। सबसे पहले थीटा निकाल लिया हमने, थीटा थर्टी थ्री, ये तुम निकाल लोगे हम मान के चल रहे हैं। रेडियन में भी कन्वर्ट, रेडियन में कैसे कन्वर्ट होता है, पाई बाय वन एट्टी से इंटू करके, थीटा को रेडियन में कन्वर्ट करते हैं पाई बाय वन एट्टी से इंटू करते, तुम्हें पता होगा, नॉट अ बिग डील, ठीक है सर। इंग्लिश भी बोल लेते हैं आप, नॉट अ बिग डील बताया आपने। थीटा देखो यहाँ पे चालीस डिग्री से कम है, थीटा जो आया थर्टी थ्री, हमने थर्टी थ्री एंगल दिया, चालीस से कम है, तो बढ़िया मामला है, ये तो अच्छी बात है सर, है ना, ये तो सही बात है, सही बताया आपने, सही मामला है। अब हमको दो कंडीशन लगानी है, सुनना बहुत ध्यान से, हमें दो कंडीशन लगानी है सर। हमें ऐसा कुछ करना है कि हमारे बेड में भी दिक्कत ना हो और साइड स्लोप में भी दिक्कत ना हो। तो कंडीशन हमने क्या लगाई, टाउ नॉट टाउ सी से कम रहेगा और tau naught dash tau C dash से कम रहेगा, ताकि यहाँ पे हमारी साइड स्लोप सेफ रहे और यहाँ से बेड सेफ रहे। क्लियर है? इस कंडीशन से हम आर की वैल्यू निकालेंगे, हाइड्रोलिक रेडियस। तो फॉर्मूला लगा दो, बस बेसिक कुछ में करना नहीं है, ठीक है, ये लगा। और पता है इससे को हमने सॉल्व करके तुम अभी शायद याद हो ना हो, हम एक क्वेश्चन पूछते हैं, सब लोग जरा कमेंट करना। ये जो हमारा टाउ नॉट टाउ सी से कम रहेगा, इससे फाइनली सॉल्व होकर पता क्या आया था, कोई बताएगा इसको फाइनली जब सॉल्व किया तो अल्टीमेटली क्या मिला था हमें? कमेंट करो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ सकते हैं एग्जाम में, कमेंट करो जरा। करना है कमेंट वमेंट कि नहीं करना है? यहाँ से फाइनली सॉल्व करके पता है क्या आया था? नहीं याद है। हमने तुमको क्या बताया था कि पार्टिकल का जो डायमीटर है ना सर, पार्टिकल का जो डायमीटर है ना सर, वो 11 आर एस से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। तुम चाहो तो फिर से पूरा सॉल्व कर लो, यहाँ तुमने पूरा फिर से सॉल्व करके दिखाया तुमको, नहीं तो सीधे तुम यहाँ पे डायमीटर को सिक्स एम एम रखो, यहाँ पे बेड स्लोप को वन इन फाइव थाउजेंड रखो, आर निकल के आ जाएगा सीधे, ठीक है। वो क्योंकि हम लोगों ने पहले सॉल्व किया, चलो उसको मारो वहाँ से, गोली मारो, ठीक है सर, टाउ नोट की वैल्यू आपने रखी gamma W R S, tau C की वैल्यू रखी zero point zero five six gamma W D G minus one, R लिख दिया, गामा डब्ल्यू गामा डब्ल्यू कैंसिल हो गया, ठीक है, आर यहाँ आ गया, bed slope one in five thousand थी, ये नंबर हमने चुपचाप उतार दिया सर, इतना तो हम बहुत आराम से कर लेते हैं। गामा डब्ल्यू कैंसिल हो गया था, डी कितना सिक्स एम एम, अच्छा एम एम को मीटर में कन्वर्ट कर लो, एम एम को मीटर में डिवाइड कर, कन्वर्ट करने के लिए थाउजेंड डिवाइड कर देंगे हम लोग आराम से, टू पॉइंट सिक्स फाइव रखा, सब सॉल्व किया तो R hydraulic radius should be less than this, ठीक है, hydraulic radius should be less than this, ठीक है, हाँ। और हम लोग क्योंकि पहले सॉल्व कर लेते, तुम चाहते हो वहाँ से D greater than eleven R S, वहाँ से भी आर निकालते तो यही आता लगभग लगभग यही आता कि R should be less than this value, ठीक है। ये बेड स्लोप की सेफ्टी है भाई, हमारा जो बेड है ना सर उसमें पार्टिकल उखड़ा ना जाए, ये चाहिए हमको। चलिए हम कोशिश करेंगे जब डिज़ाइन के समय आर को इससे कम रखें तो मज़ा आ जाएगा, है ना, तो चेहरे पे सर एकदम खुशी आ जाएगी एकदम बढ़िया तरीके से, ठीक है। चलिए सर बात समझ में आ गई, इधर आ जाते हैं हम लोग। साइड स्लोप की बात करें तो tau naught dash tau C dash से कम होना चाहिए। टाउ नॉट डैश का फॉर्मूला क्या है सर, पानी कितना धक्का लगाता है सर साइड स्लोप से, point seven five gamma W R S, आसान है, वेरी सिंपल, सिंपल एकदम, ठीक है। और टाउसी डैश क्या है हमारा, टाउसी डैश का फॉर्मूला हमने पढ़ा था, हमको याद है, तुम भूल चुके हो, यहाँ देख लो दोबारा, ये है टाउसी डैश, इसको धर ले आओ धीमे से इंटू ये फैक्टर, बस इतना करना है, टाउसी डैश का फॉर्मूला आ जाएगा पूरा, ठीक है। ये आ गया टाउसी डैश का फॉर्मूला, टाउसी इंटू ये पूरा फैक्टर। टाउसी का फॉर्मूला ऊपर लिखा हुआ है, ये सीधे कॉपी पेस्ट कर दो, यहाँ चिपका दिया पूरा एकदम, देखो धीमे से लेके आया, ये देखो आ रहा है हमारे साथ, यहाँ आके चिपक गया। ये point seven five gamma R S, gamma W gamma W cancel हुआ, सब वैल्यू पूरी रखी, पॉइंट सेवन फाइव रखा, आर की वैल्यू आर तो निकालना है, बेड स्लोप ये हुआ, डायमीटर रखा सिक्स एम एम ये रखा, theta thirty three point six nine बड़ी मुश्किल से निकाला था सर हमने आज, आपने सिखाया था हमें, है फाइव को फोर्टी रखा, सब सॉल्व किया तो आर इससे कम आना चाहिए, ठीक है, आर की वैल्यू इससे कम आनी चाहिए, ठीक है। अब हमको बस इतना बता दो कि हम जब डिज़ाइन आगे बढ़ाएंगे अभी, तो बताओ आर की ये वैल्यू लेंगे कि ये वैल्यू लेंगे, बताओ जल्दी से, आर की कौन सी वैल्यू हम लोग लेंगे? हम्म, आर की कौन सी वैल्यू लेंगे बताओ जरा हमको। <clears throat> अच्छा तुम लोग बता रहे हो, सोच पा रहे हो मतलब इतना है, बहुत तेज हो यार। आर की वैल्यू हम लोग इससे भी कम रखने की कोशिश करेंगे। अगर हमने सर 1.8 रख दिया तो इससे भी कम, इससे भी कम, तो बेड में भी कोई दिक्कत नहीं, साइड स्लोप में भी कोई दिक्कत नहीं। हमने मान लीजिए 2 रख दिया तो 2 में तो चलिए ये बच जाएगा, 2 क्योंकि 2.7 से कम है, लेकिन इससे ज़्यादा तो साइड स्लोप निकल जाएंगी, फिर साइड स्लोप पे इरोजन हो जाएगा सर, दिक्कत। तो हमें दोनों में से कम लेना है। बिल्कुल सही तुमने बोला है, वेरी गुड, सब सोच पा रहे हैं। हमें कोई एक ऐसी वैल्यू चूज करनी है जिससे ना साइड स्लोप में दिक्कत हो ना बेड में दिक्कत हो, है ना।
साथ चलने बिल्कुल समझ में आ रही, सिंपल बात। <clears throat> तो आर ये लिखा हुआ है कि हम मैक्सिमम डिस्चार्ज हम कितना यहाँ पे फ्लो कर सकते हैं, वो डिपेंड करेगा कि आर की वैल्यू आप मिनिमम लें, कम लेंगे तो आप उससे मैक्सिमम डिस्चार्ज निकाल लेंगे। यहाँ लिखा है, तो हमने इस आर को ले लिया, आर होता है ए बाई पी। अब देखो ए और पी सुनते ही सर आ गई चेहरे पे हंसी खुशी, क्योंकि ये तो हम रट के बैठे हैं आज, है ना, आपने उनको फॉर्मूला याद करा दिया है, अब तो बहुत अच्छा हो गया सर अपने लिए, ठीक है। आर आपने चुना 1.868, बी हमारा बेड विड्थ क्वेश्चन के अंदर 5 दिया है, ठीक है, और जो एस है एस की वैल्यू 1.5 दी गई है, तो यहाँ से हमने डेप्थ निकाल ली। एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी जो कि सर आप जानते हैं हम लोग सॉल्व नहीं कर पाते हैं, है कि नहीं? हम आप जानते हैं सर हम लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशन कहाँ सॉल्व कर पाते हैं, नहीं आता, लेकिन हम मान के चल रहे हैं कि तुम कर लोगे किसी भी तरह से। डेप्थ आएगी 3.136, तो डेप्थ मिल गई। बस एक बार डेप्थ मिली तो एरिया निकाल लो फॉर्मूला लगा के। बी देखो, ये तुम्हारा बी और एस पहले से दिया गया है, डेप्थ नहीं थी यहाँ पे बस। इस क्वेश्चन में तुमको बेड की विड्थ 5 मीटर रखनी थी और एस भी दिया गया था, ठीक है, एस तुम्हारा ये दिया था 1.5, डी नहीं था बस। तो आर की हेल्प से हमने यहाँ पे पानी की डेप्थ निकाल दी। पानी की डेप्थ आ गई तो एरिया निकाला। एरिया इसलिए निकालना है क्योंकि हमको डिस्चार्ज निकालना है। डिस्चार्ज अल्टीमेटली होता है एरिया इंटू वेलोसिटी, एरिया इसलिए निकाला। तो एरिया हमारा 30.43 आ गया यहाँ पे सॉल्व करने पे, एरिया ऊपर, अरे तो लगा लोगे ना, फॉर्मूला सीख गए हो यार। हम्म? और वेलोसिटी सर हम निकालेंगे मैनिंग्स फॉर्मूला से। मैनिंग्स फॉर्मूला समझ लो सुपर हिट है, ओपन चैनल फ्लो में कोई भी ओपन चैनल फ्लो है तो मैनिंग्स फॉर्मूला लगाता है वेलोसिटी निकालने के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट। GATE में तो समझो तुमको क्या पता ये क्वेश्चन आराम से मिल जाए, बहुत बड़, बड़ी बात नहीं है। ओसीएफ में तो मैनिंग्स फॉर्मूला आता ही रहता है, ठीक है। तो वन बाई एन, एन की वैल्यू दी गई थी, आर आपने बोला 1.868 रखेंगे, एस की वैल्यू वन बाई फाइव थाउजेंड है रखा, वेलोसिटी मिली तो वेलोसिटी और एरिया को इंटू करके डिस्चार्ज निकाल लिया, 26.11 आ गया। अगर सर आप 26.11 डिस्चार्ज रखते हैं तो भगवान कसम बता रहे हैं सर ऐसा होगा एकदम चमत्कार, ऐसा चमत्कार होगा सर, ठीक है। अगर आप 26.11 स्पीड रखेंगे तो ऐसा चमत्कार होगा, कहाँ गया ट्रेपेजॉइड ही गायब हो गया है। ऐसा चमत्कार होगा सर कि आपका ना बेड में कोई दिक्कत आएगी ना साइड स्लोप में कोई दिक्कत आएगी, इतना पानी आपका आराम से फ्लो हो जाएगा, ना बेड उखड़ेगा ना साइड स्लोप उखड़ेगी। बन गए इंजीनियर, है कि नहीं? अच्छा डेप्थ दो आएंगी तो कौन सी लेनी है, ये एक बढ़िया सवाल आया है, इंटरनेशनल क्वेश्चन आया भाई अर्पित जी का। अर्पित जी ने एक बहुत बड़ा सवाल पूछा है, गहरा सवाल पूछा है यहाँ पे। तो इंजीनियर लोगों को क्रॉस सेक्शन एडजस्ट करना है, पहले हम समझा देते हैं, तुमको बता रहे हैं उस क्वेश्चन का आंसर। ऐसा एरिया चुनो, ऐसी गहराई और चौड़ाई चुनो जिससे हाइड्रोलिक रेडियस ऐसा है कि दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जाए, सेफ हो गए, ठीक है। लेकिन बहुत कम भी नहीं लेंगे, पता लगा एरिया इतना बढ़ा दिया सर, इतनी डेप्थ तो इतना बढ़ा दिया कि पता चला सर मिट्टी बैठने लगी वहाँ पे, वेलोसिटी इतनी कम हो गई कि बैठने लगी मिट्टी, ठीक है, इतना भी नहीं करेंगे। हाँ तो इसमें हम ये बताना चाह रहे हैं कि अब डेप्थ पे आ जाता है, तुमने सवाल पूछा डेप्थ, डेप्थ, हाँ ये क्वाड्रेटिक योजना तो दो डेप्थ आती है, बिल्कुल सही। देखो कभी कभी ऐसा होगा, कभी कभी तुमको नेगेटिव डेप्थ मिलेगी, जब नेगेटिव मिलेगी तो ऑब्वियसली नहीं ले सकते हो। डेप्थ तो क्योंकि पानी तो पॉजिटिव होगी ना यार, उसको इग्नोर मारो। और कभी कभी ऐसा हो सकता है कि तुमको बहुत बड़ी वैल्यू मिल जाएगी, पंद्रह मीटर, नौ मीटर, क्योंकि कैनाल इतने गहरे होते नहीं है जनरली। कैनाल की गहराई मैक्सिमम से मैक्सिमम मान लो एक डेढ़ मीटर, दो मीटर, और अगर मेन कैनाल है तब वो तीन चार मीटर गहरी होती है, जनरली बता रहे हैं, ठीक है। तो बहुत बड़ी बड़ी कैनालें हैं तो वो मान लो मुश्किल से मुश्किल मान लो पाँच मीटर तक गहरी होंगी, ये तुमको हम एकदम मैक्सिमम बता रहे हैं, ठीक है। तो कोई बड़ी पॉजिटिव वैल्यू तो उसको इग्नोर मार दो और नेगेटिव वैल्यू तो उसको इग्नोर मार दो, ठीक है। डाउट क्लियर हो गया अर्पित का एकदम हमें लगता है। इसके साथ जो है हम लोग को कॉन्सेप्ट यहाँ पे समझ में आ गया है। अब हम लोग यहाँ पर ही एंड करेंगे और कल से हम लोग कैनेडी थ्योरी, बहुत ज़बरदस्त थ्योरी आ रही है, ये हम लोग शुरू करेंगे, ठीक है। आज लेकिन हमको मोटी मोटी बात ये समझ में आई सर कि हमें कुछ ऐसा करना है कि हमारे चैनल में स्काउरिंग सिल्टिंग ना हो, बस पानी ऐसा फ्लो कराएं कि जो मिट्टी जहाँ जैसी सेट थी वो वैसी ही रह जाए, स्टेबल हो जाए चैनल। तो कल ही हम लोग आगे बढ़ेंगे और इसको कैनेडी और लेसी के नज़रिए से समझने की कोशिश करेंगे कि उन्होंने क्या दिमाग लगाया है, ठीक है, किस तरह से उन्होंने स्टेबल चैनल्स को इंडिया में डिज़ाइन किया जब वो लोग यहाँ पे काम कर रहे थे। तो बहुत पॉपुलर थ्योरीज हैं, तो उनके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे बढ़िया से, ठीक है। वो भी सब लोग जो है यूपी पंजाब में ही डिपार्टमेंट ऑफिसर रह के गए हैं, एक ज़माना था, तो इनको हम लोग कल समझेंगे, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है इनकी थ्योरी और क्वेश्चंस भी आते हैं GATE में, तो कल इसको देखा जाएगा बढ़िया से। चलो फिर यहाँ पे फिलहाल हम लोग एंड करते हैं सेशन को, और canal design में कल की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। एक सेकंड रुक जाओ, एक सेकंड रुकेंगे सब लोग। Thank you everyone, अब जा सकते हैं सब लोग, ठीक है। तो कल मिलेंगे हम लोग canal design के साथ, ये नोट्स तुमको का, नोट्स हम लोग के pw के ऐप में बढ़िया से चले जाएंगे, ठीक है। चलो गुड नाइट एवरीवन। टिप मांग रहा है एक लड़का, टिप यार ख़त्म हो गई लग रहा है हमको देते देते हैं टिप। चलो कुछ तो बता देते हैं। टिप में <clears throat> पढ़ाई लिखाई से चाहिए होगी तुम लोग को टिप कि ज़िंदगी वाली बताएं जल्दी। तो पहले बताओ स्टडी वाली की ज़िंदगी ओवरऑल कौन सी टिप चाहिए? क्लास का टाइमिंग नौ से ग्यारह चल रहा है यार अभी। हम्म जिन, अच्छा ज़िंदगी वाली ज़्यादा ज़रूरी है, यहाँ पे ज़्यादा वोट ज़िंदगी वाले आ रहे हैं, ज़्यादा ज़िंदगी के चक्कर ना पड़ो, समझ रहे हो, थोड़ा बड़ा सोच रहे हो ओवरऑल, मतलब लॉन्ग रन की बात चल रही है। ज़िंदगी वाला यार एक एक लाइन हमारे दिमाग में तुरंत आ रही है, काफ़ी बढ़िया लाइन है, है ना। बट ये शायद तुमने सुनी भी होगी यार, काफ़ी बच्चे जो हमको फॉलो कर रहे हैं वो शायद जानते होंगे, अभी दिमाग में एकदम वही आई है तो वही हम बताते हैं, है ना। तो ज़िंदगी में सिस्टम ये है कि हम लोग को बहुत टेंशन है, क्या होगा क्या नहीं होगा, है ना। एक्चुअली सिर्फ बाकी स्पीशीज़ के मुकाबले हम लोग का दिमाग थोड़ा बड़ा हो गया है, तो इसलिए सारी समस्याएँ शुरू हो गई हैं बहुत सारी, है ना। हम लोग कहीं पहुँच भी जाते हैं तो फिर वहाँ लगता है कि यार ये और हो जाता तो और अच्छा होता। तो बताना चाह रहे हैं कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ये दिमाग, ये दिमाग आधा हो जाए तो सब बात ही ख़त्म, है ना। ये दिमाग आधा बीच से काट दो अभी देखो कोई टेंशन नहीं, ना कोई एग्जाम ना कोई गेट ना कुछ। तो लॉन्ग रन में तुमको टिप हम ये देना चाह रहे हैं कि तुम्हें दो चीज़ें होती हैं, एक होती मेमोरी और एक है इमेजिनेशन। मेमोरी मतलब पास्ट, हमारे दिमाग में बहुत सारा डेटा जा चुका है ऑलरेडी पिछले बीस साल पच्चीस सालों का, तो वो हावी होने लगता है कभी कभी। होता होगा तुम लोग के भी हावी कभी कभी, उसमें बहुत सारी चीज़ें हुई होती हैं तो वो कैसे छूट गई। हर चीज़ टेम्प्रेरी है भाई, हर चीज़ टेम्प्रेरी है ना, तो उसको पकड़ के नहीं रखना है इतना, किसी भी मेमोरी को इतना पकड़ के नहीं रखना है। तुमको समझना है कि वो सिर्फ एक मेमोरी तो पार्ट था, खुशकिस्मत हो कि तुम वो एक्सपीरियंस कर पाए, ठीक है, नहीं तो कोरोना निपट गए होते, हमको सुन पाते फिर अभी एक्सपीरियंस हो पाता तुम्हें नहीं। तो मेमोरी को पकड़ना नहीं। दूसरी चीज़, बहुत ज़्यादा इमेजिन नहीं करना है। इमेजिन करो, ऑब्वियसली ब्रेन मिला है तो फंक्शन तो उसे करना ही है। इतना इमेजिन कर रहे हैं कि डूब जा रहे हैं कि ये मेरे साथ नहीं हो रहा तो ये तो दुनिया की सबसे गलत चीज़ हो गई है। तो बहुत पास्ट और बहुत फ्यूचर में नहीं जाना है। करना क्या है, प्रेजेंट में जीना है। जो भी तुम्हारे साथ वही चल रहा है उसको इतना कस के मत पकड़ो कि तुम उसे एंजॉय भी ना कर पाओ, है ना। एग्जाम में क्या होगा, एग्जाम में क्या होगा, एग्जाम में क्या होगा, एंजॉय करो भाई, बहुत मज़ा आता है। तुम सही सही बता रहे हैं, हम भी जब तैयारी करते थे, पढ़ाई करते थे, बहुत मज़ा आता था, ज़बरदस्त मज़ा एकदम, ठीक है। तो उस मज़े को एंजॉय करो, क्योंकि वो एक्सपीरियंस ही अल्टीमेटली जो तुम लेके जा पाओगे। तुम जितना पैसा जीवन में कमाओगे, यहाँ पे आगे जाओगे, सब कुछ छूट जाएगा। अल्टीमेटली तुमको ये जो फील हो रहा है अभी, जो कनेक्शन हम लोग फील कर पा रहे हैं बात करते समय, जो मज़े हम लोग कर पा रहे हैं, यही सब कुछ है। तो प्रेजेंट में जियो, अपनी बेस्ट मेहनत करो और ज़्यादा फ्यूचर और ज़्यादा पास के चक्कर में मत पड़ो। ये थी ज़िंदगी की एक बहुत ज़बरदस्त टिप जो सर हमेशा याद रखते हैं, तभी सर एकदम हमेशा खुश रहते हैं, समझ रहे हो। बस हेल्थ बढ़नी बढ़िया चलनी चाहिए, है ना। चलो टिप पसंद आई कि नहीं जल्दी कमेंट बॉक्स में बताएंगे। काफ़ी लोगों ने सुनी भी होगी टिप वैसे। चलो भाई, हाँ ये बढ़िया मेमोरी बनेगी, लेकिन हम लोग को इससे मतलब नहीं है। ये बढ़िया मेमोरी बन जाएगी तो बाद में ये नहीं सोचना है कि यही मेमोरी वापस आ जाए, नहीं, फिर उस समय जो मेमोरी चल रही होगी वहाँ पे जीना होगा बस। प्रेजेंट में बढ़िया काम करना है, प्रेजेंट में बढ़िया काम करना है, ठीक है। चलो ये याद रखो, बढ़िया से सो जाओ एकदम, बढ़िया से क्वेश्चन वोश्चन लगाओ। मिलते हैं हम लोग कल। टेक केयर एवरीवन, है ना, टेक केयर, स्टे ब्लेस्ड।